तुमने सबसे पहले देख लिया का फंद में profit and loss यह देन क्क विवार प्रेक्टिकल time है हम भीवार में खरीद विक्री करते ही रहते हैं और गर अपस्थ करते हैं हनी पर्षेन क्याई कैसे निकालेगे हघानी सॉखन करेंगे सारी चीजे हम आज की क्लास में छीखेंगे समझेंगे पहले आप सभी कमेंट कम करना केवल जो मैं आपको समझाओ उसको ध्यान से सुनना ठीक है जिन बच्चों ने अभी तक सेशन को लाइक नहीं है लाइक कर दो बटा देखो एक होता है पिटा सबसे पहले होता है क्रेमुल जिसको हम खरीद मुल्य भी बोल देते हैं को मैं बोल रहा हूँ उसको ध्यान से सुनना और जो यहां लिखा है उसको ध्यान से देखना अभी कमेंट मत करना जब कुश्यन आ जाए तब कमेंट करना ठीक है प्यारे बच्चों ओके तो देखो क्रेमुल्य क्या होता है जितना आप किसी भी चीज़ पर अपनी जेव से इनवेस्ट करते हो जतना हम अपनी जेव से कहीं पर इनवेस्ट करते हों उसे खरीद मुल्य क्या होता है इस जतने आप किसी चीज़ आप ने किसी चीज को बेच कर आपको कितने रुपे मिले होता है आपने किसी चीज को कितने में खरीद वो खरीद रुपेद रुपेद वीक्रे रुपे प्रज़ी म हरें भ다면 और लाब का और कि अगर आप किसी चीज को खरीद कर वेच हो तो q m लेकिन का त्व क्लते हैं लेकिन मैं केवल दो यह मा स्वाशितнутftig आब लाब कैसे होगा चौड़ सकते आप लाब कैसे मतलब मेरे कहने का मतलब है未 infinity कॉस्ट प्राइज है मैंने द्यान से सब्सक्राइज में लिख दिया मैंने डिटेल में नहीं लिखा प Northern Sea को सब्सक्राइज कर इसे का मतलब होता है विक्रेंवियनुल अगर होता है profit कितने रुपे का हुआ अगर हम यह निकालना है तो SP मैसे CP को घटा देंगे SP मैसे CP को घटा देंगे तो profit आजाएगा अगर profit का percent निका लेंगे तो आएगा profit upon CP multiply 100 लाग का percent आजाएगा जैसे देखो मैं एक example भी ले लेता हूं छोटा सा जैसे मान के चलो आपने कोई चीज 700 में खरीदी और आपने उसको 800 में बेच दिया अगर आपको लाव निकालना है तो 800 में से 700 को घटा दो तो आपको extra कितने मिले 100 रुपे आप बिल्कुल प्रैक्टिकली जाके देने की व्यवार में सोचो के आपने 600 रुपे की चीज खरीदी थी आपने 800 में बेची तो आपको जो बचत होती है वो लाव होता है अब मान के चलो कुछ भी नहीं बसता तो नो प्रॉफिट नौ लाउस और उल्टा जेव से चला जाए तो वह हानी होती है ठीक है ऐसे प्रैक्टिकली सोचो बिल्कुल तो 700 की चीज को अगर 800 बेच रहे हो तो आपको 100 की बचत दो रही है तो यह बचत है यही आपका लाव है अगर आप लाव का परसेंट निकालोगे कितने का लाव हुआ देको यहां पर यह फर्मूला लिखा है वह लाव परसेंट का अगर लाव परसेंट निकालोगे तो लाव गटे 7% तो यह पहला परिणाम हुआ आपका यह पहला परिणाम हुआ CP और SP की वज़े से अगर किसी चीज को कम में खरीद कर उससे ज्यादा कीमत पर बेशते हैं तो ऐसे कि इसमें हमेशा लाब होता है लाब कितने रुपे का होगा उसके लिए SP में से CP को मैनस कर देंगे अ एक्चॉल प्रॉफिट हमेशा CP पर कैलकुलेट किया जाता है हमेशा नीचे CP आएगा अगर आपको एक्चॉल प्रॉफिट करना है तो लेकिन अगर आपको लाब प्रतिसाथ SP पर निकालना हो अगर आपको प्रॉफिट परसेंट SP पर कैलकुलेट करना हो तो फिर नीचे CP नहीं फिर नीचे आएगा SP तो लाब अपन SP गुणा 100 तो वैसे तो लाब परसेंट हमेशा CP पर कैलकुलेट करते हैं तो लाब परसेंट का फॉर्मूला बनता है लाब बटे CP गुणा 100 लेकिन अगर वो इस पस्ट रूप से कुश्यन में कहें कि बताओ विक्रे मुल्य पर ल नीचे CP की जगे SP आ जाएगा वैसे लाब परसेंट का फॉर्मूला होता है लाब बटे CP गुणा 100 और SP जब ज्यादा होगा CP से तो उस केस में हमेशा लाब होगा बात क्लियर है प्यारे बच्चों तो चलो आ जाते हैं आगे वाले पॉइंट पर दूसरा पॉइंट समझे हानी होती है ऐसे केस में हमेसा लॉस होता है अगर हम किसी चीज को ज्यादा में खरीदें इसे कम कीमत पर बेज ढें तो ऐसे केस में हमेसा हानी होती है पैस लिए Hани कितने रुपे की होगी अगर यह निकालना है तो CP-SP independ doit SP को खटा देंगे तो हानी आ जाएगी मतलब हानी के केस में हमेशा क्रेम मुले बड़ा होता है जितने में आप खरीदते हो वह चीज बड़ी होती है और बेशते हो हमेशा कम कीमत पर इसलिए हानी निकालते हैं CP मैनस SP से हानी का परसेंट निकालेंगे तो सेम फॉर्मूला हा अगर हानी प्रतिसत निकालेंगे तो सेम फॉर्मूला बनेगा हानी बटे CP गुणा 100 अब आज ही हां पर अगर हानी प्रतिसत विक्रेम मुले पर निकालना है तो नीचे बस TP की जगह पर SP आ जाएगा तो हानी प्रतिसत का जो फॉर्मूला होता है जैसी राम मेटा रादे हानी प्रतिसत का फॉर्मूला होता है हानी अपॉन CP गुणा 100 यह आपका वास्तिक लॉस परसेंट होगा लेकिन अगर वो कहें कि SP पर बताओ तो बस CP की जगह SP आ जाएगा तो यह आपका हानी हानी हमेशा तब होती है जब आप किसी चीज़ को ज्यादा में खरीद कर उसस सेम उतनी वेस तो ऐसे केस में नो लो सोता है न लाव न हानी आपने चीज खरीद और वह वेस्ट हो गई वेस्ट का मतलब बरवाद हो गई ऐसे केस में हमेसा सौपस्त हानी होती है तो CP और SP की बज़े से चार परणाम आते हैं आपको चारों परणाम अच्छे से समझ में आगे होंगे पहला परणाम होता है लाब का जिसमें SP बिक्रमूल बड़ा होता है CP चोटा होता है दूसरा परणाम होता है हानी का जिसमें CP ज़्यादा होता है SP कम होता है तीसरा परणाम होता है CP SP बराबर का जिसमें no profit no loss होता है और चौथा परणाम होता है आर्टिकलों के खराब होने का waste होने का वहाँ पे आपको 100% loss होता है तो चार परणाम होते हैं चारों परणाम हों मैंने formula भी बता दिया आपको कैसे लावानी कैसे निकालोगे अगर ये सभी सब्सक्राइब करके बताओ जलदी से थमसब का समझोगे अगर लाप परसेंट दिया है आप तो उसका fraction मान निकालेंगे तो हमेशना और नीचे लाफ परसेंट के फॉर्मूले में फ्रॉफिट अपॉन सीपी तो होता है और हम सूर्ण काशन निकाले आप सब्सक्राइब बहुत कुश्टे चोटे चोटे क्लास में मैंने UP पलिस को ध्यान में रखते हुए आपके लिए बहुत चोटे चोटे कुश्टे पर है बताू इप बहुत बढ़िया जैह हिंद बीटा विवीक दीवी स्राहुल बहुत बढ़िया नेम सब्सक्राइब करते रहो जाए से बच्चों को जोड़ते रहो वाट इस दा आंसर अप दिस ब्यूटिपल कुश्यन बिल्कुल मैंने आसान सा कुश्यन आपके लिए मैंने ऐसे कुश्यन लिए जो कॉंस्टिबल में ज्यादा तर आते हैं रिपीट होते हैं ठीक है बताते चलो आंसर जल्दी से फास्ट और पहले जो है ऐसे ऐसे कुश्यन आपके लिए हैं जो बहुत ही महत्तुपूर ने देख बढ़ा पहला कुश्यन देखिए या जो किसी वस्तू पर मिलने वाला लाव विक्रे मुले का एक वरत पा dual प्रसाथ की गणुर्णा यह कितना होगा लाप सब्सक्कि गणूर्णा कीजिए तो उसने खँरु मिलने वाला लाव सी एक वह सीच्थ में जिससे तुन्ना करते ही वह महां नीचे होता जिसके तुनर VoL तो इसनी कहा यद किसी बस्तूप पर मिलने वाला लाव विक्रे मुल्य का तो मतलब लाब के case में हमेशा CP छोटा होता है और SP ज्यादा होता है रटलना कुछ भी नहीं है बेटा आपको केवल समझना है पांच में आपने किसी भी चीज को बेचा एक का लाब हुआ तो obvious है कि CP 4 होगा क्योंकि CP क्रेमूल होता है लाब के case में SP ज्यादा होता है CP कम होता है उसे निए प्रपुष्ट क्या होगा हुगा तो क्या हुदने का स Imperie स्भुष्ट करें हमारा 25 25 परसंथन पर दिए औस फे दिन तर आंसर ऑफ देस कुछिनी है तो यहां पर ऐसा मत करना अगर आपने सीधा सीधा एक वटे पांच गुणा सो कर दिया अगर तो फिर आपका जो लाब परसेंट आएगा वो विक्रे मुल्य पर आएगा जबकि लाब परसेंट हमेशा कैलकुलेट किया जाता है क्रे मुल्य पर जो को बहुत सारे बच्चों यह एतनी जल्दी नहीं करने को यह और आपने विक्रे मुल्य पर निकाल दिया क्योंक्के इंस पेस्टर मुल्य पर निकाल करो गए दियाका चलो भाई next session की तरफ चलता कमेंट करके थोड़ा सा बताते रहा करो जैसे मुझे पता चलता रहा है कि जो मैं आपको समझा रहा हूं वह बात आपको अच्छे से और इस पस्ट समझ में आ रही है बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया जितने बच्छे बढ़िया को अनू ने एक कार खरीदी और फिर उसे बेज दिया यह फिरे मुलिए कान पाद 10 तो लाप परसद बताओ अब पढ़िए उठा लो कॉपी पैन उठालो और मेहनत करो थोड़ा सा और जल्दी जल्दी आंसर बताओ आपको पीपैन उठाके थोड़ी सी महनत करन आई ठीक है तो दिका उतने क्रे मुले तो ये बताओ पर्शंट कैसे निकालते में टा कितने का लाब हुआ बैई 10 की चीज़ को 11 बेच रहे तो एक का लाव हुआ अगर लाव पर्षेंट निकालेंगे तो लाव पर्षेंट होता है लाव अपॉन सीपी तो लाव एक का है अपॉन सीपी कितना है दस और मल्टीप्लाइस हो करेंगे तो आपका आंसर आजागा बटा 10 प्रतिसत लाव हम मैं उन चीज़ों पर ज्यादा फोकस करके पढ़ना जो चीज़ें ज्यादा पीपर में आती है चलो मेरे दोस्तों इसक्रिशन का अंसर होता हुआ जिन बच्चों ने अभी तक सैसन को लाइक करो बहुत ही जबजब सैसन आज का होना चाहिए एक वस्तू का क्रेमुल इसके मनतला कॉस्ट प्रएज विक्रेमुलिय का सुना विक्रेमुलियते हो रही हए तो नीचael आएगा और स॥ा करेमुलिय का करेमुलिय था करेमुलिय ज्यादाना gur अभी पीछे बताया है मैंने आपको हानी होगी तो हानी कितने की होगी एक की अगर हम हानी का percent निकालेंगे तो हानी कितने की हुई है वो उपर और हमेसा स्टीपी पर calculate करते हैं तो साथ नीचे और multiply 100 हमेसा नीचे बेटा से भी आएगा ध्यान रखना आंसर आजाएगा 14 सही 2 बटे 7 परशंट या 14.28 परशंट आप देख लिए कौन सा ओप्षन ऐसा है जो आपका सटीक है तो आपका यह है 14.29 परशंट यह ओप्षन इस दा करेक्ट आंसर तो हमेशा नीचे CP आता है बिटा अगर हानी परशंट पूछे चैला परशंट पूछ अब जल्दी जल्दी आंसर बताओ यह बिल्कुल बेशिक कुछन है जो आपको एक्जाम में पूछे जा सकते हैं इनकी संभावना भूछ मेरे प्यारे दोस्ट इस क्रिशन का अंसर क्या होगा एक वस्तू को इसके क्रेमुल्य से चार बटे तीन गुने पर बेचा गया है में की देती को इसके क्रीमौल्या से चार वट्टे थीन पर बैचा गया है रही जादा excited तो उतने आप से वही लाब परसेंट पूछा है लाब परसेंट क्या होता है लाब अपन सीपी तो लाब कितने का एक का अपन सीपी कितने का तीन का और मल्टीप्लाइस तो लाब का परसेंट आजाएगा 33 सही एक वटे 3 परसेंट लाब का परसेंट आजाएगा 33 सही एक वट बच्चों जल्दी से सेजन को लैट करो और जास यादा दोस्तों को बताओ क्लासेस के बारे में कि यहां पर फिर्व कोस्ट आपके लिए क्लासेस चल रहे हैं चलो बच्छे इस मिश्चन का अंसर बता यह बहुत बढ़िया कुश्च्या है किसी वस्तु का क्रेमुलिस के वि बताओ बटाओ पाओ पुटाओ आपके बाद आपके लिए है इस चलो बच्छों बताओ इस विर्शन का अंसर अदैज़ नोग्य है कि संठ का क्रेम और विक्रह मुल्य तो कम का मतलब माइनस 25 परूइंट होता है looking प्रसंटेज में आपको सिखा था था हमेशा कम में घटाकर और ज्यादा में जोड कर एड़ करते हैं कि उसने का है किसी वाला रेशियो क्रेमुलिक आएगा बताई ग्या होगा तो आप 3 में खृआज रहे हो किसी चीज चार में बेच रहे हो मने पोगा, कितने का profit होगा एक का उसने क्या पूछा है profit percent तो बोलो profit कितने का है आपका उपसर एक का कितने पर तीन पर क्योंकि और लेज थीपी पर निकालते हैं और multiply 100 तो हमारा लाप percent आ जाएगा 33.33% 33.33% और 33.33% पर बिटा C option is the correct answer of this beautiful question 33.33% आपके question का एकदम साथी का अंसर रहेगा option C बहुत बढ़िया बटा चलो नेक्स्ट शुक्षिन का अंसर बताओ जल्दी आंसर बताओ बताओ जल्दी से स्वह अच्य बताओ चलो बटा एक बस्तू का क्रेमूल इसके विक्रेमूले से 16% कम है एक बस्तू का क्रेमूले किसे कम है विक्रेमूले से 16% का फ्रेक्शन मान हो जाएगा चार बटे 25 कम है तो मैनस हो जाएगा तो 25 में से चार जाएगा 21 बटे 25 अब बताओ तो क्या कम है आप अब कहोगे सर्क्रेमूले उसके विक्रेमूले से तो चार का प्रोफित होगा कितने पर 21 पर मुल्टिप्लाइस तो अब यह कैंसल आउट नहीं हो रहा है किसे तो यह जागा 400 बटे किस 21 से भाग देंगे तो एक बार जाएगा एक बार जाएगा एक बार जाएगा वन टाइम जाएगा और एक इस एक तालिस होता है तो 19 परशेंट के आसवास ही जाएगा आज़े बच्चो नेक्स विश्चन देखिए बताई इस की आउट बताओ बहुत अच्छा वुश्चन ये विश्चन भी आपके प्रम बटा कॉंस्ट्रीबल के लिए बहुत महत्वूण कुश्चन है इस टाइप का कुश्चन आपको पेपर में देखने को जरूर मिलेगा जुसा जरूर मिलता है यह बहुत की महत्तुपूर और सों और सफ्चन बिलकुल सही हैं चटाना चलो बताओ इस्कुश्चम कान्सद क्या होगा यहदि 55 वस्थों का विक्रेमुल्य साथ' वस्थों के क्रेमुल्य कि बराबर है यह का है लाभानी का पर्शेंट भोड़ा ड्यान रखना लाभानी का पर Seandam तभी निकाल सकते हैं जब वस्तू का जो मात्रा है वह सें हो तो मैं माल लेता हूं कि एक वस्तू का विख्रेमुल स्पी है और पंद्रह से इसाथ वस्तू का विक्रें पंजे पिचत्तर बनाइब के बराबर का बनाइब यह बराबर है 15 से cancela आउट हो जाएगा 15 55 पंदश से cancela आउट हो जाएगा 15 460 और इस तरह से अगर कोई भी इस्टेटमेंट आये बराबर में जैसे 5 SP आपका बराबर आ रहा है 4 CP आगर इससे कोई भी इस स्टेटमेंट आए तो इसकी value आपकी कि और इसकी वेल्यो आपका है अपको एक बस्तु के ख्राइम पफन चा रहा हो तो लाव को है तो हानि कितने की हो रही है कि कि स्पर निकालते हैं थीरीद्र mean और 20% loss तो आपके question का अंसर आजागा 20% फिस्ट वाला option आंसर हो जागा loss of 20% कर रहा था है इसलिए मुझे गलत लगा कोई बात नहीं कोई बात नहीं कोई बात नहीं ऐसे करो बिना आप लोगों नहीं किया या कोई टेक्स लगता है क्या कौन सा टेक्स है जरा उस टेक्स का नाम बताओ कि मुझे जो टेक्स लगता है लाइक करने से पहले लाइक करते रहो चलो बता इस question का अंशर बटा देखो नेक्स मेशन आपकी स्कीन पर सब्सक्राइब करता है तो उसका लापस्त क्या होगा अस्ती संतलों का विकरे मुए 2 पयल्याइब करता है 5 से गैंसल करेंगी सोल है तो बस्तू के रिंग से नांगे तो सपर बिटा से तुछ त चाहर रख जागा तो पक्चीस त पिचेटर वटेच चाइंगा से भाग देंगी कितने बार जाएगा एक बार जाएगा चार आठ बत्यस अठारे पॉंट साथ पांच पॉट्षेंट आपके कुश्चन का अंसर हो जाएगा 18.75 जो आपका पहले वाले उप्सन पर है पहला वाला फुश्चन अंसर हो जाएगा बेटा आंसर करो आप सभी कॉ कमेंट सेक्शन में अंसर करिए इसका सभी से आंसर चाहिए मुझे क्योंकि एक टाइप के मैं दो दो तीन तीन कुश्चन ले रहा हूं तो जो पहला कुश्चन समझाता हूं उससे ध्यान से समझा करो उसके बाद जो बागी कुश्चन होते उनके आंसर आप खुद किया कर सबी हमारे पैयरे वहई यदि 4 कुर्सियों की लागत मुल्य की विक्री मुल्य की बराबर है तो लाप परस्त बताइए चार बस्तों का लागत मुल्य। लागवत्मुल्य का मतलब CP, तो 4 का CP आपको बरावर दिया है, 3 का SP, एक बस्तू का CP तीन हो जाएगा, एक बस्तू का SP दोनों का रेश्यू आजाएगा, 3 अनपास 4, तो बताओ, प्रॉफिट हो रहा है कि लॉस हो रहा है, बोलो, प्रॉफिट हो रहा है कि लॉस हो रहा है, तो यह हमारे कुश्चन का एक्टम करेक्टांस अता है, 33, 1 by 3%, option A, very good, very good, very good, यह अच्ञ, प vibes और हिए जल NOR जल्दी फिनिस कर देते हैं, इसी तरह का कुश्चेन आ गया, पचास वस्तों का विक्रेमूले मतलब सेलिंग प्राइज, आपका बनाबर है, 42 वस्तू का वेर्लें की एक हैं के एक क्रेमूले के, सब्सक्राइब करेंगे चार बार कट जाएगा तो चार चार सोले परशेंट का लॉस हो जाएगा सोले परशेंट का लॉस हो जाएगा तो अपिशन का एक दम करेक्ट आंसर हो जाएगा 16 परशेंट लॉस सब्सक्राइब जो चैनल पर पहली बाद जुड़े है अभी तक चैनल को सबस्ट्राइब नहीं किया है इस तो हम को जल्दी से जल्द करो चैनल को सबस्क्राइब करो सेशन को लिएक करते रहो स्वी बच्चे जोकि पुरू कब तнов Gary ए यह बहुत अच्छा man नहीं होगा देखो आठ पैं अप्लस तीन पैंसिल पीची माल लेता हूं मैं जाएगे तो मैंश हो जाएंगे तो 5 पैनों का फैंस अधर जाएगा तो चुलिक बढ़ाते हैं आपको управ Chelsea कॉंसे स्वाइब अंसर रहेगा कि विल्कुल डियर विल्कुल प्यारे बच्चों विल्कुल बढ़ाते हैं आपको यूपी पुलिस कॉंस्टेबल एसाई और सभी एक्जामों को कबर करके चलेंगे यह समझे लो यूपी की एक्जामों के लिए आपके लिए बहुत ही महत्पूर यह क्लासिस आपके लिए रहेंगे बता पर हमारे बच्चे पहली बार जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब पर लो और जाश्यादा सेयर करो बच्चों को बताव क्लासिस के बारे में कि यहां पर फियो प्लासिस आपके लिए चल रही है यूपी प्लिस के लिए 92 किलोग्राम गया हूं बेचने से किसी व्यक बजलों गया हूँ बेचने पर किसी व्यक्ति को 12 क्लोग्राम की वियंक्रमूल के बराबर होता है मतलव उतने टोटल बेचा है 92 केज समझने cinco एक रूरू धू अब और उसको फॉल्डिटेल में देखो कुस्षिं कूश्य low डिटेल में आप इस कुश्यन को दो तरह से सॉल कर सकते हो मैं आपको दोनों तरह से बताऊंगा पहले कुश्यन की language का कहने का मतलब समझो कहने का मतलब है 92 क्लोग्राम इसने चीज ली उसका कुछ CP भी होगा और होना चाहिए कितना लाव हो रहा है 12 के SP की बराबर ठीक है 12 के SP की बराबर बारे इधर आएगा तो 90 में से मैनस हो जाएगा तो 80 का SP आपका बराबर हो जाएगा 92 का CP करोगे तो चार से कट जाएगा 20 वार चार से कैंसल आउट करोगे तो चार दुनी आठ चारती अबार है तीस वार कट जाएगा तो आपका CP और SP का रेश्यू आजाएगा तो CP का रेश्यू आजाएगा आपका 20 और SP का रेश्यू आपका आजाएगा यह एक वस्टू के क्रेमूले विक्रेमूले कानपाथ हो गया उसने आप से लाब पर्सेंट पूछा है क्या होगा तो लाब निकालोगे तो 20 की चीज को तेश में बेच होगे तीन का लाब होगा लाब निकालोगे तो अच्छा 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 है को ऑक कोई बात नहीं हम बता देंगे आपको चलो चलो बच्चो नैक्स्षिक्षिशन देखिए तो उसके अलावा देखो नैक्स्षिशन नहीं इस्षिशन का दूषा तरीका का और समझो आप usru किस तरह से सब्सक्राइब कर सकते हैं तो आपको क्या करना है कि सीधा सीधा लाब परसेंट निकालना है तो बारे के एसबी के बराबर लाब हो रहा है तो बारे सीधा प्रॉफिटी तो है प्रॉफिट अबवन सीपी गणा सो होना चाहिए लाब परसेंट अगर निकालना चाहँगा तो नहीं निकले दो निकल क्या आएगा तो मैं क्या करूँगा कि मुत्की आपको दिया है पहले व्यक्रे मॉल पर नेकाल लो तो दे को स्पी dus het सिदा सीदा सब्सक्राइब तो इसमें आपकी थोड़ी सी कभी से जल्दी कुशें को सॉल्व कर पाऊ खेंगे यहां पर आपको इस तरह से एस पिपर निकाल ले ना है पहले तो नीचे एस्पी expl पर अजय बहुके बचलो बहुथ कुशन स्कूशन का असर से क्या बाता बटा यह बहुत अच्छा सभिगे प्रॉचिन अब में थैब पर कि ओके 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 तो बचाओ क्या हुआ ए इस प्रकार बेजता है कि पांच वस्तों के विक्रह मुली के बरावर लाब होता है तो उसका लाब पर्शेंट क्या है तो सीधा सीधा कर दिजिये पांच बस्तों के विक्राय मुले के बराबर तो 5 बट्टे 25 पांच बट्टे 25 करेंगे तो कितना हो जाएगा एक बट्टे 25 तो यह लाव हो जाएगा यह क्या हो जाएगा क्या है लगातार देख रहे हैं क्लास्टों को सेसंटों को लाइक करते रहो बटा दूड़ाइक सेटेज और सब्सक्राइब क्या है क्या कहा गया एक दुकानदार ने पंदर पर में दसकी दर्शे टॉकियां खरीदी और उन्हें चालिस में 16 की दर से बीज़ दिया तो उसका लाब पर्षेंट का होगा तो बहुत ही आसान कुश्यन है उसने पंदर रुपे में 10 की दर से तो यह जो आर्टीकलों की संख्या पर आधा है कुश्यन आप से पूछे जाते हैं लाब और हानी की निकालने के लाब परसद हानी प सतनी सेंव हो अगर मंुस्वरित न, एक सायड में आपका प्रैस होगा LED में कौयनटि हुझा यह तोन amor यह ह 10 तो आपकी खरीद हो जाएगी 158 120 की और आपकी विक्री हो जाएगी 4050 की 120 में खरीद रहे हो दोस्तों बेच रहे हो तो आपको प्रॉफिट होगा कितने का प्रॉफिट होगा असी का कितने पर 120 पर तो 402 दूनी असी 40 तिया 120 और मुल्टिप्लाइस तो प्रॉफिट का पर्शेंट आ जाएगा 66 सही दो बटे 3 पर्शेंट या 66.66 पर्शेंट तो जो हमारे कॉंसे ऑप्शन पर बेटा डी ऑप्शन पर 66.67 पर्शेंट ऑप्शन दी इस ता करेक्ट आंसर तो इस तरह से आप इस कुछ कर सकते हैं लेकिन अगर आप ऐसे नहीं करना चाहते तो कुछ इस्टुडेंट क्या करतें कुछ सूचते सर क्र लेका की होता है वह भी बेटा आर्किकलों को सेम Украї करता है उसमें भी कोई जादा बड़ी नहीं होती है वह भी आर्टिकलों की संख्यां कोई सेम करता है जैसे मानके चली आप पंदर्ए में 10 की दर से खरीद रहे हो और आप चालिस में 16 की 很 Mac करते हो तो उसमें भी यही ची 240 और 10 का इधर कर देंगे तो आपका एस्वी आ जाएगा चार्टों कितने का प्रॉफिट हुआ बताओ एक सो साथ का प्रॉफिट हुआ कितने पर 240 पर जीरो से जीरो कर जाएगा आर्दूनि सोल है दो वटे दिन बात एक ही आ जाएगे दो वटे बहुत ही बढ़िया बहुत ही जबढ़ जबस्ट कुर्शन एक विक्रता ने 15 में 5 की तरस से खरीदे और उन्हें 5 में 3 की दरस से बेज़ दिया तो उसका लाब पर्शन बताओ सब बच्चों से आंसर चाहिए बहुत जबड़ जबढ़ जबस्प्सक्रिशन है अनल20 वेरी गोड और पांच में तीन की दरते बेशता है यह सेलंग प्राइस का करेट हो गया बस आर्टिकल से मोनी चाहिए चाहिए आप उसे क्रोस मुल्टिप्लाइस गर लो टो तो तीन गुणा 15 करेंगे तो cpi आजाएगा आपका 45 और पांच multiply 5 करेंगे तो एस किया जाएगा पच्छीश का तो बहिए आपको हो गई हानी कितने की हानी हो गई 20 की हानी कितने पर हो गई 45 पर तो पांच ते गयंसल करेंगे 5 4 20 5 9 से क्कुल कुल डिया जल्दी से शार्वा-वटे नो पर्शेंट फराइगा थाजयीं में नहीं आएगा चोवाल इससे चार बटेनों आएगा चलो बच्छों नेक्स कुश्चन की तरफ चलते हैं यह भी बहुत अच्छा कुश्चन सीखेंगे मैं आपको बताया था कला हमने सीखा था अगर हमें कर सब्सक्राइब करके सब्सक्राइब करते ना क्या होगा एक व्यक्ति ने किसी वस्टू को 3,000 दोस्तों में खरीद कर इसे 12% की हानी पर बेचा तो वस्तु का विक्रे मुल्य क्या होगा देखो प्यारी बच्चों ये कुश्यन आपसे दो प्रकार से पूछा जाता है या तो आपको क्रे मुल्य देकर आपसे विक्रे मुल्य पूछा जाता है और लाव और हानी का प्र पूछा सकता है या आपको एस पी से सी पी पूचा जा सकता है सी पी से-एस-पी से सीपी क्लिकने करकाने ये निकाना यह तो बहुत ही है ओब हुद बात आसे कुश्यंअ का दो तरह से कर सकते हो कर सकते हैं दो सब्सक्राइवtraPro करके जो हमारा सी ओता है किसी का लो क्रेव मुले होता है क्रेव मूल ली होता है हमेशा 100 परस्एंट 100 अगर आप इसको लाब पर बेच भेच ओगे तो ऐससे बाफalous पर बेच को Ellie पर बेचोगे आपका SP बनेगा 100-loss% मतलब हानी का जो SP होता है वो हमेसा TP से छोटा होता है कल भी हमने समझाता को रजासे उपा होता है जैसे मानके चलू 20% लाव कहें यह मान के चलू 20% लाव कहें तो आप समझ जाहिए कि CP आपका 100 होगा अगर 20% लाब गई किसी भी कुश्यन में तो समझ जाए CP 100 होगा, आपका SP होगा 120, ऐसे भी आप CP SP का रेशियो बना सकते हो, फिर जो आपको दिया है, वहां से एक रेशियो का आमान निकाल के जो पूछा उसमें रख दीजे, और अगर ये आप से 20% हानी गए, तो 100 का CP तो आपका SP हो बहुत बढ़ी है, 2812 आंसर भी कर दिया है, चलो चलो बहुत बढ़ी है, पहले concept समझ लेना है न, आंसर तो हम कर देंगे, तो एक तो तरीका ये है CP SP का रेशियो बनाने का, और दूसरा तरीका है बटा, फ्रेक्शन का, और फ्रेक्शन वाला तरीका मैंने कल आपको बताया CP प्लस प्रोफिट, SP आजाएगा, CP प्रोफिट तीनों चीज़ों का रेशियो आजाएगा, फिर जो दिया है उस रेशियो से भाग दे दो, जो निकलना है उसका गुणा कर दो, ऐसी देखो, अगर हमें लॉस दिया है, तो लॉस परसेंट का फ्रेक्शन वाला निकालेंग लाब और हानी का प्रसद दिया हो, CP से SP पूचा हो, या SP से CP पूचा हो, तो अब इस कुशन को ध्यान से पड़ो, अब इसमें आपको समझ में आएगा, किसी वस्तु को उतने 32 में खरीद कर, खरीदने का मतलब CP, तो देखो बटा, आर्टीकल का कॉस्ट प्रेज, आर्टी CP होता है, 12% की हानी हो रही हो, तो 100 में से 12 गटा दीजिए, तो कितना % बनेगा SP, CP होता है, 100%, आपको 12% का हो रहा है, लौस, तो इसका मतलब का 100% से नीचे बेच रहे हो, 100 में से 12 गटाएंगे, तो कितने % पर बेच रहे हो, 88% SP होगा, 100% CP होगा, आपको CP दिया है, तो 100% क 48% आपको निकलना है जो हमें दिया होता है उसके परसेंट से और रेशियो से हमेसा भाग देते हैं और जो निकालना होता है उसका हमेसा कुणा करते हैं तो हमें CP दिया है, CP का % होता है, 100% उसके हमने भाग दे दिया, SP निकालना है, तो SP का कुणा कर दिया, SP वाला % आप कैसे निकालोगे, अगर हानी है तो 100 में से घटा कर, और लाभ है तो 100 में जोड कर, तो बस देखो percentage से percentage कर जाएगा, 0000 से 0000 कर जाएगा, हमारा आंसर सब्सक्राइब करते हैं, आपको क्रेमू ले दिया है, 32, 100% का CP हो गया, 88% का, बागी देखो, अगर आप इस कुश्चन को fraction से करोगे, तो fraction से कैसे करोगे, यह तो हमारा percentage से हो गया, हानी होगी तो 100 में से घटा के SP बनेगा, लाभ होगा तो 100 में जोड कर बनेगा, यह तो हमारा percentage से हो गया, fraction से कैसे solve करोगे, अगर आपको कुश्चन को fraction से solve करना है, तो सबसे पहले जो लाभ हानी का percent लिया है, उ मैं से हानी गटाएंगे तो estp 25-22 अब यह आपका रेशयो बन क्या अब देख लो आपको दिया क्या है पूचा क्या है तो आपको 32 रुपेगा सीपी दिया है वा तो जो दिया होता है उसके रेशयों से भाग देते तो 25 से भाग दे सब्सक्राइब कर सकते हो अगर बात के लिए तो जल्दी से हम सब का साइन करें हम आगे चलते हैं और आपकी प्रेक्टिस के लिए दो-चार कुश्यन इस तरह के लिए अच्छा अच्छा कि लिएर क्यों नहीं दिखाई देती इस फोन की जो है क्वालेटी थोड़ा बढ़ा लिए उपर से आप्सेन आता है एक सेटिंग्स का उसमें जाके आप जो क्वालेटी को 240 या 367 20 कर लो पायटी को बढ़ा लिजिया अपकम क्वालेटी पर देखते होग इश सद्धारी वखल ने कि अर जबूझक को जो 02 कर दो और जो जो बच्छे चैनल पर पहली बार जोड़ी है पहली बार पहली बार क्लास लेँ तरह वह चानल को आया करते रहो और जा से यादा बच्चों को जोड़ते रहो दोस्तों तो चली प्यारे बच्चों बताई इस question का अंसर क्या होगा सभी प्यारी प्यारे बच्चे बताएंगे हमारे what is the answer of this beautiful question तो देखो समस्ते हैं क्या का गया एक कुर्सी को 785 में खरीदा गया जैसी हमने देखा खरीदा गया तो यह आपका CP हो गया और इसे 22% के लाप पर बेचा जाता है तो कुर्सी का विक्रमूले क्या होगा तो एक तरीका तो जैसी मैंने देखा ना 22% लाप तुरंत मैं समझ जाओंगा कि SP होगा 120% तो बस इसका 122% निकाल दो सीधा सीधा तो 785 आपका CP है और आपका SP होगा 122% और CP होगा 100% CP दिया है तो उसके रेशियो से भाग देंगे और SP निकालना है तो उसके रेशियो का गुणा करेंगे तो SP का रेशियो कितना 22% लाप तो SP का रेशियो होजाएगा 122 और CP होजाएगा सब्सक्राइब तो दो से कर जाएक एक सट वार दो से कर जाएगा 50 वार 5 से केंसिल करेंगे दस वार 5 ते केंसिल करेंगे एक वार कर जाएगा सब्सक्राइब करना ही लास्ट का रास्ता है अगर कैसे भी करके कुश्यन आंसर हो रहा है तो आप इस तरह से करिस्मा वीनेस बहुत बढ़ी अंसर कर दिया बहुत अच्छे जो बच्चे हमारे पहले से पढ़ रहा है है उसमें भी आप सभी जुड़े रा करो है ना उसको भी सभी बच्चे क्लास को लेया करो वह भी बहुत मैद्पूर्ण क्लास है उसमें अलग टपिक पड़ा रहे हैं तो आपका कोई नुफसान भी नहीं होगा दोनों क्लासों से आपका जो महत है वो जल्दी कबर हो आपको 18,200 में बेचने पर मतलब एक क्रेमूली दिया है 15% हानी होती है तो जैसे 15% हानी का भाईया तो CP हो जाएगा 100% 15% हानी का तो SP हो जाएगा 85% अब देखलो आपको क्या दिया है तो हमें SP दिया है 18,200 तो 85% का मान दिया है तो जो दिया होता है उसकी रेशियों से परसेंट से परसेंटेज कर जाएगा 5 से सत्रे बार कर जाएगा 5 से कैंसल आउट करेंगे 20 बार कर जाएगा 17 से इसमें डिवाइड करेंगे तो नहीं जा रहा पॉइंट की कैलकुलेशन आएगी तो बस मल्टिप्लाइ कर लो तो या जाएगा ट्रिपल जीरो दो दूनी 4 अठादूनी 36 बटे 17 तो 17 दूनी 34 दो बार जाएगा दो बचे का 24 शत्रे कम से 21 लेकिन 21 से आगे भी है तो करना पड़ेगा तो 24 सत्रे से एक बार गया कितना बचा साथ सत्र हो जाएगा 17 तिया 51 शत्रे चोपी 68 दो जाएगा 17 एक तो 2141 ये वाला आंसर आजागा 31 पॉइं कि realizing इसने पूछी नहीं पैरंफेक्ट में पूछा है 2141 इस तो मैं मैं इसको इसको से सौल्व करऊंगा हो हमारा वो प्यारा बच्चा क्या करेगा राइक सीध़ पेसे करेगा तो 18,200 जो दिया है उसके रेश्यों से भाग देंगे हमें विक्तर अम्हूले hurry मुटिप्लाई एश्यवर दोनोस ही बात हैं सेम है कोई जादा अंतर नहीं है बस परसंटेज का जो सरलतम रोफ होता है उसे फ्रेक्शन कहते हैं तो जो चीज़ें आप यहां आके काटोंगे वह पहली ही कट जाएंगे जैसे यहां पांस से काट रहे हैं इसको पहली यहां फ्रेक्शन में कैंसल आउट होगा बस कितना संतर आएगा बाकि दोनों मान से विल्कुल नेम बिटा मैंने पहली कर दिया आपके साथ कोई भी भी बेदबाब नहीं करूंगा आपको दोनों चीज़ें सिखा के चलूंगा जिन बच्चों ने अभी तक बेटा लाइक नहीं किया सेसंग को लाइक करो सिहर करो ज्यास यादा बच्चों को जोड़ो चिंता मत करिए डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा आ इसलिए दोनों ही चीज़ें मेहत्वपून है रुपई में एक रेडियो सेट बेचने पर बेचने पर का मतलब क्या होगा यहां से पता चलेगा आपको यहां सीदा-सीदा फ्रेक्शन दिया है परसेंट दिया ही नहीं है तो इसलिए मैं आप से कह रहा था कि दोनों ही यहां सीदा-सीदा फ्रेक्शन दिया है क्रेमुलिका एक बटे-8 लाव हुआ है तो नीचे आजाएगा शीपी उपर आजाएगा लाव एस्पी निकालेंगे तो आठ और एक नौ लाव की केस में ज्यादा होता है तो आठ और एक नौ जुड़कर बनेगा ठीक है अब आप परसेंट पूचा है तो इस परफेक्ट वैल्यू का कोई यूज नहीं होगा ये केवल आपको कोई यूज नहीं होगा अगर आपको आंसर पूचा है परसेंट में तो फिर तो यह सीदा-सीदा हो जाएगा क्रेमुले का लाव एक वटे-8 हो रहा है तो बस सीदा गुड़ा कर दो परसेंट बना दो लाव परसेंट आजाएगा अपका 12.5 परसेंट इसमें तो कुस्कोच नहीं नहीं था हूँ किसी काम का नहीं है वो यूज प्लेस है तो सीधा सीधा हो जाएगा यह तो उसने का है लाव क्रेमुली का एक बटे आठ है और लाव और हानी पर्षेंट क्रेमुली पर ही निगालते हैं तो सीधा बन वाइट गुना सो कर दो 12.5 बहुत सारे बच्चों ने आंसर कर दिया वे यह तक लाइक नहीं करो ज्यादा से ज्यादा बच्चों को बताओ कि हम यहां पर आपको यूपी फिलिस के लिए प्रियोप कॉस्ट पढ़ा रहे हैं और अच्छा आप सभी को सारी सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं रीजिनिंग मेहत हिंदी सब कुछ पढ़ा रहे हैं आपक बेचने का मतलब बैचने का मतलब बैचने का हुए यहां से मिलेगी क्या दिया है बेचने पर 10% लाव होता है तो इस वस्तू को छबी सो में वेचा जायर तो लाव प्रसत क्या होगा यह तो हम तभी पता कर पाएंगे जब हमें वस्तू का चीपी बता हूँ हम अपना लाव या हानी पस्त क्या होगा तो पहले तो आप इसका क्रेमुले निकालने के लिए उसने आपका 10% का प्रॉफिट दिया और विक्रेमुले दिया तो पहले क्रेमुले निकाल लो सब्सक्राइं तो दस पर्सेंट लाव की बात कर रहा है तो 10 पर सेंट प्लस 10 एक वक्तस हो जाएगा Là jeg है तो ग्यारे पटे दस हो जाएगा यह आपका cp हो जाएगा यह एस पी निकलना है तो आपको कि अब कि अब वह कह रहा है कि अगर बस्तू को चप्वीस सो में बेच है तो लाब परशेंट बताओ तो आपका सेलिंग प्राइज हो जाएगा बेटा 2,600 का 2,000 की चीज है 2600 में बेच होगे तो आपको 600 का प्रॉफिट हो जाएगा अगर हम लाब परसेंट निकालेंगे तो 600 बटे 2,000 और मल्टीप्लाइज सू से सो कट जाएगा जीरो से जीरो कट जाएगा दो से केंसे करेंगे तो लाब का परसेंट आजागा 30 परसेंट कुंसी ओप्शन पड़ेटा ड loyalty ऊप्शन Wburst शनेना जी नीटु इन सवी बच्चों ने एकदम करेक्ट आंसर किया 30% वैरी गुड वैरी गुड बच्चे जल्दी अल्दी आंसर किया करो अपको आंसर होगा 30% चलो भाई नेक्स विश्चन बताई बटा इस कुश्चन का अंसर बताओ सभी बच्चे यदे कोई बस्तू 355 में बेची गई तो 29% हानी होती है तो 31% लाप राप करने के लिए से किस कीमत पर बेचा जाना चाहिए ये कुश्चन बहुत पूछे जाते हैं बताओ का कुश्चन है और इन कुश्चन को सॉल करने के लिए बस एक ही बात ध्यान रखनी है जो दिया है उसके रेशो से हमेशा डिवाइड करेंगे बनाने के बाद और जो पूछा है उसका गुणा करेंगे चाहिए परसेंटेस से समझ लो चाहिए रेशो तो दोनों तरह स यह concept द्यान रखना है और आपके सारे कुश्चन बड़ी आसानी से सॉल्व होंगे तो देखो इस निकाह है यदि एक बस्तु को 305 में वीच जाता है मतलब विक्रे मुली दिया है पीटा 305 समस्ते जलना ध्यान से हमें विक्रे मुली दिया है 355 355 लेकिन इस पर 29% हानी होत तो 29% की अगर मैं बात करूँ तो 29% का फ्रेक्शन होगा 29 बटे 100 100 में से 29 को घटाएंगे क्योंकि हानी है तो हमारा CP हो जाएगा कितना 71 तो इसका मतलब यह जो SP है यह 71 रेशियो का मान है तो एक रेशियो का मान बटे एक एत्तर आ जाएगा CP निकालेंगे तो गुणा 100 तो जो 29% बेटा हानी दी है 29% का अगर फ्रेक्शन मान करोगे तो 29 बटे 100 हो जाएगा हानी है तो घटा कर लिखोगे तो 100 में से 29 निकालना होता है उसका गुणा करते तो जैसी आप सो बटे का गुणा करोगे तो यह CP बन जाएगा लेकिन आप अपसे उसने रेश्यो नहीं पूछा आपसे उसने 31% लाव का विक्रे मूली पूछा है तो 31% का विक्रे मूली कितना बनेगा 31% लाव का एक सो एक सो बटे 100 बच्चों को कोई समस्या नहीं होती है लेकिन बच्चों को हमस्या समस्या होती है यहां कि सर्फ यह सो बटे कैसे कर दिया और 136 बटे 100 कैसे कर दिया तो इस समस्या के बचने का बहुत ही आपको अच्छा तरीका बेटा में बताऊंगा इस समस्या को बचने का एक ही तरीका है जो आपको यह दिया है अगर तो नीचे रेश्यू का आएगा तो देखो इसमें कितना एकष्य तर्फ तो नीचे ये आएगा और जो निकालना है हमें क्या निकालना चैपी तो चैपी का उपर आएगा अब यहां तक यह सीपी नीचिया रहा है तो सो से बेटा सो कट जाएगा कैंसल करेंगे यह पांच बार कट जाएगा पांच मुल्टिप्लाइ एक सब्सक्राइगा जाएगा यह बहुत अच्छे बड़ा बहुत ज्यादा बचे दीपक भंडारी जतिन सही बच्चों ने आंसर कर दिया जल्दी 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 आंसर करो, आज मैं चेक करूँगा, आप कितनी जल्दी आंसर कर सकते हो, किसी भी कुशन का, फास्ट आंसर करो, बागी बेटा, साम को जो SSD क्लास होती, उतमें भी जुड़ जाएगी, वहाँ पर भी आपको हम रेशियो पढ़ा रहे हैं, अलग टॉपिक है, तो आपको वहाँ भी वेनिफिट होगा, उसके लावा जिन बच्चों ने अभी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, नई बच्चे बेचाना चाहिए, बहुत आसान हो गया, 355 में बेचा जाता है, तो यह आपका विक्रे मुल है, कितने परसेंट का, 29 स्वस्तधानी का, 29 परसेंट हानी, 29 परसेंट लॉस, तो मतलब 71, यह हो जाएगा, 100 बटे 71, 100 बटे 71, जैसी करोगे, यह CP बन जाएगा, लेकिन CP नहीं 21 परसेंट लाब का, 29 परसेंट लाब बनेगा, 120 बटे 100, 100 सो कटेगा, इस ती 5 बार कटेगा, 5 का गुणा करेंगे, तो 5 और 52 पंजे 60, तो आंतर आजागा, 605, 605 कौन से उप्शन पर है, यह उप्शन पर, यह उप्शन आंतर हो जागा, बस इतनी सी लाइन में आपको यह क एकडम छवद, जसत आंतर किया, बहुत वड़ी है, चलो बचा, इस question का भी answer चलो एन आइटम फॉर आरेस यहां पर मिसिंग है बाइ सेलिंग इट पूर 165 एट ट्रेडर में एक से प्रॉफित ऑफ टेन परशेंट फॉर 153.75 फाइंड इस प्रॉफित और लॉस परशेंट एक सो पैंसरेट में बेचने पर तो आपको विक्रे मुली दिया है 165 किसका विक्रे बन गया लेकिन उसने सीपी नहीं पूछा एक सो पॉइंट पॉइंट में बेचने पर लाव परसेंट पूछा है तो पहले आप सीपी निकाल लो तो 11 से कैंसल करेंगे 15 बार तो सीपी आ जाएगा 150 लेकिन सीपी नहीं पूछा आप से उस निकाह है कि अगर इसको 153.75 में बेचा जाए तो कितने परसेंट लाव होगा 150 की खरीद है 153.75 में बेच होगे तो आपको प्रॉफिट हो जाएगा तो कितना प्रॉफिट हो जाएगा 3.75 का प्रॉफिट हो जाएगा कितने पर एक सो पचास पर अमल्टी प्लाइस तो पचास दूनी सो पचास तिया डिट सो किन से कैंसल आउट करेंगे 1.25 अमल्टी प्लाइस दो करेंगे तो यह हो जागा हमारा 2.5 तो 2.5 परसेंट का प्रॉफिट होगा गेन ऑफ 2.5 परसेंट जो आपका एप पहला वाल बहुत बढ़ी बढ़ा देखो इस कुश्यन को अवाल और मचारी अविसेख धरंपाल रिलाल और नेना कुंतल इन बच्चों ने एक दम सही अंशर गया नीटू और अविसेख बहुत बढ़ी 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 है वेरी गूर्डशी बच्चों को लाइक करते हैं जहाँ ब बच्चे बता इस पांसर बटा जिन बच्चों ने अभी तक सेसं को लाइक करें उसके लाबा जो चैनल पर पहली बार आये हैं पहली बार क्लास ले रहा हैं वो सभी चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे बटा सभी बच्चे सब्सक्राइब करो लाइक करो सियर करो जाज स्यादा बच्चों को क्लासिस के बारे में बताईए एक बस्तू को 495 में बेचने पर दुकानदार को 10% का लाब राप्त होता है तो 16% का लाब कमाने के लिए उसे केवल 6% की ब्रद्धी करनी होगी क्रेमुले का 6% बढ़ाना है विक्रेमुले को तो एक काम करो पहले क्रेमुले निकाल लो तो 495 में बेचने पर 10% लाब होता है तो 10% लाब का मतलब कितना हो गया 11 वटे 10 हमें CP निकालना है तो 10 वटे 11 11 से कैंसल आउट करेंगे तो ग्यारे 44 ग्यारे 55 तो 450 का CP हो जाएगा तो 450 के CP में पहले वो कहा रहा है 10% लाब करता है तो 16 75 लाब करने के लिए उसे वस्तू के विक्रेमुल में कितनी बर्दी करनी चाहिए तो भाईया पहले 10% लाब कर रहा था पहले 10% कर रहा था अगर 16% करेगा तो 6% ली तो बढ़ेगा तो बस 450 ना 6% निकाल दो खतम या जागा जीरो शेपंजे 303 243 27 तो इसका मतलब 27 रुपे बढ़ाना पड़ेगा आपको आपको पहला वाला उप्षन एकदम करेक्ट आंसर हो जागा 27 बहुत बढ़िया इसकुष्यन का भी आंसर हमारे बच्चों ने किया है नीतु धरमपाल दा रियल वाई वेरी गुड ब चलो वाई बच्चों रिक्शन बढ़ा वाई इसका है इसका अंसरब बता बहुत जबरजस्त बैडा और दाशभी वेच्चेorden झिन अभी तक सँन को लैक नेकिया हो सभी सिर्जपिया बरेवस्चे तो उसका लाव्या हानी पस्त क्या है तो इसको 15% की हानी होती है जब वह अपने कम्प्यूटर को 17000 में वीशता है यद वह इसे 2448 में वीशता तो उसका लाव्या हानी पस्त क्या होता तो 15% हानी होती है जब वह कम्प्यूटर को 17,000 में बीचता है तो पहले आप CP निकाल लीजिए क्योंकि 24,44 में बीचने पर लावानी परशेंट तो तब ही पता चलेगा ना जब वस्तु का आपको क्रेमूल नहीं पता होगा तब तक लावानी कैसे निकाल दोगे तो नहीं निकाल पाओगे तो पहले क्रेमूल निकाल लीजिए तो 17,000 में बेचने पर तो आपको SP दिया है 17,000 और SP दिया कितने परशेंट का 15% हानी का तो 15% हानी पर SP बनेगा हमारा 17 देशियो और CP बनेगा 20 क्योंकि 15% का फ्रेक्शन मान होता है 3 वटे 20 हानी है तो 20 में से 3 गटाएंगे 17 वटे 20 SP 17 तो 17 20 तो आपका CP आजाएगा 20,000 मतलब आर्टीकल का जो CP है 20,000 है अब वो खहरा है इसे 20,000 448 में बेच हैं तो बताव लाब पर्षेंट क्या होगा तो 20,000 440 में बेच होगे तो आपको प्रॉफित हो जाएगा इसनी का कितने का प्रॉफित हो जाएगा 2448 का कितने पर 2060 पर automate सबस्क्राइट से दो से भाइग देंगे तो दो 24 डो पॉइंट 24 प्रतिसत में ना रहत फॉपिट जो आपका बी आप चोर से पर सेंट ऑप्षन पर है टो पॉइंट फॉर पर संट अशन इसथा भी तो चाहिए वेरी गोट वैरी गोट व है यंग कियर से भूट थेंक्यू वेरी मच व् laooveश्यु सभी प्यारी-प्यारे बच्चों का बहुत-बहुत ऽागत है पिटा स्याध एस्ट्ट फरक्लासिड में जोडते रोग्ष रोग्लास के बारे में चैनल जोनों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वह क्लास भी बाद या भी चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाईएगा जब किसी वस्तु को 242 में बेचा जाता है तो 12% हानी होती है तो 15% लाव कमाने के लिए वस्तु का विक्रे मुल्य क्या होगा तो 242 में बेचा जाता है तो 12% हानी होती है तो 242 जो विक्रे मुल्य वो 12% हानी का है तो चाहिए फ्रेक्शन से बना लो चाहिए ऐसे समझ लो 12% हानी है तो 100 अगर CP होगा तो SP बनेगा 88 100 में से बारे गटाएंगे और 15% लाव कह रहा है तो 115 बटे 100 000 1 से कंसल करेंगे 8 वर कर जाए 1 1242 तो 111 1515 बटे तीन्सों पॉइंट पॉइंट में पूइंट पॉइंट पॉइंट इस टीज पॉइंटर ने तो आप वाइटे दो एक पॉइंट पॉइंटर फॉइंटर पर चीज कोरे ने आयं 319 सिरते नहीं त171 205 होगा निटू तीजान इंसन bear च्रूक्स वार गीविंग बहुत अच्छे बहुत अच्छेए बहुत अच्छे-bye बहुत तीन सोले कुमारा कुस पॉट बड़निकर जीन बच्चों नहीं तक पंद्रेपस्त हानी होती है तो आपको सेलिंग प्रैस दिया पंद्रेपस्त हानी का तो हम जानते हैं पंद्रेपस्ट का फ्रेक्शन मान होता है इसपी का रिशु नीचे आएगा और सिपी बन गया अब आपको बताना है तीन वट्रेपस्त हो जाएगा त्याज़ागा हमारा 510 multiply 23 त्याज़ागा 0, 23, 3, 3, 2, 115, 11730 हमारे कुश्चिन का आंसर आज़ागा 11730 option पहला वाला बिल्कुल correct है जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब कर लो है और अभी नहीं तो क्लास की बाद सब्सक्राइब कर लेना चलो इस कुश्चिन का बता बिल्कुल यह भी बहुत अच्छा फिश्चिन है यहां पर आपको साथ के साथ रुपे और आर्टीकल भी दिये गए है इनका थोड़ा ध्यान रखना है एक बस्तू को पच्चिस तो एक व्यक्ती ने पच्चिस तो रुपे में 25 बस्तू में बेचता है तो उसे 10 पस्त की हानी होती है तो 20 पस्त लाव कमाने के लिए 2400 में कितनी बस्तू में बेचेगा तो एक बस्तू का विक्रेमूल क्या होगा तो पहले आपको क्या करना है कि जो भी जाए सबसे पहले आपको एक बस्तू का क्रेमूल निकाल लेना है जैसे यहां पर आप ध्यान से देखोगे तो पच्चिस तो रुपे में 25 बस्तू में बेचता है तो एक बस्तू का अब यहां नहीं होई तो दस परशेंट हानी का मतलब नौव टे दस लेकिन एस पी दिया है सीपी निकालना है तो उल्टा हो जाएगा दस वटे नो और वीज परसेंट लाव कमाने के लिए तो छे वटे पांच अब यह सीपी हो गया तो एस पी निकालेंगे तो छे वटे पांच तो निकाल लीजी कितना बना तो 25 से 25 कट जाएगा 5 से कैंसल करोगो दोबार कर जाएगा 3 से 3 बार कर जाएगा इसका मतलब 224-4 ,kapit तीन का मतलब है 400 रुपे में 3 आर्टीकल बेचेगा 400 रुपे में 3 आर्टीकल बेचेगा यह रेट होगा लेकिन उसने सदिया है आपको 2400 तो 2400 दिया है तो 400 में कितना गणा करें कि बस्तों का लिए इतने वेस लिए तो 10 पर्सेंट हानी का फ्रेक्शन बनेगा 9 वटे लेकिन 10 CP होगा 9 SP होगा हमें SP दिया है तो SP का रिश्यू नीचे आएगा CP निकलना तो CP का रिश्यू उपर रहेGOा पर 20 पर्सेंट यह आपका क्या हो गया सीपी हो गया अब सीपी पर 20 पर्सेंट लाव का यसीशिए वटे पास मनेगा केंसल आउट करके 400 बटे चार्ट बटे 3 का मतलब है 400 रुपे में तीन अर्टीकल तो 2400 में कितने वी बेचेगा तो 400 गुणा छे करना पड़ेगा 2400 गुणा चैनल को सबस्क्राइब कर लो जो नई बच्छे चैनल पर पहली बाद जुड़े हैं थैंक्यू डिया चलो नेक्स विशन प्याजा पटा अबारे सभी प्यारे प्यारे बच्चे जो नई चैनल पर पहली वार जुने है चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए बागी तेटा सेशन को लाइक करो अभी जिन बच्चों ने सेशन लाइक नहीं किया जिन बच्चों ने सेशन लाइक नहीं किया विटा सभी बच्चे सेशन पारदह कूश्य कूश्य बोट बहुत बुश्याते हैं आपते से पहले आपको ऐग में भालीक्टा बना लेना प्रह्मचारी चलो अब समझ हमें को द्यान से समझना पूराण में गॉष्ट प्रहसां tratka सब्सक्राइब करना चाहता है तो उसे आठ मसीने उसने बेची पहले आप एक काम करो मूल निकालो एक सिलाई मसीन का में कितना हो जाएगा थो 10 पर इसको पांच परिसेंट का लाब हुआ है 5 पर्षंट लाप कितना हो जाएगा 2 पॉते बिस ब्रैक्शान बनाएंगे SP CP का तो 20 और 21 21 वटे 20 यह आपका SP है अगर हम CP निकालना है तो जो हमें दिया होता है उसके रेशियों से भाग देदें तो SP के रेशियों 21 से भाग देंगे CP निकालना है तो CP के रेशियों का गुणा करेंगे तो जैसी आप 20 वटे 21 करोगे यह CP बन जाएगा लेकिन उसने CP नहीं पूछा 15% लाब का पूछा है आपसे SP और वो भी आठ मसीन होगा तो 15% लाब का मतलव कितना हो जाएगा तो 15% का फ्रेक्शन मान हो जाएगा 3 वटे 20 लाब है तो प्लस हो जाएगा 23 वटे 20 वटे 20 और CP पूछा है तो सीधा रहेगा 23 वटे 20 तो यह CP हो गया 15 115 11500 विक्रे मुल्य हो जाएगा एक वस्तू का लेकिन उसने एक का नहीं पूछा पीटा आपसे आठ वस्तू का पूछा है एक का पूछा है आठ का पूछा है तो गुणा करना पड़ेगा आठ त्या जागा डबल जीरो आठ पंजे चालिस जीरो चार आठ चार बारे दो एक और आठ और इक नोग बानवाज़ा बानवाज़ार कौन से ऑप्शन पर बेटा सी ऑप्शन पर सी ऑप्शन आपके कुश्यन का एकदम करेक्ट एंट एक पूरेट आंसर रहेगा जिन बच्चों ने सेसन को लाग नहीं किया बहुत अच्छे विजय चौधरी बहुत ब बात समझ में आई पिटा आगे चलो बटा बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया चलो नेक्स विच्छन पर यह बहुत अच्छा जबज़स्ट कुशन है इसी तरह का है सीम जो मैंने पीछे वाले दो कुश्यन कर रहे हैं तो अगर वह बात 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 बाइक्चां सोड़ी कम समझ में हों ल्क्षन को लाजक करने में के हैं की मत करो तो इए लिकार करने में प्यारे में से तो जन अधर पयारे लिदी से रीमा पेट 2160, sold 40 articles and incurred a loss of 10% To make a profit of 12%, he must invest how much items he sold in 2016 2016 में कितनी वस्तों इसको बेचनी चाहिए और 260 में 48 वस्तों बेची 260 में इसने 48 वस्तों बेची तो अगर मैं मुल्य को वस्तों की संक्या से भाग दे दूँगा तो एक वस्तों का विक्रे मुल्य आ जाएगा और बेचने से इसको 10% की हानी हुई तो 10% हानी हुई तो 10% का fraction मान एक वटे 10 हानी हुई है तो कितना हो जाएगा 9 वटे 10, 9 का SP, 10 का CP आपको SP दिया है तो SP के रिशियों से भाग दो CP के रिशियों का गुणा करो तो 10 वटे 9 आपका क्या हो जाएगा CP हो जाएगा लेकिन उसने CP नहीं पूछा आप से 12% लाव कमाने के लिए उसने का है 2016 में कितनी वस्तों बेचेगा 12% लाव के लिए पहले आप एक वस्तों का निकालो तो 12% कितना हो जाएगा 3 वटे 25 लाव है तो 25 तो और 3 28 वटे 25 जो 12% है बटा 12% का अगर fraction मान बनाओगे तो 200 हो जाएगा 3 वटे 25 हो जाएगा लाव का है तो ब्लस हो जाएगा 25 तो यह 28 वटे 25 कर लिया ठीक है तो यह एक बस्तु का विक्रमूल आ गया जो चैंसल आउट हो रहा है वह चैंसल आउट कर दीजिया तो यह कट जाएगा आपका तो यह एक बस्तु का विक्रमूल आ जाएगा अठाइस दूनी 56 रुपे 56 रुपे एक बस्तु का है तो उसने कहा है आठाइस दूनी 56 रुपे बहुत अच्छे बहुत बढ़िया धरंपाल दीपक सिवाम बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे परदा जन्बच्चों ने वीत्तक आंसर नहीं किया आंसर करो जल्दी से और कौपी पैन लेकर वेटा करो हमला कि दर से होजा है चलो इसके स्ट्राइब अच्छा कुछन है जल्दी से बताइगे घ्यार 1664 में 18 टेबल पंखे बेचने पर एक व्यक्ति को दसपस्द हानी होती है तो दसपस्द लाव कमाने के लिए उसे 17,424 में कितने पंखे बेचने चाहिए बाइस सेलिंग 18 टेवल फैंस और 11,664 एक परतन मेंसे लॉस आफ 10 परचंट तो में के प्रफित ऑफ 10 परचंट ही नीच तब बीचने पर इसको दस परसेंट हानी हुई है तो 11,664 में इसने 18 टेवल फैंट बेचे इन तो 11,664 में इसने 18 टेवल फैंट बेचे हैं तो एक पंखे का विक्रम फैंट कितना हो जाएगा तो 11,664 बटे 18 वह गहरा है इसमें इसको 10 परसेंट की हानी होती है तो 10 परसेंट हानी का फ्रेक्शन कितना बनेगा 10 परसेंट हानी का फ्रेक्शन बनेगा बटा 9 वटे 10 तो 9 का SP 10 का CP यह आपको SP दिया है तो CP बना लो तो 10 वटे 9 तो यह एक बस्तू का CP आ जाएगा लेकिन CP नहीं हमें 10 परसेंट लाव का SP निकालना है तो 10 परसेंट लाव हो जाएगा 11 वटे 10 तो बस 11 वटे 10 कर दो एक बस्तू का विक्रेमूं ला जाएगा 10 से 10 कट जाएगा आपका 9 से कैंसल आउट करेंगे तो 9 से यह कट जाएगा आपका देखो यह कैंसल आउट हो जाएगा तो उसनिक आया कि 17424 में कितने पंके बेचने चाहिए तो एक पंकी का विक्रमूल 792 में कितने बेचेगा तो बटे 792 कर दीजी आंसर आजाएगा तो खरिये कैंसल आउट तो गैरे से डिंसल आउट हो सकता है बिलकुल हो सकता है 1177 1222 फ्रेशट फानवेश। और 11-4-44, 9 से cancel out हो जाएगा ये, 9-8-72, 9 से इसको cancel out करोगे बटा, एक बार कटेगा, 6 बचेगा, 9-7-63-9-6-4, 8 से cancel out कर सकते हो, 8-2, 8-2-6, 22 बार, तो इसका मतलब आर्टिकलों की संख्या आ जाएगी, 22, 22 कौन से option पर है, 2 option पर है, 2 option आपके question का एक दम सही answer रहेगा, बह बजब बजब तरीके से आपका महत एक दम इतना अच्छा हो जाएगा, जब तक आपका यूपी पिलिस का paper आएगा, तब तक आप सारी चीजों से बिल्कुल एक बार निकल चुके होगे, आप से कुछ भी नहीं बचेगा, बड़ी आसानी से आप अच्छा score करोगे, आप स कभी भी उसमें टाइप में समस्य आगी ना आए बटा, जिन बच्चों ने सेजन लाइक नहीं किया, सेजन को लाइक करो, 405 में 3 दर्जन संत्रे बेच कर किसी वियापारी को 25 परशेंट हानी होती है, जब वह सौधे में 20 परशेंट लाप राप्त करना चाहता है, तो उसे कैसे भी करके एक संत्रे का निकालना है, धर्जन का नहीं निकालना, क्योंकि यहां पर उसने संत्रा पूचा है, कितने संत्रे, अगर यह कितने दर्जन पूचता, तो मैं दर्जन का बाब निकालता, लेकिन उसने केवल संत्रे पूचे तो मैं केवल एक संत्रे का निकाल ल कि कि अब 20 है घिए कार्फ तो यहाँ चार्थ से कट जाएगा नौत या 27 सिय तीन बार कर जाएगा तो एक संट्रे का विक्रमुल आ गया एक संत्रे एक संत्रे का कितने संत्रे वेचेगा तो 288 को भाग दे दीजी 98 से दो से कट जाएगा नौवार दो से कट जाएगा 144 वार 16144 तो फोले आंसर आजाएगा तो लेकॉंसे ओप्षन पर बिटा, C ओप्षन पर, C ओप्षन आपके कुश्यन का एकडम correct and accurate answer रहेगा, C ओप्षन आपके कुश्यन का एकडम correct and accurate answer रहेगा, जिन बच्चों ने अभी तक session को like नहीं किया बिटा, session को like करो, लगातार बस पढ़ते रहो, consistency बहुत जरूरी है, लगातार पढ़ोगे तो ही result मिलेगा, अगर छुट्टी करोगे तो बस समस्या हो जाएगी, जहां आपने छुट्टी की वहीं समस्या हो जाएगी, देख बटा, इस question को बताओ, एक आदमी 2000 में 400 संत्रे खरीता है, 260 में कितने संत्रे बेचे जाएगे, ताक उसे 30% का लाव हो, तो 2000 में उसने 400 संत्रे खरीदे, 2000 रुपे में उसने 400 संत्रे खरीदे, तो 1 संत्रा कितने में खरीदा, तो 400 से cancel out करेंगे तो 5 में 1 संतरा 5 में खरीदा 30% लाव कमाना है तो 1 संतरा कितने में बेचेगा तो 30% लाव का मतलब होगया 13 वटे 10 30% लाव का मतलब कितना होगया बटे 13 वटे 10 5 से cancel करेंगे 2 बार तो 1 संतरे का विक्रमू ले हो जाएगा 13 वटे 2 260 में कितने वीचेगा तो 260 को भाग देदो तो 260 बटे 13 बटे 2 तो 2 चला जागा उपर 13 दूनी 26 बीस बार तो 20 दूनी 40 हमारे कुश्यन का आंसर हो जागा 40 D option is the correct answer हमारे कुश्यन का आंसर कितना हो जागा बटा 40 is the correct answer तो हमें कैसे भी करके पहले CP निकलना है कोई बात नी कोई वात नीशन के लिए कोई बसे घ्राइब होगा यह वसली तो गटहीं डोगख अपर्प्रमूल कोचा ने लेगा है और उसके 30 पर्शेंट लाव तो 30 बाटती फॉर यह दो-टीक surveillance अ ने किने नगे जो 2-2 कि दोसंदी भॉजिए üzими कि अधर दोसे भाग दे़ सुर्म बात क्लियर है थेंक्यू डियर स्ट्रेंट थेंक्यू वेरी मुच अल फ्यू आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद बिटा चलो नेक्स विशन इस्टाद कर बता बटा यहीं बहुत अच्छा कुछ है एक वस्तु का क्रेमूले 2800 है विक्रेमूले के प्रसत में लाब 20% है तो वस्तु के लाब का मान क्या है क्रेमूले दिया है 2820 परसेंट दिया यह तो बहुत आसान है 2800 का क्रेमूले दिया है 20% लाब दिया तो बटा च्छेवटे पांच हो जाएगा पांस से कैंसल करेंगे 5525 पांच च्छेटीस यह आजागा पांसो साट 560 तो बीस परसेंट वास्पिक लाब का मान क्या है अच्छा इसने प्रॉफिट पूछा है तो प्रॉफिट निकाल दो 3360 में से इसको घटा दो मेरे एस भी निकाल दिया एस पी नहीं निकालना चीए था हमें फालतू में कैलकूलेशन बढ़ा लिए एस पीनिए लाब दिया है तो इसने जो बीस परसेंट लाब दिया एक वटे 5 यह जो लाब है आपका एसपी ओगा और एक का प्रॉफिट होगा तो सीपी कितना हो जाएगा तो पांच में से एक घटाएंगे चार तो अब हमको जो लाब है वह बास्टविक बताना है तो 2800 पर जो वास्टव बच्चों को लैए कर दो जो बता दो सभी बश्यों को बता दो सभी बच्चों को बटा चलो पहला किसी व्यक्ति ने एक बस्तू को 15% की हानी पर बेचा अगर वह इसे 30.6 अधिक पर बेचता तो से 9% लाव होता तो 10% लाव करने के लिए इस बस्तू को से कितने में बीचना चाहिए था अगर आप लाव में जाओगे तो इससे उपर जाओगे जैसे 110% लाव 10% तो 110% लाव 20% तो 120% लाव 30% तो 130% और 100 SP आपका आगी इंफानेट तक चलता रहेगा हानी में जाओगे तो पीछे जाओगे 10% हानी तो 90% 20% हानी तो 80% 30% हानी तो 70% 70% हो जाएगा 40% हानी तो 60% और सोन यही प्रोसेस आपका पीछे चलता चला जाएगा तो हानी होगी तो 100% से नीचे जाएगे 90, 80, 70, 60 और अगर लाब होगा तो उपर जाएगे 110, 120, 130, सोन आगे तक चलता जाएगा इस तरह से profit or loss होता है बड़ा इस तरह से profit or loss होता है तो यहाँ पर देखो यह selling price है फॉस्ट price के बाद यह selling price है लाब के हानी के तो यहाँ पर जो समझने वाला तो हम होहulsकतイ है हम्हानी ज्यादा बड़ जाए तो इस तरह से हम नीचे की तरफ चलते हैं यहां पर इस कुछ नौर में इन परफट बटशन दिया है और एक Von तब तो गैप जुड़ जाएगा देखो 10% profit है और 10% आपका हानी है तब यह डबल हो जाता है 10 और 10 20% का गैप हो जाएगा लेकिन अगर दोनों लाव होंगे तो घट जाएगा जैसे मान के चले 20% लाव है 10% तो देखो गैप घट जाएगा 10% हो जाएगा और अगर हानी हानी है तो भी घट जाएगा तो यह चीज़ ध्यानर को हानी हानी घटेगी लाव लाव घटेगा और एक हानी और एक लाव होगा तो जुड़ेगा percentage गैप निकालने के लिए और क्यों होगा वह भी म अतिसत हानी पर बेचा मतलब पहले वाले selling price में उसे 15% की हानी हो रही थी तो माइनस का 15% 15% की हानी पर बेचा अगर उसने 30.6 अधिक में बेचा होता तो 9% लाव हो जाता अब वह इसे 30.6 बढ़ा रहा है तो इसको 9% profit हो रहा है तो बता बटा कितने percent का gap हो गया तो 9 मेंस तो 2524 मान आपका बराबर हो जाएगा 30.6 एक परसेंट मन निकालें लेंगे तो एक परसेंट मान निकालना तो सो परशेंट का मन निकालेंगे उसनेне 3060 वट्टे 24 बस्टू का क्रेमूल लेकिन उसने क्रेमूल नहीं पूछा उसने पूछा 10% लाव का SP तो 10% कितना हो जाएगा भाई 110 तो 110 परसेंट निकालेंगे तो मल्टिप्ला 110 परसेंट मतला 100 कर जाएगा से काट रहा लेकिन कट रहा लेकिन से कट जाएगा यह आपका 21बार 2-5-10 रहा चार और तो एक्टिप्लाइब तो पांसर करो विल्कुल भी आलस में नहीं पढ़ना है कॉपी पेन निकाले लो बिटा भी से और एक तरह से और समस्ट सकते हो यह तो मैंने आपको लाव और हानी होगा तो जुड़ेगा लाव लाव होगा तो भी घटेगा बाकि इसके अलावा आप सीधा सेलिंग प्राइस से कर सकते हो जैसे इस निकालो कि पहला वाला एस्पी कितना था तो 15% हानी का एस्पी कितना बनेगा 85% और अब 9% लाव हो रहा है तो अब वाला एस्पी कितना बनेगा 109% और दोनों में अंतर निकालोगे तो 109 में से यह घटाएंगे तो 24 बात वही हो जाएगी आपकी स्कीन पर आपके लिए बताओ अब आपको कंसेप्टर से समझ में आ गया होगा जै हिंद जै भारत सभी प्यारी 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 बच्ची के से से को लाइक कर दो अभी लाइक कर दो बटा अब बच्चे से सेजन को लाइक कर दो बटा एकमार जै हिंद जै बारत गोड़ी इवनिंग बटा गोड़ी इवनिंग कि एक व्यक्ती आठ प्रसंद हानी पर एक सामान वेचता है यद उसने से 10.5 परसंट लाब पर बेचा होता तो उसे 92.5 रुपे अधिक मिलते पहले 8 परसंट हानी पर वेच रहा था अब उसे 10.5 परसंट लाब हो रहा है 92.5 अधिक मिलते तो 12 परसंट लाब प्राप करने के लिए उसे किस मूले पर वेचना चाहिए था तो पहले 8 परसंट हानी पर वेच रहा था अब 10.5 परसंट लाब पर परसेंट कमान पांच आगया करेम निकालेंगे सो परसेंट सो परसेंट कमान आ जाएगा पांसो लेकिन क्रेमफ नहीं पूच आप आपसे बारे परसेंट लाव का कर बाखी ज्यादा सेर करते रहो बच्चों को बताते रहो चलो बच्चों बताओ यह कुश्चन आपके पेपर के लिए बहुत इंपोडेंट है यह कुश्चन बहुत ज्यादा आते हैं रहानी और लाव हो तो जुड़ेगा लाव लाव घटेगा हानी मतलग खुल मिला के आपको परसेंटेज डिफरेंस लेना है वहां से एक परसेंट निकाल लेना सो परसें करने के बाद ऐसा नहीं कि बस इस पी टेस्ट किया चोड़ दिया उसके एनलाइस कि अगर हो सही से बटा कोई बस तू अठारे परसेंट के लाव पर बेची गई यह दिया सो नंचास रुपया अधिक में बेचता तो उसे 25 परसेंट लाव हो रहा था अब 25 परसेंट लाव बहुत आसान केशन बहुत अच्छे आया तो सबने बड़ी जल्दी आंसर कर दिए चास कितना आसान कूश्यं यहां पर बड़ी आसन इसे बागी आप विक्रेमुली उख सकते हो जैसे सभी प्यारी प्यारी प्यारे बताएंगे जल्दी से प्यांसर अन्स भी प्यारी बच्ची बताइंगे जल्दी इन्हेया करण रोड़ प्रेश्य क्लें पर सम्क हुलियां प्रोपोशन उससे भी आपको फायदा मिलेगा तो उसमें भी जुड़ जाओ फिर बच्छों ने सेशन को लाइक करो कोई वस्तु 16 परसेंट के लाप पर बेची गई याद इसे 36 रुपा अधिक में बेचा जाता तो 20 परसेंट लाव होता तो लागत मुले बताइए बहुत तो इस आसान है पहले 16 परसेंट बीस परसेंट चार परसेंट का मान हो गया 36 एक का मान हो गया soto 1000 का मान से हानी का तो सो से कम होगा लाव का अतो सो से जादा होगा ठीक है तो लाव का बनाएंगे 100 plus profit percent से हानी का बनाएंगे 100Wh का आंसर बाता हैं जिन वच्चों ने सेसेंग को भी लाइक कर लो लगातार बढ़े रहो अंसर करते रहो जल्दिन दी दो अगर आप किसी भी वस्तू को उसकी कीमत से 16% कम या कितने भी % कम पर बेच होगी तो आपको हानी होगी अगर उस मुले से ज्यादा पर बेच होगे तो लाब होगा और उस मुले पर बेच होगे तो ना लाब होगा ना हानी होगी नंदनी सी इंसर्ट से उता दिए वही सेम कुश्यन है सारे कुश्यन जो है रिपीटेड है देखो इस कुश्यन को समझे लो तो समझ में आ जागा समझना ध्यान से बस्तू को मूली से 16% कमदाम पर वीचता है मतलब 16% हानी पर विचता है यह दो इस बस्तू को 192.2 अधिक में बेचता तो पहले शोले परसंट हानी हो रही 192.2 15% लाव का आवस तुका क्रेमु ले पूचा है तो उसे 15% लाव होता ठीक है तो परस एक परसेंट निकाल दो एक परसेंट का मान निकालेंगे एक परसेंट निकाल दीजिए तो आज़ा आगा एक सो बानवे पॉइंट दो बटे कतिस और सो परसेंट निकालेंगे तो गुणा सो तो बस आंतर आजाएगा हमारा वन नाइन टू टू और जीरू और बटे थर्टी वन बस भाग दीजिए इसमें तो आठ एक माठ आठ यह ज्यादा चला जाएगा साथ छे तिया ठारा तो आठ यह जाएगा आठ तो दीक्स टू जीरो चैसे तेस्टेश वार गटेगा यह पिर इसके बाद शेवचेगा इक तीनी बाद साथ आज़ाएगा चैसो बीस इस तीवन रापाद धीपक भंधारी नीतू नेना खुंतल कुमार गॉत बहुत बटिक भारती राजबूर बह बच्षोन नहीं किया आंसर करो सभी और कॉपीपे निकाल लो पर निकालके बड़ा करो ब्लोकुल मैं और यह जो पटा किस्टी भी बस्तु को बेज कर हरी को आठ परसेंट हानी होती है पहले उसको आठ परसेंट हानी हो रही है इस बस्तु को 300 अधिक में बेजता तो इसे 4 पर्षेंट लाव होता तो चार और आठ 12 पर्षेंट हो गया तो सीधी चीधी आपको 12 पर्षेंट की वेल्यू दी है और 12 पर्षेंट की वेल्यू कितनी हो जाएगी बारे दुनी चौवीस बारे पंजे साथ क्रेमूल लेकिल नह यह बहुत बढ़िया कुश्चन ना बताओ इस कुश्चन का अंसर क्या हुआ यह भी उसी तरह का थोड़ी सी फॉर्मेशन चेंज है तो आपको पहंचान लेना ऐसा नहीं कि क्रिशना कुमार अभी से जो भी बच्चे मारे सा जोड़ बहुत धन्यवाट बिटा बागी सभ आपको बराबर दिया है 960 एक परसेंट का मान कितना हो जाएक परसेंट का मान हो जाएगा 32 परसेंट निकालेंगे तो आपका क्रेमूलिया जाएगा चाहिए व्लाब परसेंट क्या होगा अघर परसेंट करेंगे तो 640 का प्रफिट होगा हमीसा क्रेमूल पर निकालते हैं बत्रेस्व पर डीटिवाएंट चूंसा आपका परसेंट कोचए तो लॉच्ट का परेंगी सब्सक्टे चेलिवाफिस एक पर्सेंट का जाएगा है एक है कितने सारे कुश्चन करा रहें कितनी प्रैक्टेस करा रहें आपको को बस्तू को 12% पर भेजता यह दिवस्ते इतने परशन लाप पर भेजता तो इतने अधिक मिलता तो बस्तू का विक्रेमूर लिए आत करने बता बटा वोट वस्ट प्राइस अब दा आर्टीकल कर लो जिन बचों ने अभी तक सेशन को लाइक कर लो जो बच्चे चैनल पर पहली बार जोड़े हैं वो सभी को लाव करो कोई व्यक्ति किसी बस्तु को 12% की हानी पर बेशता है गाद नोग तर को दबटा बार पर्षेंटा पहले हानी हो रही थी कि अब बार्भ सार्ण का लाव हो रहहा है इसको घटा देंगे तो सीधा 22.5% का गेब बना और 22.5% की वेल्यू आपको बराबर दी है 112.5 और इस्से सीधा सीधा 5 बार कटके जाएगा слуш हो इसे बद्वात का मूल ज्यंकर यहां पहला वाला हो इसे बार ग२g जाएगा ए चार्ट 40-04-444 404 404 440 440 कि पांसों तो पीटा क्रेमूल हो गया तो अनोस जादव नेना कुंतल गलत ओगे आंसर जल्दी-जल्दी में गलत कर दिया आपने आंसर पांसों तो क्रेमूल नहीं पूछा उसने उसने मूल विक्रेमूल पूछा देखो मैंने हाइलाइट भी कर द बेचान बेचांट पर व्याहिंस पर्षेंट गटाएं अगर किरेकों पूचा ऊट होता तो आपका अंसर पांसर पांसर पनहीं है जैन्द बारत चलो बच्छों नेक्सक्वेशन इसका अंसर बताओ एक बस्तु को बेच का 30-60,000,000,000 इसके क्रेमूल के इस्तान पर या बिक्रेमूल पर गड़ना की जाए तो लाप परसत कितना होगा यह भी कुशन बहुत बहुत पूचस को सबस्क्राइब कर लीजा कि पर पहली बार सब्सक्राइब कर लिए म shap ले चैनल पर्सेंट का जो लाव दिया है वह आपको क्रेमुले पर दिया है तो 30% का फ्रेक्शन मान कितना हो जाएगा बटा तीन बटे दस तो क्रेमुले पर होगा तो नीचे वाला आपका सीपी होगा उपर आपका लाव होगा हैस पी निकाल होगे तो सीपी में लाव जुड़ जाएगा दस और 1300 अब वो कहरा है कि अगर विक्रे Choice पर गड़ना की जाय तो लाव परसेंट की आपका विक्रे मुले पर नीचे तो लाव भठे मेल को बटे स्वी तेरे और मुल्टीप्लाइस तो लाव का पर्सेंट आ जागा तीन सो बटे तेरे पर्सेंट तेरे से भाग दे दीजे तेरे दूनी छब्वीस कितना बचा चार चालेस तेरे तीया उन्तालेस पॉइंट एक वटे तेज करेंगे तो तेज पॉइंट कुछ आ बहुत अच्छे बहुत अच्छे तीन बटे तेरा हो जाएगा बस जब कभी भी विक्रमुले पर क्यल्कुलेट करने की बात करे तो उसमें कोई ज्यादा आपको आफ़त नहीं करनी कि अबर नीचे जहां क्रेमुले होता है ना उसकी जगए विक्रमुले आ जाएगा तो व बटेंस तो नेक्स्क्रीशन आपकी स्कीन पर बताएए आपके पास 10 सेकंड का समय सुष्यन को सॉल्ल करने के लिए हमारे सभी प्यारे दोस्त जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब ने किया है वो सभी चैनल को सब्सक्राइब कर लो बाखी सेसन को लिए करो भाती सभी चलत पर 15% हानी होती है वस्तु के क्रेमुले पर 15% पर करने के लिए उसे वस्तु को किसी सहीं पर । 15% हानी का मतलब 85% तो सब्सक्राइब वाटे वीस मैं अगर उसने कहा है 15% का फ्रेक्शन मान 3 वट्टे 20 आनी है तो मैनस हो जाएगा 17 वट्टे 20 तो अब क्या करना है आपको दिया क्या से भाग देते हैं जो निकालना होता है उसका गुणा करते हैं तो बीस गुणा में आ जागा 17 वट्टे 20 वट्टे 20 कट जाएगा आपका सत्रे से कैंसल आउट होगा नहीं पॉइंट की कल्कुलेशन आएगी तो 0 32 29 और 30 मल्टिप्लाइच चे करेंगे 388 एक और 139 करेंगे तो 147 और डिवाइड वए कितना हो जाएगा वट्टा 17 तो सत्रे 8 136 आठ वार जाएगा आपका बचे का कितना ग्यारा 112 हो जाएगा सत्रे चेंगे एक सो दो कि अत्रे चोके अड़साट है पॉइंट में आएगा है न तो इसने 640 में बेचका 15% हानी होई है तो तीन बट्टे 20 सत्रे बट्टे 20 सही है तो जीरो आजाएगा तेइस चार वानवे दो नौ आ जाएगा और 136 818 821 139 करेंगे 1547 से भाग देने बटा तो शत्रे पर 5 यह हाट पांस दीर है अच्छा साइक आठ साचपन से पांस एक सो चट्री सिगा तो 136 कि बाद आपका बचरा 11 है तो फिर वह जाएगा 112 आप कितने वाट जाए गा कि अभशन में नहीं कहीं 800 और अभसन में कितना रहा है तो धूर्प में चैनल अच्छ थीके ठीके ज्यादा आएगा वही में कहना था ज्यादा यह था इसका अंसर अच्छ एक सो दो दस बचेगा फिर तो हुद आएगा यहां 865 पॉइंट कुछ आएगा option में नहीं है चलो कोई बात नहीं option में नहीं आंसर 865 पॉइंट कुछ आएगा है ना चलो बच्चो चलो चलो इस question का answer बताओ यह भी बहुत अच्छा question है previous year में बहुत ही जबर्जस question जितनी भी पेटा आपका जो यूपी प्लिस का एक्जाम होगा अगर वो टीशेस नहीं कराया तो यह समझ लीजिए एक के कुश्यन आपका बिल्कुल सीम जो मैं करा रहा हूं वही फसेगा लेकिन अगर टीशेस के लावा कोई और कंपनीन कर रहा है तो उसके हिसाफ से भी मैं लेकर चल रहा हूं मैं सब यह से आपको कबर करा के चल रहा हूं तो भी हम थोड़ा सा फॉलो कर रहा हूं जो प्राना पेटर्न होता था यह उसको भी हम फैलो फॉलो कर रहे हैं की बढ़ा थेंक्यू बढ़ा बढ़ा जन्म बच्चों अभी तर सेसन लाइक नहीं कर बढ़ा एक आदमी ने एक सेल फ जर और के और क्ये सब्सक्राइब कर दक्या पर इस न बार जराइए plat पंच ब्रॉठ्यण्म परशर्ण वह हैं वह सीपी पर नहीं मतलब की फॉल्ज़ा आपका SP आजाएगा ऊपर आपका लाव हो जाएगा तो CP कितना हो जाएगा तो 8 में से गटा तो CP हो जाएगा आपके कुशन का अंसर हो जाएगा 28000 किसी नहीं किया यह वाला अंसर पहले किया करो मेरे सॉल करने से पहले ठीक है आंसर मेरे स्टॉल करने से पहले किया करो ब्रिजेस यादव नैना कुंदल वीकेस भाई यल्दी आंसर किया करो चलो बड़ा इस कुशन का अंसर बताओ एक बस्तु को 131.25 में बेचने पर ये भी बहुत जबर्जस्त कुशन और बहुत पुछा आता है लागत मुले का प्रधिशन करने वाली संख्या के बरावर लाब प्रसत होता है तो 40 प्रसत लाब वार्जित करने के लिए उसे विक्रमुल किस कीमत पर बेचना चाहिए जिन बज़ोने बच्छों अभी तक लाइक नहीं किया सैसन को लाइक करो और या स्याधा बच्छों को कुछ बहुत इस्वूच्शन के पोछ चलो समझते हैं। तो देखबड़ा क्रेम मुले होता है हैं आपका क्रेम मूले होता है सीपी और पर द्ब certified यहां पर ऐता और मैं एक कुष्ठ्ण हर का बनता है जो यह कहता है कि अगर वस्तू का क्रेम मुले लाब प्रस्ट के समान है और आपको उसका विक्रे मुल दिया होगा वस्तू का और आपके CP पूछा जाता है तो ऐसे कुश्यों को solve करने के लिए क्या करना है तो देखो हम लेते हैं example जैसे मान के चलो CP 10 दिया है और लाब भी 10% कितना हो जाएगा आपका 11 है अगर आपको 11 दिया तो आपका 10 या 10% से अगर मान के चलो CP 20 है और लाब 20% फिस पर विस पर्षेंट निकालों हो तो दूदूनी चार का लाब हो जाएगा तो SP 20 सब्सक्राइब कर दो 30 का सीपी यह लाब भी 30 पर्षेंट है तो 30 पर 30 पर्षेंट लाब निकालों तो तीन तीन नौ का हो जाएगा तो सब्सक्राइब कर दोनों बराबर होने चाहिए तो चालिस पर सब्सक्राइब कर दो तो सब्सक्राइब कर दो जोड़ेंगे सब्सक्राइब कर दो एक सो उननिस का स्क्राइब हो जाएगा ऐसे मान के चलिए आपको 90 दिया है 90 पर्षेंट का प्रॉफिट दिया तो इस तरह से आप लगातार एस भी निकाल सकते हो आपको एस पी दिया होता है और लाव का पर्षेंट आप पूछे आता है यह से मान के चलो एस फी ग्यारे दिया है तो आंसर आपका दस हो जाए गया दस परसेंट और इस तरह से आपके आंसर सा जाएंगे सेलिंग प्रैस देखर यह मैंने किवल परफेक्ट नमबर लिए हैं अगर आप कहो हाँ अगर आप कहो कि सर पॉइंट में आए या मान के चलो दस बीच तीस तीस तालीस ऐसे ना आए पच्चीस एक सो पच्चीस ऐसे आए तो आपको फिर बाई आपको बिल्कुल बिल्कुल समझाएंगे तो क्या करना है वैसे आपके पॉइंट में नहीं आएगा आपका पेपर बहुत आसान आएगा यूप पुलिस वाला यूप पुलिस का पेपर थोड़ा आसान आता है तो उसमें पॉइंट की केलकुलेशन नहीं आएगी कम आएगी जातर बेसिक कुश्यन जाद आते हैं इसके लिए वह चार्ट जरूरी था वह चार्ट बेटा स्कीन सोट कर लेना है ना क्लास में से उस चार्ट को आप स्कीन किस कीमत पर वेचना चाहिए तो यहां पर जो आपको ऑफसन दिये हैं वह 40% लाव के विक्रे मुले के दिये हैं आप से क्रेमुले नहीं पूचा है 40% लाव के तो ऐसे कुश्यन को बिटा आपको बाई ऑफसन करना है कभी भी लेट करनी की स्कोसिस नहीं करनी कि एक्स चाहिए चाहलीचेडकल प्रसेंट ब्रसन हो तो एस्पी का रेशयो क्या वशनेगा चाहिद को फ्रेक्षिन दो वटेए पांच पांच और डूसात वटेपांच तो एस्पी वनेगास एस्पी बनेगास पर दिये गए हैं हमारे जितने वी ऑप्सर दिये घ्gel готов। साथ का मल्टीपल समझना है अब दू आगे तो एक और समझो भा सो दो सब्सक्राइब एक एक तौंट पाच्चीस में लाब हो रहा है तो CP 131.25 से कम होगा ज्यादा नहीं हो सकता तो अगर आप 140 को चेक करोगे तो 7 रेश्यो का मान 144 टो एक रेश्यो का मान आजाएगा 20 तो CP आजाएगा 100 और CP आजाएगा 100 अब वो कह रहा है अगर आपका CP 100 परसेंट भी 100 परसेंट होगा दोनों बराबर कही है उसने और CP 100 पर 100 परसेंट लाब 100 का हो जाएगा तो SP 200 बहुत थी एक सब्सक्राइब एक सो चाहिए तो आपका आजाएगा सीधा सीधा 105 क्यासी आएगा इसको मैं थोड़ा से कर दिखा देता हूं पेपर में तो कुछ है नहीं हो जाएगा लेकिन हमें यहां पर हम कर सकते तो यहां पर मैं करके दिखाऊंगो आपको देख एक सो पांच कैसे आया समझे तो अब हम 105 ऑप्सन को जब लेंग 75 और लाप पर्सेंट भी कितना हो जाएगा 75 परसेंट तो 75 परसेंट का प्रेक्शन वान 3 वटे 4 प्लस करेंगे तो कितना हो जाएगा साथ वटे 4 SP CP रेशियो तो हमें SP निकालेंगे तो 75 का 7 वटे 4 तो 75 35 3 49 वटे 4 से भाग दो एक वार गया दोगचेगा चार पंजे एक वार गया बारेगा चारतीय वारे चार एकम चार पॉंट वहीं आजाएगा टुक्तिया यह सामना नहीं होना चीए आपका कष्राइब करते है लाइक करते रहो शरू करते हैं नेक्स्टाइब जबे पहला कॉश्च्वेस आपकी नेक्स्टाइब के संबहावना आप से संभावना आपने कोई चीज़ बेजदी सेल हो गई और आरांज से अकेले गर पर बैठ के सोच रहे हो अगर मैं ऐसा कर लीता तो ऐसा हो जाता अगर मैं ऐसा कर लीता तो इतना लाव हो जाता तो यह संभावना पर कुछिन आप से पुछे आते और प्रैक्टिकल लाइफ में ऐसा होता है कि हम आके घर पर सोचते जिन बच्चों ने बिटा सेशन पर एक विसता है यह उसने से 12% कम में खरीदा होता मतलब रियल ट्रांजेक्श्चन तो यह यह बारे पर्सेंट लाब का यह तो सोच रहा है कि यागर 12% कम क्या है तो कितनी में बीचा होगा तो सो पर इसनी बारे पर्शन का लाव कमा कर वस्तु को बीचा होगा इसनी एक सो बारे में अब यह जिसनी से बारे पर्शन कम में खरीदा होता 12% कम में खरीदा होता इसका मतलब 100 में नहीं खरीदा होता 100 से 12% कम में खरीदा होता 88 में अगर इसने 12% कम में खरीदा होता और 9 रोपे कम में बेचा होता तो 27% लाव होता 27% लाव होता कितने पर 88 पर 28 पर 27% लाव कितना हो जाएगा 27% निकालेंगे लाव का एसबी निकालना है तो 27 परशन लाव का एसबी निकाल लेंगे तो एसबी कितना हो जाएगा एक सो सत्ताइस परशन तो 88 multiply 117 वटे सो तो मैंने देखा यह कट सकता है केवल 4 से 25 वार और 4 से कर सकता है अपर 22 वार और तो कुछ कटी का नहीं इसमें पचीन को उटाना है तो 105 का पूरे रेशियो में गणा कर दो जब कभी भी पॉइंट की एक दो कितने ज्यादा मिल रहे हैं आपको ज्यादा मिल रहे हैं कितने कम रहे हैं और शेयो कमान हमें बराबर दिया नौ उसने काए 9 कम मिलते हैं एक रेश्यो कमान आ आपके कुशन का एक दम करेक्ट ड्राम बहूत अच्छा क्शन है सबसे पहला कुशन है बाकि आप बेटा fraction से भी कर सकते हैं इस question को fraction से भी बताऊंगा यह हमने 100 लैट करके किया है और एक बार और समझ लो क्योंकि पहला बार बढ़र करेंगे थोड़ा यह रिए इसमें संभावना वाले प्रस्न आते हैं अगर इतने पर खरीदा होता इतने पर बेचा लुटा विल्कुल बिल्कुल अभी वता रहा है धिमाग लागा की समझे बिल्कुल बता रहा है तो घुटां पट्वारा उमत्सक्राइब तो बेचा होगा 12% लाव पर 112 में 12% कम में खरीदा होता तो कितने में खरीदा होता अठासी में 27% लाव पर बेचा होता तो केवल कैलकुलेशन यहां बढ़िए क्योंकि 27% इसका परफेक्ट नहीं आ रहा तो तो अठासी पर 27% लाव का एस भी निकालेंगे तो 127 वटे सो चार से कार दिया हमने 25 25 का पूरी रेशियो में गुणा कर दिया क्योंकि 25 कट नहीं रहा था तो यह पहला वाला इसको और तरीख आपका फ्रेक्शन वाला बताते हैं आपको कि उसमें अभी जब देखो कैलकुलेशन अगर कुश्चन में होती है तो कैलकुलेशन बेटा करनी पड़ती है आप चाहो तो इसको फ्रेक्शन से कर सकते हो एक साइड में CP और एक साइड में 12% 12% का मन कितना हो जाएगा 325 तो 12% लाब पर विश्टा है तो 25 से बढ़कर वीचे का कितनी में 28 नहीं 12% का प्रॉफिट का है तो 12% का फ्रेक्शन वान 325 वनेगा 25 का थीपी बनेगा 3 का लाब बनेगा तो सफ्रार हो जाएगा तो उसने 12% खरीदा होता 12 पर खरीदा होता तो कितनी में खरीदा होता तो बारे परेक्शन का फ्रेक्शन कितना भनेगा विटा थीफ पर्शंट तीन बटे पटीश कम करेंगे तो 22 बटे 25 तो 25 का 22 बटे 25 तो 22 आजाएगा और 27 परशंट लाप पर बेचा होता अब यह 27 पर्शंट ना तो फ्रेक्शन से कम उसकता है ना कैसे भी यह तो सीधा 127 बटे 100 ही बनेगा क्योंकि 27 से 100 कट ता नहीं है तो इसका फ्रेक् प्लाइ 127 वाटे 100 फिर कैल्कुलीशन वही हो जाएगी सीम तूसीम आप चाहो तो दोस्तों काट दो इसको 11 वार दोसी एकट जागा पका 50 बार सब मैं 50 का गुणा कर दो यहां भी 50 का करना पड़ेगा यहां भी 50 का करना पड़ेगा तो यहां 50 का करोगे तो यह कट जाएगा तो 117, 377, 1227, 292, 1397 तो कितने कम मिल रहे हैं 3 और 3 रेशियो का मान हो जाएगा 9 एक रेशियो का मान हो जाएगा 3 और अगर हम CP निकालेंगे तो यहां जाएगा 1250 हो गना 3 इसका टूसें 3750 तो आप ऐसे फ्रेक्शन से कर सकते हो और या आप सर्फ लेट करके कर सकते हो दौना तरह से कुश्चन को सौल किया जा सकता है हाँ बिल्कुल बिटक वह कैलकुलेटिव टाइप नहीं होता है अगर उसे देनी होगी आपको तो किसी भी कुश्चन में दे सकता है ना अब इसे बहगे ला रहे है तुम तो घबरा तो सोस्ट में जाके देखा कर वह ना इस बच्छों ने से सहसन लाइक नहीं कर दो सभी इस चलो नेक्स्ट पर आजाओ इस बच्छों ने सहसन लाइक नहीं किया है बटा सहसन को लाइक कर दीजे सभी प्यारे प्यारे बच्छे बताओ इसकुशन का अंसर अब यह ज्यादा कैल्कुलेटिव नहीं जाएगा इसमें डाटा आसान दिया है किसी व्यक्टी ने एक वस्तु को खरीदा और उसे 10% अब इसको 100 ल्ड करके है कर सकते हो फ्रेक्शन से व्यक्मक आपको 195 लाग पर जाए इसका मतल्रा अगर क्रेंच अलयर अब सू अब तो धिसन लाव पर बेचा होगा तो 110 को ह jurisdictions कर देंगे तो कितने में खरीदा होता असी में और इससे एक घजार अधिक में बेचा होता तो 40 percent मिलता तो 80 पर 40 परशन में निकालोगे तो 8-4 32 का लाव हो जाएगा तो कितने में बेचेगा एक सो बारे में तो कितने जादा मिलेंगे दो 2 ratio कमान दिया है आपको 1000 एक ratio कमान आजाएगा 500 वस्तु का पूरु वालवे करे मुले बताहिए तो 110 ratio वस्तु का पूरु वालवे करे मुले आजाएगा 110 ratio 110 multiply और एक ratio कमान 500 तो आजाएगा 55,000 55,000 कौन से option बिटा पहले वाले option पर ये answer हुजाएगा 55,000 कि 55,000 वाइगा जाए इस तरह से आपको करना यह आप लोग यहां पर दाटा संद दिया है वहाँ पहले पर से कि इसलिए आपको समझया लग रही होगी उसने का पहले इसने इसे 20% कम में खरीदा होता, पहले 100 में खरीदा था, अब 20% कम में खरीदेगा, तो 100 का 20% 20 कम होके 80 में खरीदेगा, और 40% पर वीचा होता तो 80 पर 40% निकालो 32 का लाब हो जाएगा तो एक सो बार है पहले 110 में खरीद रहा था अब एक सो बारे में तो कितना ज्यादा मिल रहा है दो और दो रिश्यो कमान इसने 1000 दिया एक रिश्यो कॉन 500 हो गया पहला वाला वेकरे मुले पूछा है तो 110 मुले पांसो तो पहला वाला वेकरे मुल ला जाएगा 55,000 है 55,000 है ओके बच्चो बाकी फ्रेक्शन से करना चाहो तो फ्रेक्शन से भी कर सकते हो आसानी से सॉल्व हो जाएगा चलो इस कुश्यन को बताओ ये भी बड़िया खुश्यन है बताओ ये सभी प्यारी प्यारी प्यारी बच्चे बताओ प्यारी बटा बंडारी क्या होगा अंसर जिन बच्चों ने सैसन को लाइक कर लिजिए और जो बच्चे पहली बार चैनल पर जोड़ रहे हैं वो चैनल को सब्स्राइब कर लिजिए इस्थी अलमारी खुश्यन बच्च अनलमारी को 15 35 लाग सब पर बेचा गया और अलमारी 100 रूपी थी तो इसको बीचा गया 115 syllables ृत तो सो नहीं होती सौ तो इसको फिर 10% लाव तो दस परशनलाव निकाल दो पर जाए मैं सोच हॉडधा रिचगा कितने में एक सोचो हॉड़ेंट पांच में हैं कि 45talk werd नुए जितलिक उड़ेंगे तो एक सोचार प्रच में एक सोचार पॉंट पांच कि तो कितने मिलते ज़रा देखना और साथ कम बिलेंगे 10.5 नि चौरह दिया है उसने का है 1470 तो एक रिश्यो कमान निकल लो तो एक रिश्यो कमान आएगा आपका 1470 बटी 10.5 पॉइंट अटाएंगे यहां 0 आजाएगा 21 से कैंसल करेंगे 5 बार कट जाएगा 21 से कैंसल करेंगे 700 बार कट जाएगा 5 से कैंसल करेंगे 140 वार कट जाएगा एक रिश्यो को वान 140 तो क्रेमुले पूछा है तो स्थो मल्टिप्ला 140 तो क्रेमुले आ जागा 14,000 14,000 कौन से उप्षन पर बेटा पहले वाले यह उप्षन पर है यह उप्षन एकदम सटी के कुरेट आंसर रहेगा 29 चार्ट सो और भाई क्या कर रहे हो बही दिवाम रवा ओतने नगंतर 29 चार्ट सो क्यों क्यों कर रहे हो बटा विकरमुले नहीं पूछा उसने क्रेमुले पूछा है यह ध्यान रखना यह अगर क्रेमू ले पूचा है तो निकलना है जो पूचा उसका ध्यान रखना है तो 100 रेश्यो का मान निकालेंगे आंसर आजागा 14 बिल्कुल बिटा आज बता देंगे ठीक है साम को इवनिंग वाले बता देंगे कौन-कौन सी मेरा थन क्लासे जोंगी कल पर सो है ना टर्डिस अंडियों मेरा थनी रहेंगी अब लागा तो बहुत अच्छा कुश्यन ने बहुत पूच्छा आता है बहुत ही अच्छा कुश्यन बताओ बर्जेश दीपक अभिछेग एस्वी सेंग बताई बटा एक वस्तु को 30% के लाव पर बीचा जाता है वस्तु के क्रेमुले विक्रेमुले दौनों को सौ कम कर दिया जाए तो 45% लाव होता है तो वस्तु का मूले बताई यह लागात मूल्य है तो बटा ऐसे कुश्यन को स 30% के लाव पर बीचा जाता है तो 30% कितना होता है तीन बटे दस लाव पर विच्यान जाएगा तो 10 US से बढ़कर कितना हो जाएगा त्यरहत fotograf Organ कि एस्वाले आप रहा है तो यह कम होना चाही बराबर बराबर लेकिनलटबर बढ़ रहा मतलब आपको ratio दिया हो और यहां पर व्रद्धिया कमी और यहां पर व्रद्धि की वी जो है वो same हो तो आपको यह difference बराबर करना पड़ेगा इस difference को बराबर करने के लिए क्या करते हैं इनका difference लेंगे 3 इनका difference लेंगे 9 अगर आपने यह difference सेम कर लिया तो यह difference आटोमेटिक सेमों जाएगा हिसमें तुम हो जाएगा इसमें तो नो बन जाएगा तो यहां भी ओना यहां और यह जाएगा तो 30 मैं से 20 जाएगा तो myanoze 10 49 में से जाएगा तो मैनस 10 अब बिल्कुल सही है रिश्यो कममाइंड हो गया कममाइंड हो गया तो इस दस रिश्यो कमान दिया है आपको 100 तो एक रिश्यो कमान हो जाएगा 10 उसने पूछा बस तू का मुल्य लागत कितना था वो था 30 रिश्यो तो 30 मुल्टिप्लाइब 10 करेंगे तो लागत मुल्य आजागा 300 लागत मुल्य कितना आजागा था 300 सी ऑप्सन इसना करेक्ट आंसर कर रहे हूं एसा लिए कर रहे हूं अंसर तीन साइगा थ्री एंट्रेंट कि कैसी ऑप्सन देखके लगा देते हूं का लेकिन ऑप्सन में चाओदर सब अगरा तो ही नहीं थीन सोई है पांसर यहीं करना चाहिए था चलो बेटा इस कुश्यन का बताओ एक बस तुको 25 पर पर बेचा आता है क्रेमल विक्रेमल दोनों में से कर 200 की वरद्दी हो तो लाब 20 पर सेम इसी तरह का कुश्यन है बताईए अगर बेटा आप लगाता यह क्लास लेते रहे तो यह समझ लीजी कि पुलिस में आपका कुछ भी नहीं बचेगा कि अगर कि देवड़ा किसी वस्तु को 25 पर से लाब पर बीचा जाता है तो 25 पर सेंट होता है एक बटे चाहा कि पर बीचा जा रहा है तो कितना हो पांच में नूड़ा कि Beta कैंट नुड़ा कि अच्छ लाब कि बीचा विस्तू ब्राबर है तो Stewart नहीं कि ब्राबर है लागत मुल्य पूछा है तो चार एक प्रिशा यहां पर डारेक्ट डिफ्रेंस ले सकते थे यहां पर डारेक्ट डिफ्रेंस क्यों ले लिए हैं तो पूछा होता तो पांच रेश्य निया विक्रेमूल पूछा होता तो पांच रेश्यो हो जाता यह दा पूचा होता तो 6 दो पांच क्रेम बढ़ा बिल्कुल सही होगा बहुत बढ़ी पूच्छन यह किस तरह की कुछन है जब आपको अलग-अलग अलग भाग आपने एक साथ कोई भी सामान खरीद लिया फिर उसने उसे आपने अलग-अलग भागों में बेस दिया एक साथ सामा आऄट कर दिया वेस दिया तो इस तरह से आप कि किभ त्याही हिस्सा 15 प्रसत्षत लाब पर बेचा जाता औरफेस्टиком ऑग बीश्वस्तत हानीत in यह तो यह दुस्य पूरे लिंदियन में कुल 135 पहला होता है तो बताइए माल का मूल लिक्या होगा वन थाड्र पार्ट अफ एन आर्टिकल इस व्ल्ड एट 15% प्रॉफिट 25% पार्ट इस व्ल्ड ए 20% प्रॉफिट and the remaining part is sold at 20% loss if the total transaction in the whole transaction is if the total profit in the whole transaction is there is a profit of 138.5 then tell the value of the goods . - सबसे पहले आपको रेशियो बनाना है जैसे आपको टोटल ऐसा लेट कर लेना है जिसका एक बटे चार से भाग जाने हमें एसा नंबर लेना पड़ेगा जो तीन और चार से थिया बारा 12 का 1 वटे 3 करेंगे 4 12 का 1 वटे 4 करेंगे 3 कितना हो गया साथ और साथ की बाद सेज कितना वचेगा आपका 5 तो 4 और 3 साथ 5 कितना हो जागा बारा अब देख लीजे कौन से इस्ते को कितने परसेंट लाव हानी पर वेचा गया है सबसे पहले आपको रेशियो बनाना है और रेशियो बनाने के बाद देखना है किसको कितने परसेंट परसेंट या कितने परसेंट लाव पर वेचा गया है तो लाब है तो प्लस लगाकर लिखना है हानी है तो मैनस लगाकर लिखना है जितना पर्षेंट है उतना पर्षेंट तो चार रिश्यो को 15 पर्षेंट लाब पर वेचा है एक बटे चार को 20 पर्षेंट लाब पर वेचा है तो यहां पर आ जाएगा 20 पर्षेंट प्लस 20 पर् परषेंट यहां पर राव हो जायगा तो श्रेंट ऐखानना सी और अगर रिजल्ट आपका अगर और अगर जीरो आएगा तो नो प्रॉफिट नॉलस और डिवाइड वाई टोटल हिस्से कितने हैं 12 इतने परसेंट का प्रॉफिट हो जाएगा टोटल हिस्से 12 समझना ध्यान से यहाँ पर बहुत सारे बच्चों को क्या डाउट होता है देखना सारे डाउट क्लियर कुष्चन जो होगा उसे हम डेटेल में आराम से सीखेंगे फिर उसको प्रैक्टिस करेंगे बहुत सारी तो बहुत जल्दी जल्दी सौल करते चलेंगे पहले कुष्चन को बिल्कुल ध्यान से समझा करो कोई डाउट पहले कुष्चन में नहीं बचना चाहिए इतने ध्य बारक का एएक विट Alliance का मतलब साथ चला जाए। बचे कम 15% के लाव पर पर बेचा गया लाव के लिएक 15 परसेंट दूसरे को 20 परसेंट लाव पर बेचा गया है प्लस 20 परसेंट और तीसरे को 20 परसेंट हानी पर माइनस 20 परसेंट जिस हिस्ते को जितने परसेंट लाव हानी पर बेचा गया है उसका गुना करके लिग लिजिए यहां 20 परसेंट हानी है तो 25-100 माइनस का 100 यहां पर 15% लाव है चार भागों में तो 60% टोटल देखेंगे कितना हुआ तो 60-60 120 में से सोजाएगा तो 20% लाव हुआ टोटल कितने इस तो में 12 में तो डिवाइड भाई 12 इतने परशेंट हो गया आप चाहो तो cancel out कर सकते हो चार पंजे 20 और 4 ती अबारा पांच बटे 3% और जो टोटल लाव है उसकी वेल्यू आपको दी गई है 138.5 तो जो टोटल लाव है इसकी वेल्यू आपको दी गई है 138.5 तो 5 बटे 3% का मान 5 बटे 3% का मान 5 बटे 3% का मान परचेट आपको बराबर दिया गया है 138.5 पॉइंट अटाएंगे नीचे 0 आ जाएगा 5 से कैंसल आउट कर लिजे 5 से कैंसल आउट करेंगे 5 2 नी 10 5 7 35 5 25 पांसे चाहो तो दोबार कर लो पांसे कर जाएगा 5 25 25 तो तीन गुणा में चला जाएगा तो एक परसेंट की वेल्यू आ जाएगी 165 परसेंट निकालेंगे तो गुणा सो दो से कैंसल आउट हो जाएगा 50 वार तो जीरू आ जाएगा 5 25 252 16 22 82 8250 8250 आपकी टोटल वेल्यू ह कैसी option कैसे मैच नहीं कर रहा वाई कितना आ रहा रहा आंसर इसका हां बिल्कुल बिटा चैप्टर वाइद है अब यह हम प्रॉफिटन लॉस फट रहे हैं जरा आंसर मैच करिए किसी एक वेल्यू का तो नहीं पूचा इसने तो इसने पूचा माल का मूल लिका है हां टोट यहां पॉइंट अटाया नीचे 10 सागे यह क्यल्कुलिशन में हटा देता हूं यहां पर यह क्यल्कुलिशन जो है यह में हटा देता हूं ठीक है जलो अब तो यह आपका आगया पांच बटे 3 पर सेंट का मान एक– 138.5 135 138.5 अगर एक परpage की निकालोगे तो तो तीन परचेएगा 35, 7, 35, 27.7 आएगा बिटा और तीन इसमें गुणा में हो जाएगा तो साथ या 21, एक दो और 27, 81 और दो 83, 83 पॉइंट एग तो परशन निकालेंगे तो 8310 आंसर हो जाएगा जो कौन सी आप्सपर पर बिटा डी आप्सपर यह तो एक परचेंट है अगर हमें इस चीज को समझना उसके बाद आगे के जो कुश्यन आएंगे उन में हम थोड़ा सा इस ट्वीट चलेंगे ठीक बटा वेरी गुट 8310 बार में चाली अरुन माहर हमारे साथ विवेक कुमार निकली आदव देविस विवेक सुबास हमारे साथ जोड़ गया बहुत बहुत जब अलग-अलग एक वेल्यू को टोटल धन को अलग-अलग रेश्यो में अलग-अलग मारते हैं और उनको अलग-अलग-अलग लाव हानी पर मारते हैं तो कभी-कभी हमसे कुल लाव हानी का प्रस्तत पूचा जाता है कभी-कभी लाव देकर टोटल वेल्यू पूची जा तो आंसर आजा हमारा त्यारे सो दस राम राम बेटा चलो बच्छो नेक्स इसका आंसर बताओ आप बेटा मुझे आप सभी से आंसर जल्दी आंसर बताओ पहला कुछन आपके पास 10 सेकंड है कुछन को सौल्व करने के लिए वह जल्दी से फास्ट वह इस ब्यूटिवल कु जिन बच्छों ने बेटा सेसन को लाइक नहीं किया सेसन को लाइक करो जल्दी से सेर करो चलो देखो बटा समझो इसको कोई फल व्यापारी कुछ केले खरीता है उसमें से एक वटे पांच भाग केले सट जाते है इसलिए इसने इनाय फेंक दिया उसने अपने पास के केलो तो मैंसे दो वटे 5 भाग को 15% लाब पर बेचा उसके सेस केलों को 10% लाब पर बेचा तो इसका समक्र लाव या हानी परस्ट क्या होगा मैंने अभी आप से कहा था किस में कभी-कभी आपसे कुल लाव राव राव हानी का परस्ट पूछ लेता है कभी-कभी टोटल लाव कर लिए को समझते हैं कोई फल भी आपारी कुछ के लिए खरीटता है उसमें ऐसे एक वट्टे-पांच भाग के लिए सड़ जाते हैं तो अगर अगर आपको बताया था चार रिजल्ट होते हैं मैंने आपको बताया था कि अगर कर दूब गया तो इसका मतला हंड्रेट पर्षेंट लॉस हो गया एक वट्टे-पांच उसने केले सड़ गए तो लॉसमें चले गए वह इसलिए इसे इन्हों ने फैंक दिया उस ने अपने पास के लों में से दो वट्टे-पांच वाग को 15 पर पर बेज दिया तो दो वट् को 10% profit पर विज दिया तो उसका समग्र लावया हानी का परस्त बताईए यह आप से पूछा है total profit और loss percent बताईए कितना होगा तो देख वटे 5 और 2 वटे 5 तो मैंने क्या कहा आप से कि हमें ऐसी value पहले परस्त बताईए कितना है तो यहांपर hundred percent लॉस तो माइनस का 100% loss के लिए माइनस लगाना है यहाँ पर 15% लाप प्लस 15% और यहाँ पर 10% लाप प्लस 10% बस सीधा गुणा कर दीजे तो एक पर 100% लॉस तो माइनस का 100% आ जाएगा दो पर 15% लाप तो पंदर दूनी 30% का प्रोफिट हो जाएगा और 10 पर 2% 20% प्रोफि करेंगे यहां पर बहुत सारे बच्चों की डाउट होदा है सब 5 से डिवाइड क्यों करेंगे दोटा इन दोनों का गुणा करने परी तो यह आया है तो अगर बाइचंस मान के चलो मैं आपको यह दे दूं और यह दे दूं तो आप यह कैसे निकालोगे इससे भाग दे की त दस का मतलब 10 प्रतिस्ता धानी माइनस का साइन हानी को बताएगा प्लस का साइन लाइब को बताएगा तो आंसर आजागा 10% लॉस तो यहां पर आपको दो बटे 5 भाग सेस का तो नहीं का अपने पास के केलों में से अरे यार वेटा इस चीज का थोड़ा सा ध्यार लगना यहां पर मेने क्या है एक वटे 5 सीजगा निखाल दी आचा अपने पास के केलों में से अबतलब सेस का 2 वटे 5 निकालना है एक मिनट व्यारे वच्चो यह स्टेक हो गया इसमें इसने सेस का कहा है कुल का नहीं का है ना तो देखो एक चीज और समझना यहां से जैसे यहां पर देखो कुश्यन को पढ़के यह बास समझ में आएगी आपको जैसे एक के लिए व्यापारी ने उनमें से एक वटे पांच भाग सड़े निकले वन वाई फाइव ठीक ह इसमझना यहां से अगर आपको रिमेनिंग का निकालना यह जिसे पांच में छला जागे तो कितना बचेल चार चारका दूबटे पांच निकलनः आपको यह का कुनपांच का और और जैसे नीचे पांच आएगा तो पांच का गुणा और कर दो 5 का गुणा और कर दो यहां से पांच आठ जाएगा इसका मतलब टोटल भाग हो जाएगी 25 25 मैं से 5 रेश्यो यह हो जाएगा चार दूनी 8 ही हो जाएगा आठ और 5 कितना होगे बटा 13 तो बागी बचेगा आपका 12 बागी कितना बचेगा 12 अब बस देख लिजिये इसको 100% loss तो minus का 100% loss इसको 15% लाब पर प्लस 15% और इसको 10% लाब पर प्लस 10% तो यहाँ पर तो आपको बैटा 500% का loss हो जाएगा यहाँ पर 120% लाब हो जाएगा यहाँ पर आपको 120% लाब हो जाएगा तो टोटल 240% हो जाएगा और यह 500 हो जाएगा 500 में से 240 को गटाहेंगे तो मैनस का 260% और डिवाइड वाइड वाई 5 5 से भाग देंगे तो मैनस का 260 आजाएगा 5 रेशियो आपका यह हो गया बाकी 20 का 4 बटे 5 करेंगे तो बीस का चार वटे पांच करेंगे तो आपका जाएगा आट रॉप पांच ते रहे हो गया बागी बचे का बार है तो इसने इसको टोटल खराब हो गया एक बाग बिल्कुल सड़ गया तो खराब हो गया मैनस अंडेट पर्षेंट लॉस हो जाएगा यहां पर आठ जो है इन पर इसने दोबटे 5 15 पर पर बेचा है और सेइस प्वेलों को जो बचर नहीं इनको 10 के लाग पर बेचा है तो समग्र लहानी या लाव प्रसंट पूछा आपसे तो यहां पे 500 परषेंट का लॉस हो जाएगा यहां पर 15 एक सो भीश लाव और यहां पर 12 जो नाव यहां पर यह बात समझने वाली है इसको ध्यान से समझना विटा एक वटे पाक भाक सड़े निकल जाते हैं उनको फेंकने के बाद उसके पास जो केलिबश् क्यांकि ımızı करते हैं तो जाते हैं यहां 5 यहां पांट पाइए फोपांट तर में से घटाएंगे 20 यहां पे 100 पर्शेंट लॉस का लॉस होजाएक टोटल ट्राजेक्शन होल टाजेक्शन चलो बच्छे इस कुछिन को देखें नेक्स्ट बदा के सही बच्छी का अंसर गहाओ को कि आपको बहुत सब्सक्राइब बताव सब्सक्राइब एक विक्रिताने अठारे सों में कुछ खिलोने खरीदें उसने इन मैंसे सब्सक्राइब लना को सब्सक्राइब लिए कि इस लोने कितने परस्ति अपर वेचने चाहिए हुआ सब्सक्राइब लें गरी सब्सक्राइब लिर्फ सों में कंडे तो culprit कितना हो जायागा दो वटे पाँच दो वटे 5 किलोनों को इसने कितने पर्चेंट हानी पर जाए 15 पर जो अ कि रती स्व herumket और 10 पर्चेंट का पूच यह चेक करलो कि यह सेस का तो नहीं कहा तो इसने को कितने पर सेंट पर बेचना चाहिए यह पूछा है तो 40 पर सेंट दो बटे तीन तो देखो यह ध्यान रगना मैंने देखा पांच दो चला जाएगा तो कितना वचेगा तीन का एक वटे तीन बिल्कुल परफेक्ट आ रहा है अगर परफेक्ट नहीं आए तो इनका मल्टीपल मानलो पांच तीन पंदर है परफेक्ट आ जाए तो केवल पांच मानलो तो मानलो टोटल जो खिलोने वो पांच रेश्यों है पांच का दो वटे पांच निकालेंगे तो दो आ जाएगा फांच का दो आ जाएगा फिर कितने पहले तो आपको ratio बनाना है कि खिलोने किस अनपात में बटे हैं सबसे पहला काम यह है तो 40% खिलोने 15% हानी पर विकें 40% का मतलब 2 वटे 5 और सेज का 33 से एक बटे 3% 33 से एक बटे 3% कितना होता है एक बटे 3 20% लाब पर विकें हैं तो मैंने लेट का लिया तो टोटल 5 5 मैं से दो चलेगे तो कितने बच्चे बटा इमसके अलावा है सबसरे इसका हमें बताना है टोटल लाब दिया अब बस देख लो कितने पर संपड लॉस दिया है नोट करते जाओं तो 40% को को 15% दhani पर बेचहन तो माइनेस का 15% धानी का मतलब माम का मतलब plus और इसका कितने परशंच पर बेचहन थांस कि तो तो तोटल फडूता थे लिए हमारा होनास हदी दस पांच 50% माइनस पंद्रेदूनी 30 परशंच or सर टोटल पर कितना आ रहा हूं मैंस को तो यहां कल जाएगा मैनस मैने स्क्लास हो स्क्राइब अम बेटा निटेशपार हैब बेटा रखर वी है कि तोटल पांच पर निकाल लेंगी हमेँ बेटा फाइव है ना सभी बच्चे आंसर करो आप लोग आंसर नहीं कर रहे हो पॉपी पॉपी पेन निकाल के बैठा करो जैसी क्लास शुरू होती है पांच वजे तुरंत आजा करो कोफी मेल लेके रेडी रा करो कुश्यनों को सॉल्व करो अब एक ही टैप के तीन कुश्य करने ठीक है तभी मैं आगे बढ़ूँगा चलो कि पर एक आँसर बता बटा अगया अगया करो जो बच्चों ने अभी तक सेशन लाइक किया सेशन को लाइक और जो बच्चे यूट्यूब पर पहली बारा है चैनल को सब्सक्राइब करो जल्दी से लगाता सेशन को सेयर क बच्चे हैं उन सब को बताया करो क्लासिस के बारे में देखिए कुश्य नंबर नेक्ट बेड़ा दो संख्या है ए और बी के क्रेमुल्यों का अनपाद पांच है इन वस्तों को बेचते समय दुकानदार को वस्तु एपर 10% और वस्तु भी पर 20% लाब होता है और उनके विक यहां पर आपको लेट कर लेना या तो यह आपको देखो अगर मैं 4 का 10% निकालूंगा तो मुझे क्लियर दिख रहा है पॉइंट में आएगा इस से अच्छा है मैं इसको 4050 करनों तो कोई फरक पड़ेगा आपका होगी सर्व नहीं पड़ेगा क्योंकि रेश्यों में किसी भी नंबर से कुणा कर सकते अब वह कह रहा है वस्तु यह को 10% लाब पर वीचा गया है त तो अगर 40पर 10% लाब निकालेंगे तो 4पोनेगा तो SP कितना वनेगा चौ़वालस से तो 20 पर वीचा है तो इस पर बीच पर्सेन लाब निकालेंगे तो कितनी का बनेगा धस ऐस Kा कितना है दस रेश्यो का मान कितना है आपका 303 यह देख लिए यह देख लिए और बी दोनों के क्रेम उल्यों का अनपात आपको दिया था हम किसी भी रेश्यो में क्षिंए हैं अपनी सुविधा के लिए खिसी नंबर से गुणा कर सकते हैं किसी बी नंबर से भाग कर सकते हैं बहुत बढ़िया औशर है अपने अनसर रहे हो आप लोग जल्दी-विश्य दी आंसर कर दो सारव अभी प्रत्य वस्तू रुपे पचास की धर से खरीदे उसने पैंटीस वस्तू है प्रत्य वस्तू की दर से खरीदी तो कोई बात नहीं कितने से भी खरीदी हो जब कभी भी हमसे प्रस्त में आंसर पूछा जाएगा तो इस कॉंस्टेंट वेल्यू का कुश्चन के सॉलिशन पर कोई फरवाब नहीं पड़ेगा ना चालिस वस्तू का ना इसका पचास का तो एक सो चालीस परस्ट का लाव हो जाएगा इनको 10 पर्षेंट हानी पर बीचा गया तो यहां से 10 परस्ट हानी हो जैगी ओवर लुखी तो एक सो चालीस पर्षेंट का प्रोफित हो जाएगा टो टोल आठ हिस्तों पर तो डिवाइड वाई आठ अठ से कैंसल आउट तो हमारे कुश्यन का अंसर हो जाएगा 16.25 पर्षेंट प्रॉफिट 16.25 पर्षेंट प्रॉफिट इस दा करेक्ट आंसर तो यह बात नहीं पेड़ा अच्छे से आगा डॉट परी लगातार पढ़ते रहो कि बहुत करेक्ट आंसर मैं जब सॉल कर देता हूं तभी आंसर क्यो रादे रादे चलो वही नेक्स्ट पर आजाओ बता इस तुश्यन का अंसर क्या है बता यह जल्दी जल्दी आंसर बताओ जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ने किया चैनल को सब्सक्राइब करो जा श्याद स्टुएट ने को सेर कर वोटा क्लास की बार आएंगे वही कुश्यन्स आएंगे पेपर में आपके उसके अलग कुछ भी नहीं आएगा उसने कहा है कि यदे दोनों बस्तुओं के कुल क्रेमूल का 30 ग्याद कीजिए बस इतना सा बढ़ा दिया है बाकी कुश्यन वही है तो क्रेमूल्यों का अनपाथ एई और बी का 4 अनपाथ 5 हम इसको सब्सक्राइब कर लेते हैं और कुछ भी कर सकते हैं ऐसा जरूरी नहीं ह हम 10 का गुणा करें हमें कैसे पता लग रहा है 10 का कर रहा है क्योंकि मैंने देखा 20% है और 10% होता है तो दसका मल्टीपल मानेंगे तो पर्फेक्ट वेल्यू निकल किया जागी इसने 10% के प्रॉफिट पर बेच रहा है तो 40 पर दस पर चार का हो जाएगा तो स्पी हो जैसे 10% निकालना तो पीछे से एक लगा दो चार हो गया और तो दस परचेंट निकाल के दुगना कर दो तो दस परचेंट पांच हो गया तो दुगना करेंगे तो दस क्यों जाएगा साट दोनों का अंतर दिया है सोला और सोला रेशियो का मान आपको बराबर दिया है 480 एक रेशियो का मान निकालेंगे तो 1648 तीस हो जाएगा अब उस निकाला है दोनों के क्ल क्रेमुले पर दोनों के क्ल क्रेमुले का 30% क्या होगा तो पहले तो दोनों का क्ल क्रेमुले निकाल लो तो दोनों का क्ल क्रेमुले 90 रेशियो है एक रेशियो का मान 30 है तो क्ल क्रे 810 आपका दी ओप्षन पर है दी ओप्षन इस था करेक्ट आंसर 810 810 इस था करेक्ट आंसर वेरी गोड अब की बार तब भी थोड़ा सा जोस दिखाया आप लोग ने ऐसे जोस में पढ़ा करो ऐसे बैट जाते हैं विल्कुल सुस्तों से एक दम क्क्रमेंट में थोड़ा जोस दिखना चाहिए हाँ बहुत ज़ल्दी आना चाहिए अंसर चलो बताओ इस कुश्यन का अंसर बताओ कि अब अब चाहँ पर फास्ट अंसर बताओ फास्ट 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 एस 50 लगा दो आज रिकॉर्ड बना दो आप भी तो देखो एने 38 क्लो चावल 14.5 के बाव से 45 क्लो चावल 42 के बाव से और 55 क्लो चावल 48 के बाव से खरीदा उन्होंने मिस्रन को 65 रुपे 5 क्लो से बेचा तो उसका लावे हानी पस्त बताईए तो देखो 38 क्लो चावल खरीदा 14.5 के बाव से 45 क्लो चावल खरीदा 62 के बाव से और 55 क्लो चावल खरीदा 48 के बाव से और मैंने देखा इन में कुछ भी कॉमन मी नहीं है देखो 55 है 45 है ये 45 है और ये आपका 38 क्लो है सारी मात्राइं अलग-अलग है तो पहले तो आपको CP निकालना पड़ेगा, और CP क्या होता है, CP होता है, हमारी JFSET टोटल कॉस्ट कितना आया, हमारा वो CP होता है, तो पहले तो आप CP निकालो, तो CP कितना आएगा, तो आपने 38.5 खरीदा 38 kg, और वो खरीदा आपने 54.5 के बार से, आपने खरीदा उसे 4.5 के भाव से तो multiply करेंगे तो CP आ जाएगा तो 4.5 को हम लिख सकते हैं 109 बटे 2 कितना लिख सकते हैं 109 बटे 2 2 से कड़ जाएगा आपका 19 वार ठीक है 19 नो कितना हो जाएगा 171 तो 171 तो 171 आ जाएगा तो 45 किलोज चावल और multiply 62 के rate से खरीदा तो यहाँ पर कितना करचा आया तो यहाँ पर देखो 5 का इसमें गुणा करेंगे पहले 5 दूनी 10 जीरो एक 310 हो जाएगा 310 multiply 9 कर दीजिए 0, 9, 9, 27, 290 का करचा यहाँ आया ठीक है 62 रुपे प्लाइज किलोज से 55 तो 48 के rate से इसने खरीदा है और 48 के rate से इसने पच्पन कलो खरीदा है 55 55 का multiply करेंगे तो याँ तो चाओ सीधा सीधा ऐसे कर दिया करो देखो मैंने जो वैदिक मैस वाली ट्रिक बताई थी वो भी apply कर सकते हो 5 दूनी 10, 0, 1 और 6, 4, 24 और 10 cross multiply करेंगे 64, 24, 50, 10, 34 और 1, 35 तो इसमें पीछे 5 आएगा multiple है गलत हुआ है क्या 5 दूनी 10, 0, 1 35, 30, और 1, 31 2 के दल लेंगे 90 गुणा 31, तो 0, 9, 90 है सकता है सही है exactly right है भाई 8 और 38 और 1, 49 आएगा सही है तो यहाँ पर देखो बटा 55 है तो 5 गुणा यह करेंगे तो 8, 5, 40, 0, 4 5, 4, 20, 4, 24, 24 और 2, 40 multiply 11 कर दो यहाँ जगा आपका 0, 4, 4, 4, 2, 6 और 26, 24 इतना आपका टोटल खर्चा हुआ और इतनी में समन कितना आ गया तो इन सब को जोड़ दो यहाँ पर 38 है यहाँ पर 55 और 45 है तो पहले टोटल निकाल लिए तो टोटल इसको सम कर लिजिए तो 1 आ जाएगा 4, 9, 13, 7, 20, 0, 2 आ जाएगा 8, 7, 15, 15, 15, 1 आ जाएगा 6 और 1, 7, 5, 401 का खर्चा हो गया और पर 701 में समान कितना आ गया तो 38, 45, 55, 55 हो गया 100, 100, 130, 138 kg यह आपका टोटल सीपी बना है यह आपका टोटल कॉस्ट बना है यह आपका क्या बना है बिटा टोटल सीपी और एसपी कितना है 65 रुपे प्रतिक लोग आपका एसपी है तो 65 रुपे प्रतिक लोग का एसपी है आपका CP आ जाएगा पिछे 301 का और आपका SP कितना आ जाएगा बटा 138 multiply 65 तो 13,65 तो 5 का गुणा कर लिजिए इसमें 138 multiply 65 तो 8,44,04 और 13,65,65,69 तो यह हो जाएगा और multiply कर दीजिए 13 तो 0 आ जाएगा ते रहे नो 177 11 के रही हो जाएगा और 13,78 और 11 करेंगे तो loss वाले तो option वैसी खतम हो जाएगे आपके यह दो option तो आपको वैसी कहतम होए प्रॉफिट हो रहा है यह देखिए तो profit इसमें से इसको घटाएंगी प्रोफिट आ जाएगा तो प्रोफिट कितना आ रहा है विटा इसमें से घटाओ दसमें से एक जाएगा तो आपका 9 और यहां पर बचेगा आपका 6 यह एक कहानी खराब कर रहा है कि वलत ऐसा करो इसको एक कम कर लें क्या पिछेटर सो कर लो डवल जीरो से डवल जीरो कर जाएगा इन से ऊपर कैंसल आउट हो सकता है नहीं हो सकता तो भागी देना पड़ेगा तो वन फोर सेख्स नाइन और यह था आपका डवल जीरो और पाड़ेगा निया आपका 14690 में सीधा सीधा देना पड़ेगा यह कितना है आपका 14000 तो 20 के आसफास जाएगा आपका 20 इसके आसपास मतलब आंतर आजाएगा 19.6 परसेंट 19.6 आप देखो 20 के आसपास जा रहा है इस यह आप भाग दोगे तो 15 के आसपास पंदर हजार के आसपास जाएगा अगर अगर हम 20 में गुणा करेंगो यह 1466 आपका यह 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 आपका वन जीरो डबल जीरो तो यह इतना है एक लाग चालीस जार नौ सो एक चालीस नौ सो है तो यह 75 करोगे तो एक लाग वचास जार आएगा तो यह आपका 20 हो अगर यह एक पचास होता तो 20 हो जाता लेकिन उससे थोड़ा कम रहेगा तो अंतर हो जाएगा उन्हीं इस पॉइंट चैनलना पड़ेगा उसके बाद यहां पर हमने देखा इसमें भी cancel out नहीं हो जिससे data चोटा हो जाए है अगर हम ऐसा कर सकते थे और अगर हमें यह calculation ज्यादा ना बढ आनी होः तो इतना जरूर कर सकते थे इतना कर सकते थे लेकिन calculation तो बढ़ती है अगर कुश्यन में अगर क्यल्कुलेटिव दिया है तो करनी पड़ेगी बस उसको तेज करनी का रास्ता निकालना पड़ेगा देख एक सो अर्थी से इसको आप डिवाइड दे कर सकते थे तो एक सो अर्थी से पिचेटर सो एक को डिवाइड कर दो आप इसके थोड़ा सा क्यल्कुलेशन कम हो सकता है तो यहां पर कितना आ रहा था पिचेटर सो एक सेवन फाइव बन जीरो सेवन फाइव जीरो वन डिवाइड वाइड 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 दे दीजिए तो एक सो अर्थी से पहले सास्तो बचास को भाग देना पड़ेगा तो 5, 8, 4, 0, 4 और तेरह, 6, 8, 3, 5, 65 तो 5 से दे रहे और 65 और 4 कितना हो जाएगा बटा 99 फिर कितना बचेगा 0 और 15 में से 9 जाएगा च्छे 60 बचेगा ठीक है तो 4, 8, 32, 3, 4, 42 और 3, कितना हो जाएगा 55 फिर कितना बचेगा 11 में से 2 जाएगा तो 9 बचेगा और 9 में से 5 जाएगा तो 4 बचेगा फिर आपका बचेगा 49 तो 49 में फिर point लगेगा और यहां पर हमें लेना पड़ेगा 0 जादा नजदीक नहीं आएगा जैसे यहां से देखो के तो कितने का प्रोफिट हुगा चे और पांच ग्यार एगा और चाहँ पर मुल्टीप्लाइब सब्सक्राइब करना जो है उसमें तो बढ़ेगे नमस्कार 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 नेक्स विश्चन देखिए सब्सक्राइब इस विश्चन का अंसर क्या है अंजना बर्जेश दीपक घंडारी पीति यादा बर्जेश यादा सब्सक्राइब इस विश्चन होता है थोड़ी सी कैल्कुलेशन उसमें आपको करनी ही पड़ेगी विटा रास्ता हो सौट इस विश्चन का अंसर क्या होगा नमस्कार बिटा दीपक बर्जेश सिवा अंजना बहुत बड़ी आरतेक इस विश्चन को लाइक करो सुजाता ने अपने सामान का 75% भाग 24% लाव पर और से सामान 40% हानी पर विश दिया तो पूरे लिंदेन में उसका लावानी परसाथ बता बहुत आसान कुश्चन है सामान का 75% भाग तो 75% कितना होता है बटा तीन वते चार तो तो टोल मान लिजिए चार तो चार में से तीन बागी कितना वचा एक तो 75% भाग इसने बीच दिया 24% के लाव पर और 40% हानी पर विच दिया सीस सामान को यहां पर वैचाशने सामान को 30 परसंट की अधर करेंग तो बातिस पर्संट का जैगा और और कितनी भागों में चार भागों में तो डिवाइड वाई चार से कट जाएगा आठ वार तो आठ परस्ट लाव आपके कुश्चन का अंसर हो जाएगा परस्ट लाव और चार परस्ट लाव और चार परस्ट लाव और अभी आंसर नहीं आ रहे थे आप लोगों के हैं चलो इस कुश्चन का अंसर बताओ जल्दी से बता जल्दी आंसर बता बता जल्दी फास्ट आंसर बताओ इस पीड में अंसर बता चलो जल्दी ली एक विक्यता ने 24 में 40 दर्जन फल करीदे इनमें से 30 फल चड़ गए और उन्हें फेंग दिया गया तो सेस्ट फलों को परतिदर्जन किस दर पर वीचा जाए ताकि 25 प इस एक विक्यता ने 24 रुपे में 40 दर्जन फल खरीदे इस तो 40 दर्जन 24 रुपे में खरीदे समझना जरा ध्यान से 24 रुपे का खरचा किया और 40 दर्जन में और मल्टिपलाए बार रहे तो 1248 मतलब 400 फल 400 में थे 30 खराब हो गए तो चलो 30 खराब हो गए यह तो बचे ही आपके पास तो बचे कितने 450 आपके पास कितने बचे भाई 450 बीचने के लिए बचे 30 खराब हो गए और उन्हें फेंक दिया गया सेस फलों को प्रतिदर्जन किस दर पर वीचा जाए ताकि 25 परचेंट का लाव हो तो 25 परचेंट लाव कब हो सकता है इसको भाई चाहे इस परचेंट 25 मतफिक सब्सक्राइब और सब्सक्राइब करेंगे टो पांच वते चारन पनचम्स का मतलबं होसकता है अगर इसे सवी distrable ओ को वेच कर तीन हजार रुपे मिलें. और फल कितने हैं? 450 तो तीन हजार रुपे मिलने चाहिए इसको और फल हैं 450 तो एक फल कितने का भी एकना चाहिए? तो जीरो से जीरो कट जाएगा पंदध्य दूनी 30 और 15 तिया 45 तो एक फल की कीमत होनी चाहिए प्रतिदर्जन बताओ प्रतिदर्जन तो गुणा बारा करेंगे तो तीन चार बारा इसका मतलब असी रुपे प्रतिदर्जन के भाव से इसको बेचना पड़ेगा और संडी ता करेक्ट आंसर अब इसको इस तरह का अगर कोई भी कुश्यन आये तो पहले आपको बेटा क्वाइंटिटी देखनी और प्रैस देखना है उसने चौविस सो रुपे में खरीदे हैं चार्ज दर्जन एक दर्जन मतलब बारा बारा का मल्टीप्ला किया है टोटल फॉपल चार सो सी में से थी स्क्राब हो गए इसके बाकी कितने बच्छे चार सो पचाह सकते हूग और हमारे पास बचे इनको सेल कर सकते हैं और हमैं चाहिए कितना परसेंट प्रॉफिट 25 किस आपको जना जाएगा तीन पर्षेंट की विक्री होगी 450 फ्लों की एक फल कितने का भी किलेगा कि चलिए टेस्टिशन का अंसर कर लेंग्विज को तुरंती है तुरंत पकड़ लेते थोड़ा साथ सब्द निकला है तो सिवा सर्म आप समझ गया है बहुत जल्दी पकड़ लेते हूँ कि राम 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 चलो बताओ इस कुछन का अंसर क्या होगा विटा कि किसी व्यक्ति ने दो वस्तों है खरीदी जिन मैंसे प्रतेक की कीमत 2650 है उन मैंसे एक को 10% लाव पर वेचा दूसरी को 5% लाव पर वेच दिया तो उसने कुल कितने परसंद लाम कमाया जब आंसर आप से परसेंट में पूछाओ तो यह दो वस्तों है 2650 है आपके लिए व झाल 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 कि अग्याइट नहीं गई नो वीडियो सर विटा आ जाएगी चिंता मत करो लाइट आ रही थी लाइट तो आ रही है बस केमरे की बैटरी वीक हो गई है ना कोई बात नहीं बस आपका 10 सेकंड का डिस्टब हुआ होगा चलो जल्दी से अगर वोईस किलियर आ रही है और पिक्चर आ रही तो जल्दी से थमसब्स का साइन कर दो सभी अच्छे चलो ज बहुत जवर्जस्त और जानदार कुईशन है देखने में लगेगा थोड़ा बड़ा लेकिन सॉलीशन है इसका बहुत छोटा देखो समझो एक व्यक्ति ने दो वस्तों है खरीदी 2650 के रेट से उनमें से एक को 10% लाब पर दूसरी को 5% आनी पर बेज दिया तो कुल उसने एक वस्तों करेममुलophone बराबर, एक वस्तों का नपात हो गया दौनों वस्तों का करेममुलेों बराबर बराबर है तो पहली को दस पर से लाबपर बेचा गया, 5% तो यहां से तो मारा लाव हो जाएगा 7.5 पॉस्ट ऑफसंसी इस दा करेक्ट आंसर आउप इस कुश्षन की तरफ चलो इस कुश्षन का आंसर बता जल्ली से यह भी इसी तरह का कुश्षन है सेम टू सेम कोई अंतर नहीं है आसानी से सेम आएगा इसमें केवल देखो यहां पर 3050 कर दिय है इसने एक को अपर हाँ थोड़ा सथ चेंज है यहां पर 10% हानी है वहां 20% लाव है तो सेम ही कुश्षन है यह 3050 आपके किसी यूज में नहीं है और यह किसी यूज में नहीं है केवल सीधा वन रेशियो वन और टोटल टू इसको 10% हानी पर वेचा है मैनस का 10% और दूस दिवाइड वाई टू दो से भाग देंगे तो कितना पर्शन लाव हो जाएगा बच्चो पांच पसत लाव पांच पसत लाव कौन से ऑप्सन पर है सी ऑप्सन पर सी ऑप्सन इस दा करेक्ट अंसर अशर ऑप डिस कुश्षन वेरी गूड वेरी गूड वेरी गूड जब चलो बच्चो इस पूश्षन का अंसर बताओ यह इसी तरह का कुश्षन है उसने दो वस्तों खरीदी है और दो वस्तों एक तालिस सो अड़ तालिस इस में खरीदी है एक वस्तु को पन्द्र पसत हानी पर बेचा दूसरी को कितने पर्शन लाव हानी पर वेचे ताकि उस मतलब जीरो परसेंट बनना चाहिए यहां पर पंद्र पर्शन लॉस्त है तो माइनस फिप्टीन परसेंट टोटल में से इसको घटा दो तो यहां कहा जाएगा इसको घटाएंगे तो प्लस का पंद्र पर्शन मतलब एक को अगर पंद्र पर्शन हानी पर वीचा है तो दूसरी को पंद्र पर वीचा होगा तभी ऐसा होगा जब नो प्रॉफिट और नो लॉस की कंडिशन होगी तो 15 पर्शन वेरी गोड वेरी गोड वेरी गोड वेरी गोड शलो बचो नेक्स कुशन इसका अंसर बताओं किसी वेक्ती ने तीन वस्तु है खरी दी जिन मैं से प्रतिक की कीमत रुपे तीन अजार थी उसने एक वस्तु को उन्हों ने उन वस्तु को करमसा 10% 5% और 15% हानी पर वेज दिया तो उसके द्वारा अर्जित को लाभ हानी का प्रतिशत बताईए बहुत बढ़िया जबर पुशन बताव वेटा अंसर क्या होगा इसका बहुत अच्छे दीप बनारी वेरी गोड तो तीन वस्तु है यह तीन अजार आपके लिए वेस्ट है इसका कोई उसनी करना आपको तीनों बस्तु का रेशियो बना लो वस्त वन रेशियो वन रेशियो वन और टोटल आ तो यहां से 10% लाव यहां से 15% आ नहीं यहां पर 5% लाव तो 15% प्रॉफिट 15% लॉस तो ओवरॉल 0% रिजल्ट हो जाएगा डिवाइड वाई तीन करोगे तो भी 0% रहेगा इसका मतलब नो प्रॉफिट नो लॉस आंसर हो जाएगा डी ऑप्सन हजागा डी नो प्रॉफ बस्तों को क्रमसा 15% लाव 12% लाव 15% लाव तो उसन के द्वारा अरजित को लाव रहनी का प्सर प्रॉफिट बताओ जल्दी से बिटा सभी प्यारे प्यारे बच्चे जल्दी से अंसर बताईए वेरी गॉड नो प्रॉफिट नो लॉस बरजी स्यादा प्राने कुश्यन क बताओ एक व्यक्ति ने 6000 रुपे प्रतेग में थीन वस्तों को क्रमसा 15% लाव 12% लाव 15% लाव तो उसके द्वारा अर्जित को लाव रहनी बताओ तो यह श्याजार तो आपके लिए वेस्ट है इससे तो आपको को कोई मतलब है नहीं पस रेश्यो बना लो तीन वस्तों क बताओ नहीं पस लाव तो यहां से 15% लाव होगा दूसरी को 12% लाव पर बेंचाह यहां से 12% लाव होगा और तीश्यों को 15% लाव यहां पर खतम हो जाएगा और वारे गर तीन करेंगे तो चार पर सत्लाव तो आपके वुष्यन का आंसर हो जाएगा 4% प्र्षैन लो बच्छो नेक्स्ट इसको बताओ ये भी बहुत बढ़िया कुश्चन है जल्ली बताओ जल्ली अंसर बताओ सभी बच्छें वेरी गोड 4% प्रिती आदव ललित कुमार वेरी गोड रितिक राजेस वाव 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 वेरी गुट वेटा कल से सुरू हो रहा है 25 ता अगर वस्तों के क्रेम अलग अलग हो गए तो इनका रेश्यो बना लो पहली वस्तों दोसरी तीन सौ में तो इनके क्रेम उल्यों का नपात आ जाएगा दो अनपात तीन और टोटल हो जाएगा 5 अब देख लो किसको कितने पर्षेंट प्रॉफिट लॉस पर वेचा गया है तो उन्होंने क्रेम तब 5 पर्षेंट और 10 पर्षेंट के लाव पर वेच दिया तो पहली वस्तों को 5 पर्षेंट के लाव पर वेचा तो प्लस 5 पर्षेंट दूसरी को 10 पर्षेंट के लाव पर वेचा प्लस 10 पर्षेंट यहां से 5 दूनी 10 पर्षेंट लाव हो जाएगा यहां से 10-38% लाव हो जाएगा, overall 10-40% लाव हो जाएगा, और divide by 5, तो 5 से भाग देंगे तो हमारा answer आजाएगा 8% लाव, हमारे question का answer हो जाएगा 8% लाव, option D is the correct answer of this question, 8% profit, 8% profit, very good, very good, बटा, very good, नील, कमल, very good, very good, पहरे बच्चों बढ़ जी स्यादा बहुत बढ़िया, कल बच्चों इस question का answer बताओ, एक व्यक्ति ने किसी कीमत पर 40 वस्तों खरीदी, कुछ वस्तों को 30% किलाव पर, 27 वस्तों को क्रेम मुले के बरावर मुले पर बेज दिया, 30 वस्तों को 18% किलाव पर तो कुल लाव हानी का प्रतिसत क्या है, कि परसन बोट 40 आल सिकर्ट एट इसाइड विन प्राइस, व्यक्ति सम आर्टिकल सैट प्राइस, इकक्वल तो दा कॉस्ट प्राइस, औफ 26 आर्टिकल्स, एड़ प्रॉफिट और थार्टिपर्सेंट, अब इस बस्तों को 30 वस्तो के लाव पर, पुछ वस्तों को 30 पर्शंट के लाव पर, ए परसन बोट 40 आर्टिकल्स at a certain cost price and sold some of the articles at a price equal to the cost price of 26 articles at a profit of 30%, the remaining articles झाल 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 कि अगया। क्या वाई तो दे नहीं पाते हो कमेंट सेक्षन की और मुणकिये देखेंगे तभी तो पता चलेगा आवाज नहीं आ रही है जब कुश्यन को समझाने में लग जाता हूं फिर पीछे नहीं देखता ना कमेंट में तभी देखता हूं जो कुश्यन से फ्री हो जाओ एक अब वो इस उसी टेम पर चली गई अब क्या करें इसमें बता हो अफ लाइन में तो बच्छे जो आवाज देते हैं अगर कोई घरवर होती है तो अब यहां तो आप चाहिए कितना भी चल लाते रहो जब तक कमेंट सेक्षन की तरब नहीं देखेंगे तब तक आपकी आवा इस कुशन को एक बार और समझा देता हूं मैं समझ लो तो यहां पर एक व्यक्ति ने किसी कीमत पर 40 वस्तों बेची तो उसने कुछ वस्तों को 30% के लाप पर वेचा और 26 वस्तों के क्रेमूल के बराबर मूली पर वेच दिया यह जो 30% लाप पर वेची है इसने कहा है कि य 21 वस्तों बना लिए एक वस्तों के क्रेमूल पर वेच यह वह बराबर होगा और मैंने मान लिया के एक सोरा जन समय यह जिक एक साय है तो वस्तों के contrast इनको 30% profit इनको 18% profit यहां से 30% लाव यहां से 18% total 48% लाव और डिवाइट वाइट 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 दो करेंगे तो कितना हो जाएगा 24% 24% कौन से option पर बिटा डी option पर ट्वेंट नीचे contact भी दिये हैं contact पर जो है message कर लिए WhatsApp contact दो दिये होंगे आप चानवे 272 288 209389 11802 उनमें से कोई भी जो है देख लिए जाके देख लो ठीक है चलो देखो पहला question एक व्यक्तिने साट पुस्तक हैं जिनका मूले 60 रुपे प्रत्य पुस्तक है खरी दी उन पुस्तक में से 50 पुस्तक हैं उसने है अगर इसने परसेंटेज में उनसे आंसर पूछा है तो जैसे यहां प्रत्सतला पूछा है तो साठ की कोई वैल्यू नहीं है तो साठ वस्तक हैं साठ में से 50 को इसने एक बार वीचा है बाकी बचेंगी 10 और टूटल हो जाएंगी साठ तो सबसे पहले आपको इनके क्रे क्रेमुले कानपात और आर्टिकलों की संख्या कानपात दोनों बराबर रहता है क्योंकि एक वस्तु का क्रेमुले बराबर है तो उसका कोई प्रभाब नहीं पड़ता वो चैंसल आउट हो जाता है यहां पर इसको कितने परसेंट लाब पर बेचा है तो 50 फुस्तकों को इ परसेंट का में बताना कितना होगा तो चार परसेंट हानी तो पांच चार वीस परसेंट का टूटल लॉस हो जाएगा पांच परसेंट लाब तो पांच से तीस परसेंट का टूटल परसेंट हो जाएगा अगर टूटल में से यहां का गटा देंगे तो यहां का आ जाएग और कि इस मैंने का 50 का कुंस्ट चाहिए तो 50 सेमें पर सेनल को लाइक करो स्बस्क्राइब होए ना जली आंसर बताओ बहुत अच्छे कुछन यह बहुत ज्यादा पूछ जाता है और यह बहुत ज्यादा पूछा जाता है अलागला ग्रॉपवों में आपको प्रॉफिट दिया होगा और टॉटल प्रॉफिट और अलागला ग्रॉप से कीश से एक में आप से पूछा होगा सम्में दिया होगा गाये हो कि किसी वस्तु को इसके विक्रमुले के 7 बारे भाग पर बेचने से इस आदमी को 16% की हानी होती है और यह दिवास इस वस्तु को इसके विक्रे मुल्य के 90% पर बेचे तो इसके कितना परशन लाव होगा तो वस्तु का विक्रे मुल्य के 7 बारे पर बेचा जाता है कि विक्रें मुल्य वाटी का मतलब वस्तू काा सब्सक्राइGS लेकं ये बेचरा रहा है safe से अलग हो A7 और फ्रेक्षार फ्रेक्षाण मों तो 5 निकालना है हम्को जो दिया होता है उससे भाग देते हैं जो निकालना उसका गुणा करतें हैं तो 21 की से भाग देंगे cp निकालना है तो 25 का गुणा करें तो चीप आज से करेंगे 3 वार तो cp आजाएगा 25 बटे 3 आप हमें नीचे से 3 को हटाना है तो 3 का गुणा कर दीजिए सब में ये रेश्यू ही तो है तो रेश्यू में हम किसी का भी गुणा कर सकते है तो CP आ रहा है 25 वटे 3 अगर आप रेक्शन में रखोगे तो calculate करने में समस्य आओगी तो से अच्छा है आप सीधा 3 का गुणा कर दो 3 का गुणा यहा यहां भी हो जाएगा 3 का यहां हो जाएगा तो CP हो जाएगा 25 अब हो कहा रहा है विक्रम मुले के 90% पर बेचने से लाब प्रस्तत क्या होगा तो विक्रम मुले कितना है आपका 36 36 के 90% मतलब 9 वटे 10 में बेचोगे तो कितने पर्शन लाब होगा तो 9 वटे 10 में बेचने की बात करा CP कितना है 25 तो आप CP और SP का रेशयो बना लो CPका रेशयो बना लो CP एशयो कितना है 25 रेशयो और SP कितना है 36 गुणा 9 वटे 10 फिर वही बात आ गई नहीं दस में से पांस से नहीं कटेगा आप चाहते तो दो से काट सकते थे लेकिन उससे कोई फायदा नहीं होगा तो दस को अटाएंगे तो दस का गुणा कर देंगे तो यहां 250 हो जाएगा 250 का सीपी हो जाएगा 964 साथ दूनी आठ और साथ दूनी 14 145 पांच तो पांच दूनी दस पांच नौ पैंतालिस 29.6 परसेंट पर है पहले अप्सेंट पर है यह आपके कुशन का एकदम साठीक आंसर रहेगा यह कुशन बहुत खुशे जाते हैं इसमें एक ही वस्तू के आपको दो सेलिंग प्रैस परनाम बेटा परनाम जल्दी आंसर करो गटा फिर से समझने एक बार थोड़ा अच्छा कुशन होगा तो उसको ध्यान से समझा करो तो यहां पर इस निकाए कि एक वस्तू को इसकी विक्रे मूले के साथ वटे बारे भाग पर बेचनी से किसी आदमी को तोले पश्त हानी ह हो तो अगर विक्रे मूले बारे है तो साथ में वीचे जा रहा है अगर फिक्स वाला है तो इसके बारे के साथवटे बारे पर मतलब साथ में वीचे जा रहे है और साथ में बेचने से 16 अधानी हो रही है तो 16% हानी मैं CP SP का रिश्यू आगया 21-25 SP आपका साथ है SP कीसा ऐसा नहीं होना चाहिए सेम होना चाहिए तो मैंने तीन का गुणा कर दिया तीन का यहां भी होगा और यहां 25 CP हो जाएगा तो CP आर्टीकल का 25 हो गया और जितने में बेचा है वह 21 हो गया और वास्तविक SP के 90 परसेंट पर बेचने की बात कर रहा है तो 36 का 95 परसेंट 980 हो जाएगा इतने में बेच रहा है और CP 25 था नीचे से 10 को अटाया तो 10 क्यों के देगो लाब परस्तव पूचा है तो रेशियो में कोई फरक नहीं परता कितने का भी गुणा करो तो मैंने 10 का गुणा कर दिया CPSP का रेशियो बन गया प्रॉफिट 74 का आया 250 पर मल्टिप्लाइस हो तो लाब का परसेंट आ जागा 29.6 परसेंट चलो बच्चे इस पिछेंट का अंसर बताओ चलो बच्चे बताओ क्या होगा इस पिछेंट का अंसर बहुत बड़ी है कुश्यन है जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब करो लाइक करो क्लास को जा स्यादे स्टुएंटों को बताओ कि यहां पर यूवी पिलिस के लिए फ्रियो पॉस्ट बैस चल रहा है तो जा स्यादा विस्टुदेंट आये क्लास को देखें प एक आदमी ने जमीन का एक टुकड़ा 48,000 में खरीदा उसने इसका दो पांच हिस्सा दस परशेंट हानी पर बीच दिया 42% का समग्र लाव अर्जित करने के लिए उसे CS भूमी को 37 लाव पर बेचना चाहिए यह भी बहुत अच्छा कुशन है तो जब हमें आंसर पर्शेंटेज में पूछा होता है तो यह 48,000 तो हमारे किसी काम का नहीं है उसने दो बटी पांच में हिस्सा 10% हानी पर बीच तो मत पांच मेंसे दो सेल हो गया बाकी कितना मोटब टिन अब कौन से इससी पर कितने परसेंट लाव तो फांच में से दोपर दस पररसेंट हानी है यहांऔ가 से 10% लॉस हो जाएगा और टोटल इसे कमाना है 42% कला लाव और तो तो इस हित्ष्त वाले बताना कितने पर बेच ना देखना है लाव को मिसां प्लस लगाके ये कुल है और ये इस वाले इस्ती का है अगर फुल मेंसे इस इस्ती का घटाएंगी तभी तो इस इसलो पर देगा आप तो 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 तीन से भागदेंगे अपास वालएदा होता है कि जो वीडियो है वो रिकॉडड़ रहता है आपके फॉन में तो जैसे क्लास खतम हो जो कुश्चन कम समझ में आया हो से एक बार दूबार और रिपीट कर लो तो जो पॉइंट्स होंगे वो किलियर हो जाएं ठीक है तो टेंसर मत लिया करो ओनलाइन में तो कोई टेंसर लेनी नहीं है यह जो वीडियो आपका है यह अनलिम्टेट आपका पड़ेगी मैंख पड़ने के अवश्यक्ता नहीं पड़ेगी हैंगो कि यहां पर आपको फ़ल्पल अछ्छे से पढ़ाने की कुशिस कर रहा है जी स्ब्सक्ति से आपको कितनी सारी रॉयक्टिस हो जाएं आप तुरण्ट करके आगे बढ़े जाओ कि स्पीड भी जरूरी होती है और स्पीड बनती है जास यहादा मौर प्रैक्टिस से स्पीड बनती है तो आधा भाग 20% लाब पर तो एक बटे दो भाग को बीचा जाता है 20% के लाब पर ठीक है देखो यह दिया है आपर देखना जरत यहां से आधा भाग 20% लाब पर यहां से लिए हमने और देखो एक बटे 4 भाग को बीचा है 16% के लाब पर तो एक बटे 4 भाग को बीचा गय और ये एक वंटे चार ये देखلا निने निने निनिने चार दोनों हिस्से टोटल पर ही निकाले जाईगे तो टोटल हिस्सा ऐसा लेड़ करो जिसके back takeaway यह को चार चार का आधा करेंगे 2, एक वेटे 4 करेंगे 1, इस बच्चों को अगर डाउट होता हूँ, तो समझना विटा, चार भाग हमने Total माना है, उसका आधा करेंगे, 1 वेटे 2, तो 2 हो जाएगा, एक वेटे 4 करेंगे, तो 2 और 1, 3, तो 6 कितना बचा, सेस कितना बचा तो सेस बचा आपका एक ratio तोटल हो जाएगा 4 अब देख लोग किस पर कितने percent लाव है तो आधे पर 20 percent लाव है तो plus 20 percent एक वटे 4 पर 16 percent लाव है plus 16 percent और सेस पर 24 percent लाव है उसने पूरी सामगिरी का क्रेमूले मुच्छा है फुल लाव दिया है तो सेस पर 24 percent ल लाव बना यहां से 16 percent लाव बना और यहां से 24 percent बना चौवीश और चालिश चालिश टोटल लाव बना 80 percent 80 percent डिवैडवाई 4 तो डिवैडवाई 4 करेंगे तो total profit 20 percent आ जाएगा और इस 20 percent की value आपको बराबर दिया कितनी के बराबर दिया आपको 90 के बराबर दिया तो अगर ह कि यह आजाएगा आपका total क्रेंगे चार्ट सो पचास उसने पूचा है सामगिरी का क्रेंगे आपका आपका आजाएगा 450 रुपे option A क्लास ले रहे हैं और वही concept चल रहा है तो आप answer क्यों नहीं करते हो फुड़ा सा copy लेके बैढ़ा करो जल्दी जल्ली answer किया करो फास्ट सॉल करने की जैसे पेपर भी आपको देखके घवरा जाया किससे आज पाला पड़ गया चलो बटाएगे देखो next question इसका अंसर बताओ पेपर को देखके आप मट डरा करो आपको देखके पेपर को डल लगना चाहिए किसी माल के दो समान भाग समान मुल्य देकर खरीदे गए और विकरम सब 25 परशेंट 20 परशेंट हानी पर बेचे गए तो लाब प्रसत के तना है किसी माल यहां से 25 परशेंट का लाब हो जाएगा और यहां convene की हानी हो जाएगी हैं तो ओवर on नचक्रावा देखें गितने इस्तों में, दो इस्तों मों hen divide by two, का अंवर और और बोग देखेंगे तो निव्हींट होना है 0.5 1 करेक्ट अंच्टा मरssen बने गने इस्तों में 202 फारचेंगे में अब स्वलिक्रों पास्ट आंसर बताई बटा सभी प्यारी प्यारी बच्छे जल्दी से आंसर बताऊ स्पीड में आंसर बताऊ कुश्चन को पहले पढ़ा करो आराम से कुश्चन को बढ़ना भी एक कला है वो आपको आनी चाहिए एक दुकानदार के पास समान मुली की 76 वस्तुएं हैं कितनी वस्तुएं हैं बाई 76 आर्टिकल से 20 वस्तुओं को उसने 15 परशेंट के लाब पर विचा 40 को 19 वस्त लाब पर विचा और 30 को 25 वस्त लाब पर विचा उसे टोटल को 19 वस्त लाब पर विचा गया रेशियो और बाकी टोटल कितनी वचीं भाई 4020 60 हो गया तो 60 के बाद आपकी 16 वचीं और टोटल आर्टिकल दिये 76 देखो जारा चार से कैंसल आउट हो रहा है सभी तो चार से पांच वार कट जाएगा चार से आपका दस वार कट जाएगा चार से आपका चार वार कट जाएगा टूटल हो जाएगा अब देख लिजिए किसको कितने पर्षेंट लाब हानी पर वीचा गया है तो चैतर वस्तों है 20 वस्तों को 15 पर्षेंट लाब पर तो यहां पर हुआ है 15 परसेंट प्रॉफिट चारीस वस्तों को 19 पर यहां पर हुआ है 19 पर्षेंट प्रॉफिट और से वस्तों को 25 पर्षेंट के लाब पर तो यहां पर हुआ है 25 पर्षेंट का लाब हो जाएगा यहां से 75% 19 multiply 10 190% का लाव हो जाएगा यहां से और यहां पर 25 और 100% लाव हो जाएगा टोटल निकालेंगे तो सब को जोड़ देंगे यहां हर जगे से profit है जरा एक वर चेक करो यहां से भी 15% लाव है यहां से भी 19% लाव है यहां से भी 25% लाव है उसे टोटल 77740 का लाव हुआ है तो टोटल देखो एड करिए कितना बना आपका वना 5 सब्सक्राइब नौ सा सूलेच है एक और 365% 365% और डिवाइड वाई 19 और इतनी परसेंट की वेल्यों आपको बरावर दिया है तोटल प्रॉफिट दिया है आपको 27740 आपको टोटल जो दिया है वो दिया है आपको 27740 27740 कि यह आगे बेटा देको टूटल प्रॉफिट अपने निकाल लिया और तोटल प्रॉफिट भी आपको दिया है तो यहां से 1% का मान निकाल लो 1% का मान निकालेंगे तो देखो 53 cancel out हो जाएगा आपका 5735 और 58 सबसें मैं घड़ा जाएगा तो सबसें तो सब्सक्राइब गण में तो जाएगा नहीं 556 वार जाएगा कि दुछा है तो साथ बार कितना जाएगा देखो वार जाएगा सात्य केस गोर 29 की तो त्याएंगे तो कितना बचेगा आपका 4 3 4 3 5 8 अब देखो चाहर 3 8 में तेहतर से कितनी वार जाएगा तो आपका जाएगा 76 तैम्स तो एक परसेंट की वेल्यू आपकी बराभर हो जाएगी 76 multiply 19 लेकिन 1% से काम नहीं चलेगा total निकालना है तो 100% का मान निकाल लो तो 100% की value आ जाएगे 76 multiply 1900 ये सभी वस्तों का total क्रेम उले हो गया लेकिन उसने एक वस्तु का क्रेम उले पूछा है आपसे युझा पूछा है ऊससे भाग देंगे छैतर से चैतर पर जाएगा तो एक बस्तो का क्रेमू लिया जाएगा 1900 जो आपके सी ओप्षन पर दिया सी अधर सुप सन इजबार्ट ऑक्रेक्ट आन्सर अब दिस स्वीषि धरंपाल इंट यादा व्पीज राधे इंट राधे क्लास चाहर तो 5 मिनट्ट असकते ओक जो ओफ लांड क्लास चार से पांच Wow ८े fuck आता हूं कि 5-10 पर पांच प्लस ने होगो सुछ आपको ऐसानी सोचना कि लेकिन स्टाट होगी जैसे अप वी तरह से इस वाजह से थोड़ा सा ब्नाना पर सक्षोड आ हट अगा झालिया तो सभी वहत्तों का टोटल क्रेम deliver आजा गई है लेकίν उसने एक एक वस्तु का पूछा देखो एक वस्तु का क्रेमूली एक वस्तु का तो 76 से डवाइड करेंगी कट जाएगा अंसर आजागा 1900 बस इतना सा कुश्यान था चलो इस कुश्यन का अंसर बताओ अभी प्यारे दोस्त अगर मैंने पूरी सिद्धत से पड़ा है अपने पूरी सिद्धत से पड़ा है ते यह कुश्यन का अंसर बताओ पत अच्छा कुश्यन है एक विक्रेता ने 60 किलो चीनी 25 रुपे किलो की दर से खरी दी उसे कुल मात्रा का 60% 30 किलो ग्राम की 30 रुपे आठ किलो ग्राम की नहीं है ऐसा हो ना थी और 25 रुपे प्रतिकलो ग्राम से फुल मात्रा का 60% उसने रुपे 30 किलो ग्राम से बेचा फुल मिलाकर 30% लावर्जित करने के लिए सेस मात्रा को किस कीमत पर बेचना चाहिए इस सेलर आरेस 60 पर आरेस 60 kg सुगर आरेस वोट दिश्टब है यहां पर रुपे नहीं आना चाहिए 60 kg सुगर बॉट एट 25 रुपीज पर केजी हां रुपीज आना चाहिए लाव कमाने के लिए सेस को कितनी पर बेचना पड़ेगा यह बूचा है आपसे तो चलो कुश्चन को सौल करते हैं तो देखो 60 kg जी नी 25 रुपे 50 kg से दखा दी दी कुल मात्रा का 60 odd तो कुल मात्रा का 60 पर्षेंट तो 60 पर्षेंट का मतलव 3 वटे 5 तो टोटल कौयंटिट्व को अगर 5 मॉनन है तो 5 में से तीन और finns वचा दो पांस में से तीन और से सबचा दो और 6 पर इसने 30 रुपे पद्ध क्लोगाम की तर लाबर करने के लिए कि तो कितने से बेचेगा तो 25 में ने खरीदा था है ना तो 25 थे इसने खरीदा और इसको तीस्ते बेचा है तो कितने परसेंट लाब पर फजा शरुकर देख की बताओ तो 25 की खरीद ही तीज की विक्री तो 5 का लाब 25 पर और गुणा 100 तो पांस से पांस बार तो इसे 20% के प्रॉफिट पर बीचा इसने तो 60% को बेचा गया है 20% के लाव पर 20% के प्रॉफिट पर और टोटल जाहिए इसको 30% लाव तो यहां का प्रॉफिट पूचा कितना होगा तो 30-50% और 20-30% यहां का प्रॉफिट अगर टोटल में से यहां का प्रॉफिट घटा देंथे तो यहां का प्रॉफिट आ जाएगा तो 90% और डिवायड बाई 2 करेंगे तो प्रॉफिट आजाएगा 45% इसका मतलब जो सेज पॉइंट इटी बचेगी उसको 45% प्रॉफिट पर वेचा जाएगा लेकिन उसने उसकी कीमत पूछे कीमत बताओ कितनी होगी तो कीमत 25 की खरीद है 45 पर पर वह जो प्रिते कि तो आजाएगा चार्च है 24, 37.25 37.25 पहुंच से option पर बिटा दूसरे वाले option पर यह answer हो जाएगा तो question थोड़ा अच्छा था तो answer आजागा 36.25 तो 25 की खरीद थी 30 में बेचा है 60% तो 25 की खरीद 30 में बेचा है तो 5 का लाब 25 पर 20 पर लाब पर वीचा गया है total 60% में से 3 मतलब 5 में से 3 तो total में बागी बेचा 2 इसको 20% पर वीचा गया है यहां 30% पर लाब हो जाएगा यहां 60% तो यहां में से तोटल में से यहां का घटा आजैंगे तो यहां का आजागा 90% लाब और दो ist में मानटेंगे बढ़िया बढ़िया गुष्यन है बताओ कि सभी वच्छे बताओ का अंसर क्या होगा है बते बेदा अंसर मता इसकूष्ण का है दस सेकट का समय आपके बात कुष्ण को सोल करने लिए तो देखो एक विक्यता ने प्रतिकलो एक निश्चे दर पर 15 किलो चावल खरीदा एक अपते की बाद उसने 6 किलो चावल वेचा 20% लाब पर 6 किलोग्राम नाव नहानी पर 3 किलोग्राम 10% नहानी पर तो पूरी लहिंदन वसका लाब परशेंट क्या है तो 15 किलोग्राम चावल खरीदा है 6 किलोग्राम चावल एक बार में वीचा इसने और फिर बाकी का 6 किलोग्राम एक बार में और बाकी का 3 तोटल 15 ऐसे सेल गिया है तो पहले रेश्यो बना लिजिए तो तीन से दो बार कड़ जाएगा तीन से एक बार कड़ जाएगा तोटल आजाएगा पांच पहले रेश्यो बना लो क्वाइंटेटी का है ना रेश्यो बनाने के बाद आप देखें किसी सिखों कितनी परसें ला लॉस और इसको बीचा गया 10% हानी पर तो माइनस का 10% तो बीजदूनी 40% का लाव यहां से हो जाएगा यहां से 0% हो जाएगा यहां से 10% की हानी हो जाएगा टोटल निकालेंगे तो सब को जोड़ तो 30% आ जाएगा और डिवाइड वाइड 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 कितना हो जाएगा पांच तो पांच से भाग देंगे तो ओवरॉल आ जाएगा 6% मिला के लावी तो पूचा तो नहीं है हाँ तो कुल लाव प प्राव से बाग दे देना है सीधा आजागा 6% कि चलो नेक्स विश्चन बता बता इस विश्चन का अंसर बताओ तो इस वच्छी बता जल्दी से बता आंसर बहुत बढ़िया कुश्शन है एक दुकानदार 60 रुपे प्रत किलोग्राम 80 रुपे प्रत किलोग्राम मुल्य वाली चाय की तीन किसमें इस अनपात में मिलाता है 25 प्रत किलोग्राम किस मुल्य पर बेचना चाहिए और मिक्षयर को इसे कितनी भाब पर भीचने यह कुछ आ है बताव बहुत अच्छा कुछ नबताव सब्सक्राइब प्रत केम प्यारे बताव करने के लिए और अंसर होगा तो चलो देखो समझो पहले तो आपको क्रेमूले बनाना है जब कभी भी अलग-अलग प्राइस की दो चीजें हैं तीन चीजें मिलाई जाती हैं जैसे यहां इसकी कीमत की निगालना होतो क्या करेंगे पहले रेशियो नेकालो तो पाँच अनुपात 35 कितना हो यहां फिर हर प्रकार में पहली किस्म का प्राइज आठ डोसरी किस्म का प्राइज असी है अगर हमें निकालना है क्रेम उले तो क्रेम निकालनामा किस एक रचा आया Revelation 3 तो भाग दे दीजी तो यह आपका क्रेम लिया जाएगा दो आट सोले दो नो अठार है यह कॉस्ट प्राइज आ गया लेकिन 25% लाव अर्जित करना है तो 25% लाव का तो पांच पोटे चाव भी आ जाएगा आपका है तो पांचनो पैंतालेस पांच चार हो जाएगा 4044 हो जाएगा डेवाइड वही चार से भाग देंगे तो 11125 111.25 ऑपका की ऑक्षान पर है है यी भी वोल कम्पलेट थ्री वोड़्स कितना अंसर गिया आप लोगों ने चलो, next question पहिजबड़ा this question का अंसर बताओ सभी बच्छे what is the answer of this question पताओ ये सभी प्यारे प्यारे बच्छो का अंसर होगा पताओ प्यारे प्यारे बच्छो जल्दी से आंसर बताओ बहुत बढ़िया बता बता ये कौन साफ्तन होगा 37 का पोल में भी आंसर करो जल्दी पास्ट एफद्क एक विवारे ने 59 किई 650 क्लुग्राम का ये कृष्ट दर पर वीचना चाहिए चाहिए किस दर पर बेचना चाहिए ए यह मर्चंट चेंग चार्ज रस 50 पर केजी 650 किलोग्राम at the rate of by wheat he took 250 किलोग्राम out of it wheat at a profit of 24% and 200 किलोग्राम फोल्ड दा wheat at a loss of 24% to make a profit of 20% his initial investment he sold the remaining wheat और किलोग्राम at what rate? So did we sold? तो पहले कुश्यन को पढ़ा करो, समझा करो, फिर उसकी बात आराम से आंसर किया करो. 50 रुपे प्रति किलोग्राम की दर से 650 किलोग्राम गेम खरीदा है. इसमें से 250 किलोग्राम को 24% लाप पर वीचा है. 200 कितनी लाप पर वीचा है? 200 किलोग्राम इसने एक बार में बेचा, 200 किजी. और बाकिका बचा सीस. टूटल कितना है? 650. 450 गया तो सीस बचा 200. और टूटल हो जाएगा अपका 650. 50 से कैंसल करो, यह 5 बार कट जाएगा. 50 से कैंसल करो, यह 4 बार कट जाएगा, यह 4 बार कट जाएगा. और यह हो जाएगा अपका 13. अब देख लिजी, कहां से कितना परसेंट प्रॉफिट और लॉस हो रहे हैं? तो इसने 200 किलोग्राम को 24 परसेंट लाब पर बीचा है. तो यहां पर 24 परसेंट प्रॉफिट है. यहां पर आपका 24 परसेंट प्रॉफिट है. यहां से 24 परसेंट हो जाएगा प्लस, यहां से 24, 96 परसेंट हो जाएगा माइनस, और यहां पर 260 परसेंट हो जाएगा प्लस. इस मैंसे इन दोनों का घटा दीजिए यहां पर आजाएगा 24% प्रोफिट दोनों जगे मिलाका इस मैंसे इसको घटा दो 24 को यहां पर आजाएगा 236% और डिवाइड वाई चार चार पंजीवीश चार नौ चात्यूं उनचट परशेंट का प्रोफिट आजाएगा इस वाले से पर उनचट परशेंट लाप पर बेचा जाएगा खरीद कितनी हैं पाचास परफिपर किलोग्राम की उनचट परशेंट लाप पर बेचना हैं तो पाचास से ऊपर इदे को उनचट को आप साठ कर लो तो साठ परशेंट कितना हो जागा 30 कि तो असी क्या सबस जाएगा तो यह वाले ऑफ्शन तो बागी सब फिनिस हो जाएगे एक ही होगा और बटे 100, 50 से कैंसल करोगे दोबार कट जाएगा, 274, 298, 89.5%, वैसे तो मैंने डिरेक्ट ही अंदा जवना लिया, लेकिन आप चाहूत ऐसे कर सकते हो, रेट खरीद कितनी थी 50 की, 69% लाप पर वीचना है, तो 69.5% का प्रॉपिट हो जाएगा, नमस्ते बिटा सानिया, बात के लियर है, फोल कम्प्लीट 5 वोट्स, ओके, चलो, नेक्स बिटा स्कुशन का अंसर बताओ, वाट इस दा आंसर अंसर आप इस स्कुशन, तो हमारे सभी प्यारी प्यारी भाई बताएंगे, इस कुशन का अंसर क्या होगा, एक दुकानदार ने एक सोपा सेट, एक सेंटर टेवल, एक डाइनिंग टेवल, क्रम सा इतने इतने में खरीदा, इतने पर्षण लाफ पर पाने के लिए डाइनिंग टेवल को कितने लाफ पर बिछना चाहिए, तो सीधा-सीधा करेम उल्यों कान पात बना लो कह लें, तो 15,000 रुपे का सोपा सेट है, इसका करेम उले 15,000 हो गया, और सेंटर टेवल का क्रेम उले 3,000 है, तो 3000 का सेंटर टेवल हो गया और 7000 का क्रेम गूले तीसरा वाला है वह क्या है आपका डाइनिंग डेवल है ना तो पहले रेशियो निकाल लो 000 000 000 डिशियो बन जाएगा हमारा 15 रेशियो 3 रेशियो 7 7 3 10 15 कितना वाजाएगा परचीस के बाद आप देखके जाओं किसको कितने परचेंट लाब पर बेचा है तो सोबाइट को 20 परचेंट लाब पर पर तो प्लस बीस परचेंट लाब पर प्लस 15 परचेंट और पूरे लेंदिर में तो यहां का आ जाएगा कितने परचेंट लाब हानी पर बीचेंगा यहीं पूछा उसने तो 450 में से 345 गटा दीजी तो 450 हो रहा है उसमें से दोनों इस्तानों का 345 गटा दो आजागा आपका 105 105 परचेंट डिवैड़ वई साथ तो साथ से भाग देंगे तो 15 परचेंट इ अच्छा हुआ है डाइनिंग टीवल उसको वीचना पड़ेगा 15 परचेंट लाब पर आपका भी ऑप्सन आंसर हो जाएगा 15 परचेंट 15 परचेंट इस ता करेक्ट आंसर आप देस कुछिए तो आपको समय नहीं लगना चाहिए सौल करने में अब भी समय लगा यह समझ ल तूरज ने 12.5 परचेंट की दर से बेज दिया से 50 को यह से पूरे समय व्यावार में 20 परचेंट लाब करने कले लिए से बस्तों को किस मुल्य पर बेचना चाहिए एट वाट प्राइज इस वूट सेल दारे में इंग टो टेक 20 परसेंट प्रॉफिक बता वच्व अग्या होगा अगा अगया होगा कि अगर परचेंट पर्षेंट में नहीं पूछा हम चाहें तो अपनी तरफ से लेट करके भी चल सकते हैं या तो टेकल आटिकल जो दी है वह लेके भी चल सकते हैं लेकिन वो को लेकिए चलनी नहीं है हमें तो की वल पहले यह देखना है कि सेस वस्तों को किस मूले पर इसने पूचा है तो हम देखेंगे कितने पर्षेंट पर वीचा पहले यह देखेंगे और फिर जितना पर्षेंट प्रोफिट या लॉस होगा उसे 12.5 पर कल्कुलेट कर देंगे तो पता लग जाए कितनी में विचेगा तो 60% वस्तों यह 15% पंद्रे पर्षेंट वस्तों का भी रेट दिया आपको और सेस में ते 50% वस्तों को 10.5 की बाप्स की बिशता है और इस पूरी विवार में 20% का लाव होता है तो सेस वस्तों को किस कीमत पर दोना तरह से आप स्वाव कर सकते हो चाहो तो प्राइस लेके लेकिन यहां पर देखो दो दो का प्राइस दिया तो सीधा प्राइस ती सॉल भार ठीक है तो नब जाट परसंट वस्तों का मतलब कितना हो जाएगा तीन वटे पांच और फिर सेस में से 50 परसंट सेस का हाव वन बाई टू और इसके साथ भागी जो बचेंगी वो हो जाएंगी तो टोटल आर्टिकल माल w 5 तोव five में से से तीन उसके बाद तो पांच में से तीन जाएगा तो कितना बचेगा दो का अधा एक और बाकी हो गया एक तो 12.5 का 20% प्रोफेट निकाल दो तो 12.5 20 परसें निकालेंगे तो 6 वटे 5 5 जैंसल करेंगे 2.5 गुणा 6 तो 15 का ही रेट आ जाएगा तो टोटल कितना आना चाहिए 15 का तो 15 15 यह हो जाएगा पिछेटर 15 त्या हो जाएगा 45 और 10.5 तो इन दोनों का यहां से घटा दो तो य 19.5 के बाव से बेचा होगा और परसेंटेस से सॉल करोगे तो इसमें आप कैलकुलेशन अपनी बढ़ा होगे क्योंकि इसमें डाटा जो है परफेक्ट में दिया है इन आर्टीकलों को भी पंदर रुपे पत के हिसाफ से बेचा गया है तो हमें यहां पर डाटा को इसका अधा एक यहां पर इनको 15 के वाब से बेच रहा है तो टोटल को बीस परचन पर फॉपेट पर बेच रहा है तो मैंने 12.5 पर 20 पर लाव निकाला च्छे बटे 5 तो 15 का आ गया और इन 3 को 15 से बेच रहा है और इनको 10.5 से और यहां का मुझे पूचा कितने से ओक से बहुत तारे नहीं कर लिए हैं इनको सब성त से शॉल करना था यह सब कर लिएगा और भी अदीा खुच्छन बताओ यह बढ़ी है बताओ जल्दी जल्दी बेटा पूल में आंसर करो अच्छा अच्छा पता बेटा कांसर क्या होगा जल्दी बता हो जल्दी फास्ट कुछ नमबर 33 आंसर बता क्या होगा अच्छ बता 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 अच्छ अच्छ ऑच्छ बता अट इस इस बता हो आपको पोल दिया जाता उसमें आंसर करो है ना क्या आफ्शन कर रहे हो आप कुछ नमबर 43 का सुस्मा ने बारे हजार में 6 मेज और बारे कुर्षियां खरी दी उसने पीज 15% के लाब पर और कुर्षियां 10% हानी पर विज दी यद उसे कुल 30 रुपे का लाब हुआ तो मेजों का कुल लागत कितनी थी सुस्मा बोट 6 टेवल 12 चेर्स पर वन 12 थाजंट इसोल्ड टेवल एट प्राइज और प्राइज पर्षियां और बारे कुर्षियां सभी का टोटल है यह मेजों के इसने 15% लाब पर बेचा कुर्षियों को 10% लाब पर तो यह बटा रूल अलिगेशन से आपको कुश्यों को करना जब आपको अलग अलग दो तरह की चीजों पर लाभानी का परशेंट दिया हो और फिर आपको फुल मिला का लाभानी का परशेंट दिया हो तो ऐसे कुश्चन सौल होते हैं हमेसा रूल ऑफ एलिगेशन की हैल्फ से तो मैं जरा पीछी चेक कर लेता हूं कि रूल आप भावाले यह रूल of I деньги एक परशेंट दिया हो दूसरे आठीकल पर फॉपषे परसेंट और सी द Allah के चाया कहली ह工 joka अगर में थोड़ा सा और डीटेल आपको समिझाँ तो जैसे मैं आपको पीछे से सिखा जिए रहा हूं उसी चीज़ का एरा हैillar जो आपका डरों सख पर वीचा गया हमने का इसको 27% पर वीचा गया तो बताओ कितना होगा हम कैसे निकालते हैं 84-72% यहां से हुगा 275-135% यहां से हुगा तो पांच और दो साथ तिरो साथ वीच दो साथ परसेंट और डिवाइड वाइड नौ से भाग देंगे आप देखर रूल ओफ यह तो यही कुश्चन एलिगेशन का बन जाएगा अगर आपको यह रेश्यो ना दिया हो आपको क्या दिया होगा एक बस्तू पर होने वाला लाव परसेंट दूसरे पर लाव और फुल लाव यह तीन चीज़ें आपको दियोंगी यह तीन चीज़ें और आपसे रेश्यो पूछा जाएगा क्रेमुल्यों का तो जब हमें दो या दो से अधिक बस्तूँ पर अलग अलग लाव हानी परसेंट दिया हो खुल दिया हो तो रूल ऑफ एलिगेशन से हम निकाल लेते हैं किनके क्रेमुल्यों का अन्पात क्या होगा तो देखो 18-30 में से ठारे जाएंगे पांच और 27-30 जाएगा चार अनपात तो देखना चार अनपात पांच ही नहीं था आपक को यह पर वह रहा है करेम अलग लग नहीं होगा तो और प्लस करके लिखना है औराग है तो फ्लस करके लिखना है और प्लस अ हो लुग लाव हानी तो लिखना है और रहा है 12,000 पर और मुल्टिप्लाय सो तो से सो चैनल हो जाएगा जिरो से जिरो तो टोटल लाव जो आजागा आपका एक वाटे चार इस रूप्य का लाव रहा है कि तीन सौका की सा ओ रहे है तो सीधा सीधा आजएगा एक वाटे लगा दो तो 15 में से 0.25 जाएगा तो यह आ जागा आपका 14.25 परसेंट और इसमें से इसको घटा होगे तो यह हो जागा 10.25 ही ध्यान रखना पीटा बढ़िये मैं से छोटा घटा कर अब उचे डिरेक्शन में लिखते हैं जैसे 15 और 0.25 में 15 बढ़ा है तो 15 में से घटा के इदर लिखेंगे और इन नोनों में यह बढ़ा है तो इसमें से इसको घटाएंगे तो यह मैनस मैनस फ्लस हो जाएगा तो 10.25 बन जाएगा यह मसूत ना सर्दस में से 0.25 घटा होगे तो 9 पर चतर आएगा रिश्यो निकाल इसके बाद कितना मचेगा आपको बारहजार तो एक रिश्यो कमान कितना आजाएगा तो एक रिश्यो कमान आजाएगा तो एक रिश्यो कमान आजाएगा तो एक रिश्यो कमान आजाएगा एक रिश्यो कमान आजाएगा एक रिश्यो कमान आजाएगा एक रिश्यो कमान आ का यह वाला है तो मेजों की कुल लागत आ जाएगी मल्टीप्लाई 120 जीरो बारहे दो एक बारहे चार अर्टालेस और एक उनचास सोबीस यह आ जाएगी मेजों की मेजों की कुल लागती पूछी है टोटल कॉस्ट आफ टेवल्स वॉर्स यहां चलो दूसरे तरीके से करके देखें एक वार एक लागती करते हैं चलो तुझे को एक तरीके से तो एसे हम पर्सेंटेंटेज में एलिगेशन लगा देते हैंगे और एक तरह से अधर्य कर सकते हैं जैसे तो बारे थार का पंदर पर टेवल वेचिए तो 12000 का 15% निकालो पहले तो अठारा 100 वब जाएगा और प्रॉफिट है तो फ्लस और जर को बेचा है 10% सब्सक्राइब के हानी पर तो 12000 के दस पर से निकालो तो माइस का ब्रहुत अब्रल प्रॉफिट हुआ है तीज का बस ऐलिगेशन लगा दूं टीवल का निकालेंगे तो मल्टीप्लाइब तो अगर 300 तो यहां ता आपका पंद्रेसो और यहां अथा था फंद्रेसो दोनो बराबर बराबर शेजर आजाता तरीक को समझ में आया होगा मैं ने दोनों तरीके से आपको समझा दिया है कि हिसा भी तरह सारे बच्चों ने 24 पर्षेंट ने भी और 33 पर्षेंट ने सी 11 पर्षेंट ने तियो हो जाएगा बाकि को Eye India कोinator अपirasट मेश कर आना है आपको तो Колिंड फ्रंबी मेयर हो होती है यह अगर आप इसको 300 कर लो तो आपको आंसर मैच कर जाएगा अगर आप इसको 300 कर लोगे तो आपको 10% और टोटल 300 के लाव को निकालोगे 12,000 का कितना पर्षेंट है तो 300 बटी बारे हजार और गुणा 100 और गुणा 100,000 एक से कट जाएगा और आप 3 से कैंसल करो तो 5 बटी 2% मतलब 5% तो 5 पर्षेंट आजाएगा आपका बीच में ऐलिकेशन लगा दो 15 में से ड़ाई जाएगा तो 13.5 तो 12.5 और रेशियो पर्षेंट लगाओ या न लगाओ और फरक नहीं पुड़ेगा और रे आपका दोनों कटकी बन रेशियो बना जायगा और टूटल हो जाएगा तो दो रेशियो कमान तो एक रेशियो कमान हो जाएगा उसने टेबल का पूछा है जायगा एप्सर में मैच कर दिया आपका जो हमने कल एक कुश्यन वाले टाइप का एक कुश्यन सौल किया था चलो शेकंड कुश्यन आपकी स्कीन पर है अलीगेशन का बता बच्चों क्या होगा इस सुच्छन का अंसर बहुत बढ़िया कुश्च्छन है बता जल्दी से इन बच्चों ने अभी तक से सिंपल एकनी का गुट इवनिंग बीटा नंदनी सींग रिशाव सानिया नमस्ते देवे स्पाल साहा अभी है हमारे साथ जुड़क हैं बहुत बढ़िया बढ़िया चलो देखिए क्या का गया है एक व्यक्ति पांच में एक व्यक्ति पांच मे पर मेंज्यों को बीचता है और विस्वस्वस्थ लाब फर कर्शियों को बीच्टा है यां सभी मेंजोर कूर्षियों को बेचने पर उसका पुल लाब 2800 होता है तो बताए तीन कूर्चों का क्रेम मुली क्या होगा कि Parson wise size tables person wise size tables nine chairs and for RS fifteen thousand four hundred he sold that tables and the profit of 10% and the chair have accepted of 20% if it is total profit ने आपको समझाया किस-किस तरह से आप स्टट कर सकते हो तो देखो रूल अफ एलिश्यन की हैल्फ से अपड़ेश्य को सौल कर सकते हो और अगर आप चाहो तो ऐसे कुषिनों को आप percentage से वी सॉल कर सकते हैं देखो क्या का गया है एक व्यक्ति पांच मेजें और 9 कुर्सियों को 15400 में खरीचता है यह तोटल कॉस्ट हो गया इस तोटल मिलाके पांच मेजों का कुषिन को सॉल कर सकते हैं और 1 के मताया था टोटल लाप परसेंट निकाले होता है तो इसका तोब टेबलों पर दस पर्सेेंट लाव होता है तो प्लस 10 को चेरे पर आपको 20 पर्शेंट लाव होता थास 20 पर्सेंट ब्लस 20 ऑफ कुल्मिला कि लाव पर सेंद आफ निकाल सकते होगा से ह। तोटल 15,400 पर तो यहां से निकाल सकते हो तो दो हजार असी का लाव हुआ है 2080 का प्रॉफिट हुआ है 2080 का प्रॉफिट हुआ है कितने पर 15,400 पर और मल्टिप्लाय कर देंगे 100 तो टोटल प्रॉफिट परसेंट आ जाएगा 200,000 कर जाएगा 2040 वर कर जाएगा 2040 वर कर जाएगा 1040 वर कर जाएगा यहां से देखो कैलकुलेशन कभी वड़ती तो आप पर्फेक्ट वेल्यू ले के वर तो ज्यादा हसन रहेगा तो नीचे अगर हम rule of allegation से solve कर रहे है और rule of allegation से solve करते समय नीचे कोई fraction की value आ जाते है तो कभी point में data नहीं लेना आपको जितना fraction में आ रहा है उसका गणा पूरे में कर दीना है तो जैसे मैंने देख यहां 77 आ रहा है तो अगर इसे एटाना है तो पूरे allegation में 77 का गुणा कर दोगे तो यह हट जाएगा यहां 77 का गुणा कर देंगे तो यहां पर गुणा करेंगे तो फंद्रेसो चालीस बन जाएगा तो बस allegation लगा दो यहां 77 का गुणा करने पर फंद्रेसो चालीस फंद्रेसो चालीस गटाएगे तो आजाएगा आपका 500 रेशियो यहां पर यहां साससुाETर को इसमें से गहाएंगे एक हजार चालीस मैसे जीरो और चौशे मैंसे साथ जाएगा तो आपको कितना हो जाएगा साथ और नौ मैंसे साथ जाएगा 27 जीरो से जीरो कट जाएगा तो आपके जो क्रेमूले हैं इनका अनपात आजाएगा पचास रेश्यो 27 और टोटल कितना हो जाएगा आपका सतैतर सतैतर रेश्यो का मान आपको वराबर दिया है 15400 एक रेश्यो का मान निकालेंगे तो कट जाएगा 200 वार अब क्या पूछा है यह देखो तीन कुर्सियों का क्रेमूले पूछा है लेकिन यहां पर कितनी कुर्सिया है नो तो यह जो आपका टोटल 27 आ रहा है यह जो 27 आ रहा ह यह सभी 5 मेजों का क्रेमूले होगा लेकिन आप तो यह देखो नो कुर्सियों का है 27 तो एक का कितना हो जाएगा 3 नो और 9 रेश्यो का मान निकालेंगी एक रेश्यो कमान 200 है तो नो अंसर आजाएगा आपको नो दुनी 1800 आपकी कुष्चिन का एकदम स्रटीक आंसर प्रश्चो ने किया है तो आंसर कौन सा इस पी 30% किया है 50% ने भाचत बहुत स्तारी यहाट आउय secrets या जैस्री किष्णन जैस्री किष्ण न कि जलो नैस्शुशन की तरफ सकते हैं कि बता सिन आसर क्या वहां इलाक बाप्त बड़ी ऑपने वाले कुश्चन को चाहते तो वहां पर जैसे मैंने परसेंटेज में डाटा लिया है आप परफेक्ट में लेकर भी कर सकते थे मैंने कल वाला कुश्चन दो तीन तरीके से आपको बताया था अचाँ को अचाँ कि अगया है अगया है इसे फास्ट एक दुकानदार रुपे थीन सो में एक दुकानदार रुपे थीन सो में दो पुस्तक हैं खरीकता है वह पहली पुस्तक को 20% के लाब पर और दूसरी पुस्तक को 10% हानी पर वेजता है यदि पूरे लिंदिन में न लाब होता है न हानी होती है तो पहली पुस्तक का विक्रे मुल्य क्या होगा Selling price of first book case तो सौफ़कीपर RS 322, two books उसने दो पुस्तक के खरीदी है उसने एक पुस्तक को 20% के लाब पर वेचा है और दूसरी पुस्तक को इसने 10% हानी पर वेचा है और उसे ना profit हुआ ना loss हुआ तो उसने का है selling price of first book पहली book का विक्रे मुल्य क्या होगा 300 में खरीदा आपको total करे मुल्य दिया है तो पहली फुस्तक को 20% के लाब पर वीचता है तो 20% लाब का मतलए 20% पेटा Sine जरूर लगाना Sine का भी महत होता है हानी है तो मायनस करके लाब है तो प्लस करके Sine जरूर लगाना तो पहली पुस्तक को 20% के लाव पर तता दूसरी पुस्तक को 10% की हानी पर दूसरी पुस्तक को 10% की हानी पर मैनस 10% और खुल मिला के ना लाव हुआ ना हानी तो 0% अलिएशन लगा दो 20 में से 0 को मैनस करेंगे 20 तो 20 में से 0 को मैनस करेंगे 20 और 0 में से 10 को मैनस करेंगे तो मैनस मैनस डाहएगा 10 तो दोनों से क्रेमिलियों का अनता 2 टोटल आ जातें आपको टोटल क्रीमिल 300 दिया है है कि तो इसका मतलद 3 देशू का मान हमें बरावर दिया है 300 तो एक रेश्यो का मान हो जाएगा 100 गारिंगेолот 270 सौटों को डिवार्ट करेंगे तो सव और यह रहें तो पहली पुस्तक बीक्नांटों अब लाव कमाया है ऐसी पूछा है तो सो पर 20 पर्स लाव निकालेंगे तो 20 पर्स लाव 20 का हो जाएगा तो विक्रमू ला जाएगा पर 120 120 कौन से ओप्सन पर बिटा दी ओप्सन पर यूपसन आपके कुश्यन का एकदम सही आंसर होगा राम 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 वेरी गोड वेरी गोड नवल मुदगल नीकु सर्माजी 120 वेरी गोड वेरी गोड सत्वी शिंह 120 वेरी गोड बिटा 60 परसेंट बच्चों ने आंसर किया है डी तो बहुत कम बच्चों ने आंसर किया यूप रहो है 120 वेरी गोड जल्दी आंसर कर वटा नहीं बच्चे नहीं तक से लाए कि से संप लाज करो जल्दी जिन्होंने अभी तक से लाइक नहीं कि यह बच्चि से संप को लाज करो सभी कर्बाम या उसने चावल का एक भाग 20 पस्त लाव पर भीचा शेस बाग पांट परस्ट आनी पर बेचा पूरे लें दिन में 15 परस्ट लाव गुआ तो उसके द्वारा पांट परस्ट आनी पर बेचे के चावल की मात्रा ग्याद करें ए वेंडर बोट 640 किलोग्राम और राइस तो चावल का एक भाग इसने 20 परस्ट लाव पर बेचा वही ऐलेगेशन लगाना है एक वाग इसने 20 परस्ट लाव बेचा तो प्लस 20 परस्ट दूसरे भाग को इसने 5 परस्ट हानी पर बेचा गरा माइनेस का 5 परस्ट ऑर पल मिलाकर इसको 25 पर师्न परस्ट लाव हुआ तो पूरे लेंदें में 15 परस्ट लाव प्लस 15 परस्ट अलिगेशन लगा दिजिए तो 20 पांद्रे से पांच जागकर तो कि तना हो जाएगा 20 पांच से ऐसे चैनसल आउट करेंगे तो यह चार अनपा थे एक हो जाएगा पांच और यह आपका 20% लाप पर बेची गई मातरा 5% हानी पर बेची गई या 640 एक रिश्यो का मान निकलना है तो हमारा आंसर आजाएगा 128 फिलोग्रम पहला वाला ओक्षन 128 गीजी इस दा करेक्ट आउचन 128 गीजी राम राम बेटा सतेंद्र दुरगेश वाभी कुस्वा रतिक सिंह राम राम बेटा 120 मनोज यादा वेरी गुट हमारे कुश्चन का आंसर विजाएगा 128 गीजी ऑप्षन एज ता करेक्ट आंसर चलिए वच्चो नेक्स इस कुश्चन का अंसर बताओ यह वडिया कुश्चन है दो वस्तूं का कुल क्रेमून दो हजार है एक को बारे परशन लाब पर बेचा तो नवल मुद्गल विक्रम सींग रितिक सींग और दुरोगे सींग बताओ तो दो वस्तूं का कुल क्रेमून दो हजार है उनमें से एक को बारे प्रसत लाब पर विचा जाता है दूसरे को बारे प्रसत हानी पर विचा जाता है इस लेंदिन में समग्र 1.2 परसेंट बारे प्रसत हानी पर विचा जाता है माइनस का 12 परसेंट और खुल मिला के पूरे लिंदिन में 1.2 प्रसत लाब होता है तो प्लस 1.2 पर सेंट या अलिजयिये तो बारे में से 1.2 minus करेंगे तो 10.8 और 1.2 जादा में से कम घटा कर opposite direction में लिखते हैं जैसे 12 में और 1.2 में कौन बढ़ा है 12 तो 12 में मैंस घटा कर ज़ल लिखेंगे और 1.2 और minus 12 वैसे 12 बढ़ा है लेकिन sign को भी देखना है तो negative value बड़ी होती है तो छोटी हो तो यह मान बड़ा होगा यह छोटा होगा इसमें से इसको गटाएंगे तो प्लस हो जाएगा जाएगा 13 पॉइंट दो रेशियो निकालेंगे पॉइंट से पॉइंट कर जाएगा चारतिया वारे है, चारतिया वारा, चार दुनियाड, 4.78, तीन से cancel out करेंगे 11 वार और 9 वार, टोटल हो जाएगा 20. तो लाव वाली वस्तु का क्रेमूल ले क्या था ये पूछा है तो लाव वाली वस्तु कौन सी है ये है इसका क्रेमूल 11 रेश्यो होगा और टोटल क्रेमूल आपको 2000 दिया ये रहा तो टोटल क्रेमूल 20 रेश्यो है 20 रेश्यो का मान दिया है आपको 2000 तो एक रेश्यो का मान हो जाएगा 100 तो पहली वस्तु का क्रेमूल निका लेंगे तो 11 multiply 100 इसकल टू 1100 तो हमारे question का answer हो जाएगा 1100 तो 1100 हमारा वी option पर है वी option इस ता correct answer नवल मुद्गल क्यों नहीं लिए भाई आमेंड वक्षी class क्यों नहीं लिए आपने वेरी गोड वेरी गोड दुरगी सत्वीर वेरी गोड रोल सॉट्स नवल मुद्गल वेरी गोड़ गुटा कि कौंसी वाली दो क्लास नहीं लिए आपने तैमेंड वक्षी दो क्लास हम क्यों मना करेंगे भाई हम तो क्लास पढ़ाते इसलिए हैं कि बच्चे आएं और पढ़ें आप क्या रहें दो क्लास नहीं लिए दी ऐसा कैसे हो जाएगा कि यूँ बना कर दिया था कोई रेज्ट थो गागर किया है तो वैसे तो नहीं किया होगा है इस हम कभी मना नहीं करते कि दू क्लास के लिए मना कर दें कि च्वार्टव के साथ से 40 बस्तों करें वैस मैंसे 25 बस्तों पर बाकी वस्तों दस बस्त हानी पर बीच देता है उसके द्वारा हानी उठाकर बेची कई बस्तों की संख्या क्या तरहें और आर्टिकल की संख्या बतानी है I am 11-11 कोई नो रीजन होगा अगर ऐसी बात है कोई रीजन नहीं और आपको लगता है कि गल्कुल सही हो था आपकल आके मिल लेना कभी आके मिल लेना बिटा है कोई भी जो काम करते हैं वह गल्ती में तो आप वह क्लास की बात दो नहीं चाल ले जाओ अगर ऐसी बात है तो किवल दो क्लास की कि एक व्यक्ति दस रुपे पट बस्तू के साथ से 40 वस्तू नहीं खरीता है जोड़ी समय से कुछ बस्तू में 25 पर्संट लाव पर बाकी बस्तू नहीं पर बीज़ता है माइनस 10 परसेंट और टोटल इंदियन में उसे से चार प्रसत लाव होता है प्लस 4 परसेंट रूल ओफ एलिवेशन लगा दो 25 में से 4 जाएगा 21 और 4 में से 10 जाएगा तो मैंनस मैंनस हानी पर बेची की बस्तों हो जाएगे आपकी 24 ऑप्संदी 24 ऑप्संदी ता करेक्ट आंसर मनूस नीलेश करन वेरी गुड बेटा विक्रम सींग सत्वीर नवल प्रीटी वेरी गुड वेरी गुड केट्व यादव बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया सही बच्चे सही आंस तो जाता नेक को एक अजार अस्थी में दो वस्तों खरीदी एक को 25 पर बेचा और दूसरी को 20 पर सब की हानी पर बेचा उसे न लाब हुआ न हानी तो दौनों वस्तों के क्रमुल्यों के बीच कितना अंतर है वाट इस दा डिफरेंस ब्टून को स्प्राइज और बोद आ सुजाता ने कुल 1080 में दो वस्तों खरीदी एक को 25 पर और दूसरी को 20 पर सब की हानी पर और उसे टोटल न लाब हुआ न हानी तो एक को 25 पर सब के लाब पर तो प्लस 25 परसेंट अ यह धो टर्यकों 20 पर सबादी पर मायन से फटी परसेंट और मिलाकर नो प्रॉफिट नो लौस तो जीरो पर सेंट बशायाएख़तृट और 0 में से 20 जाएगा 20 5 से कैंecel करेंगे 4 बर और 5 से 5 बर तो 4 5 बराबर 9 तो 1080 में 2080 में 2080 में 2080 में 2080 में 2080 के रिशेगमान होजाएगा तो दिफ्रेंस आजाएगा 120 तो 120 हमारे कौन सार उप्सन पर है पहले वाले उप्सन पर ये उप्सन हमारे कुश्यन का एकदम करेक्ट आंसर रहेगा बहुत बढ़े बढ़ा की बढ़े बहुत अच्छा कुश्यन का बहुत अच्छा कुश्यन आपका बता ये बच्छह वाच्छे बता जल्दी से अंसर बटा अभी प्यारे प्यारे बच्छे बताएंगे हमारे जल्दी से फास्ट आंसर बता बटा जल्दी कॉपी पेल लेके जैसे ही क्लास शुरू होती है कॉपी पेल लेके बैठा करो की फिराओं और तुरंथ लग जाया करो अपनी काम पर हैं और जैसी आरे सेसन में आते आते हो तुरंथ सेसन को लाइं किरा करो सब्सक्राइब कि सभी बत्चे सेटन को तुरंथ लाइं किया करूए ना एक वियक्ती तीन प्रद्षयगी वस्कोय A-VC क्रमसर पंद्र परस्त 25 वस्त 40 वस्त लाब पर भीज्टा है A और C से कुल 30 वस्त लाब हुआ जब कि तीनों से कुल मिला कर 28 वस्त क लाब हुआ यद कुल 50 बस्तों में बेची गई तो तीनों बस्तों का अलग-अलग बेची की संख्या क्या है ए पर्सन सेल्स थ्री टैप्स अब आर्टीकल से वी सी अट प्रोफिट ऑफिटीन पर्षेंट 25-40 पर्षेंट रिस्टेक्टिवली A and C together made a profit of 30% while all three together made a profit of 28% एफे टोटल और 50 आर्टीकल वर सोल्ड देन वाट इस दा नमबर ओफ ओल्द थ्री आर्टीकल सोल्ड शेपरेटली मतलब सभी आर्टीकलों की संग्या पूछिया अलग-अलग क्या होगी तो पहले सबका रेशयो बनाओ तो देखो आपको तीनों का अलग-अलग प्रकार की वस्थों का profit दिया है और A और C का अलग-अलग profit भी आपको पता है और A और C का दोनों का मिला बीचे गए इनकानपात निकाल सकते हो आप तो ए प्रकार के आर्टीकल 15 परसेंट लाब पर और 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 दोनों प्रकार का कुल लाब दिया है आपको 30 परसेंट एलिगेशन लगा दीजिए 40 में से 30 जाएगा 10 30 में से 10 जाएगा पंद्र जाएगा पंद्र पांस से कैंसल करें इसके बाद अब आपको a-plus C का regul मिला के दिया है और भी गादिया है और एक साइळ में लिए फ्लसlen में लिखेंगे टिन्हों प्लस ते दोनों का मिलाकर कितना है तीस परिसेंट और लिटसी कि थी चितना हो यहां exercise कितना आfen मैंगा डियाला clear tony करेंगे तो 7 का पंद्रह हो जाएगा इहां gas तो एप गोंगी सैम हो गया देखो सी मेंड़ा करेंगर आर्टीकल और रीपलस भंद्रह नौई नौप पन्तर है जाएंगे नौट से पंदरह दस पत्चीस पत्चीस रश्यों कामान दिया आपको टोटल अर्ट्ट आडिकल दीये 50 एक रिश्यों कामान बडूपर हो जाएगा दो तो ए प्रकार आटीकल आ जाएंगे 621 जाएगा बारहं को अंसर हो जाएगा इस अधुसर नूइंगा यादव नेतू सर्मा वेरी गुट अशी कि जुट तुर नावल विक्रम धरंक बानोजी बहुत अच्छे बहुत अच्छे तो समारे कुश्य का अंसर हो जाएगा वेज़ व्यॉज्वेंट वेगुटि फ्वै है तो यह चलो वच्चो आपके लिए और विश्चन से अड़ कर लेता हूं नेक्स टैप के यह टाइप आपका फिनिस हुआ यह टाइप आपका फिनिस हुआ जस्ट वेट और सेकेंड बस आपको थोड़ा सा वेट करना है आप है जिन वच्चोने से संगल नीका लाइकर दो वेरी गोड वी ऑप्सन 100 वर्षेंट लोगों ने किया है बहुत अच्छे बहुत अच्छे बटा ऐसी आंसर किया हो 100 पर प्रचेंट विल्कुल राइट चलो आ जाओ पहला कुश्चन आपकी स्कीन पर है बताओ बहुत बढ़िया कुश्चन यह कुश्चन बिटा इस प्रकार के होते हैं यह कुश्चन आपके इस प्रकार के होते हैं जिन में एक व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति को सेल करता है दूसरा तीसरे को तीसरे को यह जो कुश्चन होते हैं लगातर वर्दी और लगातर कमी पर बाखी वोट किया कर वेटा सब्सक्राइब अब पहला टाइप का कुश्यन है तो यह पूश्यन जो बनेंगे आपके इसमें आर्टीकल का मुले लगातार कम होता है लगातार लगातार बढ़ता है इन कुश्यनों को इनीशल से हम सॉल करते हैं या एक्स प्लस यह उपन हंडै यह परसेंटेज में आपको सिखाया है इनीशल फाइनल वालबावादा निशील फाइनल वाला टाइप वहां लगता है जहां पर कई राचियों का मल्टीप्ला एक राचिंप के बराबर ऊंन में परसेंटेज चेंज दे कर उसमें पूछाओ या लगातार व्रदी हो या लगातार कमी हो ऐसे ही लाभ हानी में यह टाइप बनता है जब मानके चलो एने कोई वस्तु खरीदी उसने वह वी को बेची तो कुछ नब कुछ लाप पर बेची होगी या हानी पर फिर बी के लिए जो एका विक्रेमुले था बी के लिए एक क्रेमुले बन जाएगा तो इसी तरह लगातार प्राइस बढ़ता जाता है इसलिए जब कोई चीज आप खरीते हो उसमें जतने जादा मीडियेटर होंगे चीजा आपको उतनी ही महँगी मिलेगी क्योंकि हर मीडियेटर अपना अपना लाभ कमाएगा तो तो बस उसी पर आधारित ये कुश्यन है, बहुत अच्छे कुश्यन है, पूछे जाते हैं, तो देखो बटा, पहला कुश्यन आपकी स्कीन पर है, रेनु ने एक बस्तू 1240 में खरी दी, उसे 25% घाटे पर वेज दिया, उस रासी से उसने एक और बस्तू घरी दी, और उसे 40 बस्त लाज पर वेज दिया, तो रेनु को कुल मिला कर, कितने पस्त लाみ यहां, बच्छों को डाउट क्या होता, वो क्या गलती करते हैं, क्या गलती करते हैं सबसे जादा डाउट क्या होता दें खोड़ा इस सबसे जादा गलती बच्चे ये करते हैं हमसे अंसर पूचा है percentage में और वह 1240 का यूज करने लगते हैं जब कि मैं स्टार्टिंग से आपको सिखा रहा हूं कि जब आपसे आंसर परसेंट में पूछा जाए जब आपसे आंसर रेश्यों में पूछा जाए तो पर्फेक्ट वेल्यू आपके लिए टोटली वेश्ट होती है इसका सलुशन में कोई यूज नहीं होता है यहां पर जो बारे सो चाल इस दिया है यह यूज करने लायक नहीं है solution में केवल आपको ऐसे समझना है कि एक 25 परसेंट घाटे पर वेचा 25 पर वेचने के बाद जो पर जाया होगा उस पर फिर 40 परसेंट बढ़ा के बीचा तो किल मिला कर लावानी पुछा है तो इसको आप चाहिए इनीशियल फैनल से कर दो चाहिए एक प्लस प्लस एक साय अपॉन हंडर से कर दो तो देखो पहले हम इनीशियल फाइनल से करेंगे तो रेनू ने पहले 25 पर इसने दूसरी वेस्ट पर फिर चालीस परसेंट लाव पर विच दिया तो चालीस परसेंट होता है दो वटे 5 लाव है तो पांस से बढ़कर साथ कैलकुलेट कर लिजिए पांच चार बीस साथी एक किस प्रॉफिट हो जाएगा एक का और वीस पर तो खुल मिला कि इसको ल से लाट निक एसन को लाइक करो कॉंसर कितना हो जांगा हमारा 5% बार्कि आप इसको संवी इसन वी कर सकते हो एक प्लस फॉइक्स एड़ साई एक टो लुफ प्लस करके हानी है तो मैनस यहां 25 यहां 45 पर से लाव है प्लस चालिस और माइनस प्लस माइनस और 25 म्ल्टिप्ला तो 15 और 15 माइनस 10 15 का मतलब 5 परशेंट लाव मैं इस तरह से भी आप कर सकते हो ओके लो और देखो बागी आप चाहो तो लेट कर सकते हो एक ही कुश्चन के इतने सारे तरीके देखो जैसे मानलो आर्टीकल का प्राइस सो उसे 25 परसेंट के घाटे पर वेचा इसका मतलब 25 का घाटा हो जाएगा तो कितने बेचे का 75 में फिर इतने में ही इसने दूसरी वस्तु खरी दी और फिर इसे 40 परसेंट लाब पर वेच दि ले तो बताओ लाब हुआ कि हाँ नहीं आपको कितना पांच परसेंट बस ऐसे भी कर सकते जो भी आपको सही तरीका लगे वैसे करो वैसे इनीशल सही रहता है जब लगातर व्रद्दी और लगातर कमी का अप्लिकेशन बंता है तो चलो बाई इस तुशन का अंसर बताओ इस प्रकारस का खुल लाब हानी बताओ कितना है बताओ जल्दी बताओ पोल में आंसर करो बैटाओ पोल में नीतु सर्मा नवीन मुदगल पाल कृती ध्रमपाल सुई बताओ इस प्रकार उसका पुल लावय हानी पसक्त क्या है एपीड इसमें पांच चार्सवताप के लिए किसी काम का नहीं है इनिश्यल फाइनल जी कर दो चाहिए एकस प्लस ये पन हंडेट कर दो दोनों से सॉल हो जाएगा तो 30% का मतलब तीन वते दस हानी है तो मैनस सात वते दस तात बते दस का मतलब 10 से गटकर सात में वीचा और फिर साथ परसेंट लाव पर वेचा तो साथ परसेंट तीन वते पांच तो पांच से बढ़कर आठ दोनों लाइनम में कॉमेंट चाहो तो काट भी सकते हो नहीं तो सीधा गुणा कर लो पचास और आठसा चपन तो प्रॉफिट हुआ छे का पचास पर और मुल्टीप्लाइ सो पचास दूनी सो छे दूनी बारे परसेंट लाव कौन से ओप्सन पर है बिटा भी ओप्सन पर यह आपके कुछ इनका अंसर हो जाएगा यह एक्स प्लस यह पॉन हंडेट से कर लो पहले तीस परसेंट हानी मैनस तीन फिर साथ परसेंट लाव प्लस सा साथ में से तीस जाएगा तो प्लस तीस और सो से तो कट जाएगा मैनस एठारे तीस में से एठारे जाएगा तो प्लस बारे प्लस बारे का मतलब बारे परसेंट लाव 12 परसेंट लाव 12 परसेंट परसेंट लाव 12 परसेंट परसेंट चलिए बच्चिशन का अंसर बताओ स बताओं तो कि आज़ी ने इतने रुपे में खरीदा तो ए और सी को हुई हानियों के बीच के तरा अंतर है ये बहुत अगर आपको सथ का लास से पूछाइब तब तो आप इनिशल से कर सकते हो कि जब को पलास रिलेशन पूछा है तब इनिश्ल सते पर ऑब सकते हो। लेकिंद जब आपको बीच में से पूछ भी यहां पर देखो आपसे A और C की हानियों में अंतर पूछा है तो आपको A और C की हानी भी निकालनी पड़ेंगी तब कि क्रेमूली भी निकालनी पड़ेंगी अगर इस तरह का कुश्यन आपकी पेपर में आ जाए तो फिर उसको आपको लेट करके है द्यान रखना और लेट कैसे करना है वो भी मैं आपको बताता हूं देखो A ने वेचा B को 20% हानी पर वेचा तो 20% का फ्रेक्शन मान एक वटे 5, B ने बाइरफ पॉंट 5% पर वेचा फ्रेक्शन मान एक वटे 8 और C ने 8% हानी पर वेचा तो 8% का मतलब कितना हो गया 2 वट यहां से आर्टिकल शुरू हुआ है एक हजार पर 20% आनी कितनी की हो जाएगी 200 तो यह एक ही हानी हो गई तो कितनी विज दिया 800 में 800 में किसको मिल गया आर्टिकल वी देगा जब कि एकली क्रेमुली हो जाएगा वी 12.5% लाप पर विज देता है तो 12.5 कितना होता है 1.5 आट तो 1.8 लेंगे तो कितने का लाप हो जाएगा का 100 का तो कितने में बेज देगा 900 में 900 में यह आर्टीकल मिल जाएगा C को तो यह C का TP हो जाएगा B का विक्रमूल हो जाएगा फिर B इसे 8% लापा C से 8% हानी पर D को बेज देता है तो C से 8% हानी पर बेज देता है तो 900 पर 8% निकालेंगे तो 972 की आनी हो जाएगी C को और किसको बेज देता है D को तो यहां से D का CP आ जाएगा तो बैतर घटाएंगे तो यहां जाएगा आप 828 यह डी का क्रेमुल है सी का क्रेमुल है जाला प्रेमुल है रैसे इतने में खरीत्ता है दो 248.4 तो 828 रेशियो का मान आपको बराबर दिया है 248.4 अब अगर इससे इसको काटोगे तो यह 3 बार कट जाएगा 248.4 तो यह कर जाएगा इससे 0.3 बार एक रेशियो का मान आगया 0.3 अब देखो आपसे क्या पूछा है उसने काए बताएए A और C की हानियों में अंतर कितना होगा तो एक ही हानी कितनी है देखो जारा एक ही हानी कितनी है एक ही हानी है 200 और C की हानी कितनी है 72 दोनों में अंतर कितना है एक सोट थाइस और एक रिश्यो कमान जीरो पॉइंट तीन किया जाएगा तीन सो चौरासी तो 38.4 तो हानी कितने किया जाएगी 38.4 थी ओप्सन हमारे कुश्यन का एक दम साथी का अंसर हो जाएगा 38.4 38.4 बहुत ही अच्छा कुश्यन है वेरी गोड विक्रम सींग प्रिती आदव घरंपाल्स वेरी गोड मुद्गल तीन ता तीन अगस्त का इतनी जल्दी कैसे आगया वहीं छेचल के अध्मिट कार्ड आगे शेचल के आच तो सही बच्छे डाउनलोड कर लो बटा सही बच्छे डाउनलोड कर लो अगस्त सब्सक्राइब अब से कुमार आधिरा देवता है कि हम तो सोच रहे थे यह चल गली थोड़ा टाइम मिल जाएगा चलो बच्छो नेक्स्ट विक्षन इस आंसर बताओ कि अगर कि अगर कि अगर कि अगर कि बढ़िया से देखे आओ बटाओ बाकि जो है आप कि त्यारी पर वरुस्ता रखो अगर आपने अच्छे से पढ़ाई की होगी तो सेलेक्शन हो जाएगा ना सभी बच्छे बटा एड्मेट कार्ड जो है डाउनलोड कर दो और मुझे चारा एक ये लिए वस्तु का क्रेमूले ग्याद करें तो ए ने बी को कोई वस्तु 25 वस्त लाब पर बेची तो 25 पर्षेंट का फ्रेक्शन वान कितना हो जाएगा एक वटे चार लाब पर बेची है तो चार से बढ़कर हो जाएगा पांस लेकिन इनीशल फैनल से मत करो क्योंकि इनीशल फैनल से A से C का रिलेशन होगा जबकि यहां पर जो हमें दिया है वह B का लाब और A के लाब का अंतर दिया है तो हमें B, A का लाब भी निकालना पड़ेगा सब की क्रेमूले बेक्रेमूले भी निकालने पड़ेंगे तो लैट करके करो तो 25 पर्षेंट का फ्रेक् तो एक बटे चार मतलब 20 का लाव हो जाएगा तो बीको आर्टिकल मिलेगा सो में यह आर्टिकल मिल गया बीको सी में सो में और भी सी को यह वस्तु 155 पर वेचता है तो 155 पर वेचेगा तो तो पर 15% प्रफिट निकालेगे तो प्लस 15 तो कितने वेचेगा एक सो पंद्रे में तो सीव को यह आर्टिकल मिलेगा एक सो पंद्रे में तो सीव को यह आर्टिकल मिलेगा एक सो पंद्रे में ठीक है अब क्या क्या रहा है वो बीका लाव और एक लाव से 40 कम है तो बीका लाव पंद्रे एक लाव 20 तो कम है तो कितना कम है पांच पांच रे तो उसने पूछा एक लिए बस्तु का क्रेम मूल ले असी रेश्यू असी मल्टिप्लाइ आठ इसकल टू छैसो चालेश कौन सी ऑप्षन पर बेटा सी ऑप्षन पर यह आप तो आंसर हो जाएगा ऑप्षन सी इस दा करेक्ट आंसर आप दिस्कुषिएंट तो देखते हैं आएंगे सेंटर पर जरू है तो छैसो चालेश हमारे कुषिएंट का अंसर हो जाएगा और तो इस तरह से यह दो को अस्ती जो है एक को क्रेमूल है एका क्रेमूल है सो बीका क्रेमूल करेंगी सो विक्रेमStand ряд तो एक का लाव हो जाएगा बीस और वीग葉ऊ जाएगा और आगर हम मल्टिप्लाइबन करेंगे तो हमारा छहसों चुर्ण कि यह भी बहुत अच्छा कुछन है कि यह भी बहुत अच्छा कुछन ने बता तो जब ध्यान रखना ऐसे कुश्चों में आपको फर्स्ट का लास्ट रिलेशन पूछाओ तो सीधा इनीशियल फाइनल से कर देना है लेकिन अगर बीच में से कुछ निकालना हो आपको तो हमेशा फिर आपको लैट करकी स्वाल करना है जैसे हम कर रहे हैं अभी एक मोबाइल फोन बी को 25 परसेंट लाव पर बेचा बी ने से 10 परसेंट हानी पर सी को बेच दिया पी ने इसके इतने रुपे दिये तो एक आपन ये इसमें देखो इसमें सीधा फर्स्ट परसन का लास्ट रिलेशन पूछा इनीशियल फाइनल लगा दो 25 परसेंट होता है एक वटे चार लाव है तो चार से बढ़कर पांच पहला व्यक्ति ए लास्ट व्यक्ति सी ठीक है बीने से 10 परसेंट हानी पर वेचा तो दस से घटकर नौ दोनों लाइनों में कॉमन काड़ दो पांच से दोबार कर जाएगा चार दुनी आठ नौ इसका मतलब एका आपको स्थी का दिया है 5625 तो नौ कामान दिया आपको 5625 एक कामान निकालेंगे तो 9 से कैंसल आउट कर देंगे नौ पंजे पैंतालिस नौ छे चाववन नौ दुनी अठार है नौ पंजे पैंतालिस हमें एका क्रें मूले पूछा है तो एक आठ रेश्यू आठ मुल्टि कर देंगे तो आजागा आपका 4900 कि इतना आजाएगा भाई पांच हेजार यह आजाएगा पांच हेजार यह आजाएगा पांच हेजार वेरी गूद बहुद बहुत अच्छे विक्रम सीख मनूषाट वी ध्रम पाल बहुत अच्छे वेरी गूद बड़े गूद चलो वच्ड़ नेक्स कुश्यन की तरह आजाओ इस पूश्यन का आंसर मताओ बहूत बढ़ी वेरी सी फास्ट Evangel paralth आप जब जब आपका फर्स्ट का लास्स रिलेशन पूचा होगा तब लेकिन अगर फर्स्ट का लास्स रिलेशन ना पूच की आपको बीच में से कुछ पूचा है तो फिर आपको कुश्चन को लेट करके करना पड़ेगा तो देखो X, Y को एक वस्तू 12 पस्त हानी पर बेशता है Y, Z को 9 पस्त लाप पर बेशता है Z इसके लिए इतने का वक्तान करता है तो X ने कितनी कीमत दी ये भी इनिशल फैनल से कर सकते हो आप लास्ट वेक्टी का आपको दिया फर्स्ट का पूछा है तो 12% 12% का फ्रेक्शन मान कितना होता है 12% का फ्रेक्शन मान होता है 3 वटे 25 आनी है तो 25 से घटकर हो जाएगा 22 फर्स्ट वेक्टी X और लास्ट वेक्टी Z और Y इसे Z को 9 पस्त लाप पर बेशता है तो 9 पस्त लाप तो मतलब 100 से 109 दोनों लाइनों में जो कॉमन है वो काट सकते है आप 2 से 11 वर कर जाएगा 2 से 50 वाँ 25 पंजी 125 बारे सो पचास X का क्रेमूल और Z का क्रेमूल आजाएगा 1199 आपको Z का दिया 21,000 पांट तो व्याती है तो ये दिया आपको 21,000 पांट सो ग्यासी तो एक रेश्यो का मान निकाल लो तो आठ नो बहत्तर 18 बार जा सकता है चैंसल आट कर लो एक काम करो तो 11 से कैंसल करेंगे 108 बार 11 से कैंसल करेंगे 1 वर जाएगा 11,99 11,99 11,6767, 11,42 109 से इसको कैंसल करो 109 से एक बार जाएगा कितना वच्छे का आपका साथ सतासी आठ पार चला जाएगा तो अठारे बार कट जाएगा इससे और इसका पूछा है तो मल्टीपल है अठारा तो जीरू आजागा अठारे पंजे नभे जीरू नो सती सो नो पेहतालिस पांच चार और अठारे चार वाइस किसी बच्छे ने आंसर नहीं किया बहुत अच्छे बच्छे बच्छे चैनल पर पहली वार जुड़ी है सब्च्छे चैनल को लाइक कर लो और जिन बच्छों ने अभी तक सेसन को लाइक नहीं किया सब्सक्राइब करो 900 में एक वस्तु खरीद कर 25 पर बी को बेज देता है इसे दस परसत की हानी पर इतनी में बीज देता है तो बी का लाप प्रसत क्या होगा बताओ बहुत बढ़िया कुशन है बताओ से रचे कि अधि एक वस्तु खरीद कर 25 पर बी को बेज देता है तो पहले आप यह देखो बी को बस्तु कितने में मिली तो बी का क्रेमूल निकालेंगे तो वह एक विक्रेमूल के बराबर होगा 900 रुपे एक का क्रेमूल है और 25 पर बेचा है तो पांच वटे चार से किंसल आउट करेंगे चार दुनी आठ एक वच्छे का चार दुनी आठ चार पंजी बीस मुल्टिप्लाइप पांच करेंगे पांच पांच पा पूचा है कि बीकाला प्रस्त क्या होगा इसे दस परसेंट हानी पर 3050 में सी ने बेचा है तो 10% हानी पर बेचा है तो 10% हानी का फ्रैक्शन नौवटे-1 आपको विक्रेमूल निकालेंगे 9 से एक बार नौ 555 से 150 तो क्रेमूल ला जागा पंदरेंगे इस वस्तू को पंद जैने से को यह आर्टी कल समें मिल आ है और बी ने इसको बीचाया तो देखना बी ने कितना लाव कमाया है 1125 में खरीदा था पंकरगृ कमाया है 1125 मल्टी प्लाव अ一次 कर दीजिये पांस से कैंसल करेंगे नौ वार पांस से कैंसल करेंगे तीन वार, तीन से पच्छीष वार, सो बटे 3, 33, 33, वांसर आ जाएगा 33, क्योंकि उसनिक आए देखो, पूइंट में बताना केवल निकरतम बताना है तो 25 आर सो बटे तीन आ रहा है तो सो बटे तीन का मतलब होता है 33.33 लेकिन हमें पॉइंट नहीं बताना परफेक्ट बताना है तो आंसर आ जाएगा 33 पर्फेन परहता है आपकी स्कीन पर सभी प्यारे दोस्त वाहित पाइस का अंसर बता का प्लें पर्शम्राइब यहां पर आपको एक भी स्कीम प्रॉस्त न loaniliya क्रैम्ले सेम होगा या थो आपको एक क्रैम्ले हानी का दिया हो या फिद्र करेंगे मैं थोड़ा सबस्केट बता हो पिर उसके बाद हम सेलिंग प्राइज दिया है प्रॉफिट का तो सेलिंग प्राइज बराबर होता है सीपी प्लस प्रॉफिट अगर आपको सेलिंग प्राइज दिया है लॉस का तो सेलिंग प्राइज बराबर होता है सीपी मैनस लॉस तो अगर आपको सेलिंग प्राइज प्रॉफिट का दिय सब्सक्राइब फरफिट प्लस लॉस में और अगर आपको दूसरा प्लस दूसरे केस में profit इस case में अगर आप विक्रे मुल्यों का अंतर लोग ये घटाओगी तो ये आपका cut जाएगा इस case में आपका आजाएगा लावों का अंतर P2-P1 ऐसे loss के case में अगर दौनों selling price loss के हैं तो आ जाएगा हानियों का अंतर मेरे कहने का इस पस्त तरीका है इस पस आता है ज़डों profit हो तो उनका अंतर आता है और दोनों loss हो तो उनका अंतर आता है मतलग एक ही वस्तु के अगर अब पहले question को पढ़ेंगे ध्यां से फिर इसके बाद question का अंसर करेंगे कोई दुकानदार हानी पर 455 में कोई वस्तु भीचता है मतलब ये विक्रे मुल्य हानी का दिया है नोट करना ठीक है यद इस वस्तु को रुपे 490 में भीचता तो उसे हानी की 4 गुना धरनाची के बरावर लाव होता मतलब 490 जो है ये लाव का है एक विक्रे मुल्य आपको हानी का दिया है एक विक्रे मुल्य आपको लाव का दिया है और 4 गुना लाव होता उस निस्पस्ट का है हानी का 4 गुना लाव होता तो 25 परस्त लाव प्राप्त करने के लिए उसे वस्तु को कि सीमत पर बेचना चाहिए यह पूछा है तो पहले आपको क्रेंफ निकालना पड़ेगा और 25 परशिन लाव का विक्रेंफ निकालना पड़ेगा तो ऐसे कुश्यों अगर आपको एक ही वस्टू के दो विक्र मुल दी हैं तो आपको इन दोनों का अंतर ले लिना है। इस मैं से इसको घटाएंगे तो 10 मैं से 5 जाएगा 5 वजाएगा 8 मैं से 5 जाएगा तो 3 वजाएगा 35 तो 35 है यह 490 में बैचने से होने वाली फानी दोनों का जोड़ायेगा और उसने इसपस्ट का है कि चार सो 90 वीटता है तो असे हुई हानी का चार गुना धनराथी के बराबर होता है मतलब हनी से लाव 4 उना है तो लाब 4 रिषिय हो जाएगा हनी एक रिषिय हो जाएगे और लाव और हानी का जोड़ हो जाएगा फाच div सबस्क्राइब निकालने के आपके पास दो रास्ते हैं 400 पचपन में बेचने से साथ की हानी हुई है तो क्रेमूल ले कितना होगा तो क्रेमूल ले हानी के केस में हमेसा ज्यादा होता है तो 400 पच्पन में बेचने से 7 की हानी हुई है तो 7 रुपे और ज्यादा में बेचता तो उसको न लाब होता न लाब होता न हानी बात रट का आपका सीपी हो गया 25 होता है एक प्रटे चार और लाव करेंगे तो पांच वटे चार से चार से नहीं कैंसल आउट हो रहा है दो से कट रहा है दो और दो तीन 231 वार पांच का गुणा कर देंगे पांच इक हमँग्स पंदर है बटी दू सी भाग देंगी 2510 264 ट्यांच तुई आजाएगा आपका 2510 एक बची का पंदर है दू साथ 424.5 पांच 570.5 यह उप्षन आपके कुश्यर का एकडम करेक्ट आंसर रहेगा 577.5 जिन बच्चों ने अभी तक सेशन को लायक नहीं किया बटा सेशन को लायक करो पंकज राठ और मनुज यादव सत्वी सिंग बहुत बढ़िया बढ़िया जय हिंद जय जय राधी बटा फीदी यादव बहुत बढ़िया नेनक उंतल वेरी गोड बहुत अच्छे तो ए यह काम तो आप आते ही किया करो जैसी क्लास में आते हो तो रंत लैक किया करो बता इस सब्सक्राइब का अंसर क्या होगा जिन बच्चों अभी तक सेशन को लाग करो जल्दी से वाई किसी बस्तू को प्रणे पर 832 में बेचने पर अर्ज होगों इस सोब्सक्राइब कर लिए और हानी बदाश क्यों प्यूंता है आप एक और तरह से स상्भन कर सकते ही इस पुश्यमें आप Neo निकाल सकते हो और यह सीपी से उतना ही ज्यादा है मतलब इस के इन दोनों के बीच में आएगा कि बीच की संग्या के लिए निकालते हैं और निकालेंगे लेंगे तो आट सो अड़ा तालेस और वटे दो तो सीदा आपको थीपी मिल जाएगा आठ और दो दस जीरो एक साथ यूरी एक बारे सथी और तो बारे सथी वटे दो करेंगे तो आपको पूचा 10% का फ्रेक्शन मान होगा एक वटे दस आनी है तो मैनस हो जाएगा नौ वटे दस निकाल दीजी आंसर आजाएगा नौ वटे दस निकालेंगे तो नौ 436 सथीन चयोगन और 37वन 550 s 6.560 आपके कुन सी ऑप्षण पर विट पहले वाले ऑप्षण पर एकड़्य पर पीषण का एकड़िक एक दम राम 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 वेरी गोड्र वेरी गोड'd वेरी गोड्र सबस्टक्र देळुकर ही सब्सक्राइब सब्सक्राइब aurais-6 हो जाएगा, और, दोनों विख्रे मुल्याउं का अंतर ले लिजी, तो बारे मैं से आठ जाएगा 4 और दो बचा बारे मैं से चार जाएगा 8 और यहां पे आपकी So Minswe तो दोनों लाव और हानी का जोड़ आएगा इसमें दोनों बरावर बरावर हैं मतलब आधा लाव और आधी हानी तो चाहे लाव निकाल लो चाहे हानी निकाल लो वसका आधा कर दो 24-2, 29, 18 और 292 का ही लाव और 292 की हानी होगी इधर वाला Selling Price हमने हानी का लिया है तो इधर लिग लेंगे और इधर लाव होगा एक सोबानव का अब CP निकालने के आपके पास दो रास्ते या तो इसमें 192 घटा दो या इसमें 192 जोड़ दो दोनों ही जगह से CP आ जायगा, तो CP निकालेंगे दो मैंसे दो जाएगा 0, 4 और 640 लेकिन CP नहीं पूछा उतने 10% हानी का विक्रमू ने पूछा है तो 9 बटे 10, 10 से 10 कट जाएगा 9, 4, 36, 7, 9, 6, 9, 3, 57, 5, 6, 7, 8 और जाएगा फस्ट वाला तो आप दो तरह से इसको सॉल कर सकते हो यह तो बिलकुल आपका accurate तरीका हर फूष्यन के लिए तैलाब लाब दिया हो चाए हानी आनी दिया हो चाहिए लाब हानी दिया हो हरे एक के लिए त्यू CA पूल बिल्कुल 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 अधि यहाँ आध ई का बहुत अच्छा कुछ और इस प्रस्न का बताओ प्रस्ट निकांसर होगा जल्दी से बताओ इटा कमेंट सेक्षन में आंसर करो पूल में आंसर करो जल्दी से मुझ से वस्तु को 832 में पर एट से अलाव उस वस्तु 449 में बेचनी पर हुई हानी के बराबर है तो so d6眸ाट कमाने के लिए क्या होना restraint देने बिचन Napoleon चाहिए लbrar तो भी आप डिरेक्टली कर सकते हो भी यामर कर हो poich कर बार भार और और 832 के बीच में आएगा तो 832 प्लस 448 और बटे दो कि करेंगे यह से तो आठ और तो दस जीरो एक आठ आठ चार बारे सुस्टी से में वहीं आजाएगा 640 का सीपी लेकिन इस बार उसने यह पूचा है पिछली वारे स्वी दस परसेंट रहनी का पूचा था तो तस परसेंट लाव का हो जाएगा 11 वटी दस बस इसका 11 वटी दस कर दीजिए 10 दस कर जाएगा चावाल शार साचाचार साथ सो चाट हमारे कुश्चिन का आजएगा साथ सो चार ऑप्सटी अप्सटी इस दा करेक्ट आंसर अंसर ऑप इस कुश्चिन कि वेरी गोड़ वेरी गोड प्रिति आदव ब्रह्मचारी शचे निंदौलिया वेरी गोड नेना कुंतल नीतु सुभात राजपू तारौन बहुत बढ़िया तो आंसर हो जाएगा हमारा डी 30 परशेंट बच्चों नहीं आंसर सही किया है वस पड़ा 100 परशेंट आंसर सही है एक बस्तु को रुपए 1100 बेचने पर प्राप्त करने वाला लाव इसी वस्तु को सास्तों में बेचने पर होने यानी का तीन गुना है तो बारे पॉंट-500 लाव अश्यत करने के लिए स्वस्तू को कि पर बिचना चाहिए इसका मतलब 1100 में बेचने पर प्राप्त तो 1100 लाव का SP हो गया, 700 राव का SP हो गया, दोनों का अंतर लिलू, अंतर आजाएगा 400 और यह जो 400 आजाएगा लाव और हानी का जोड़ाएगा, चार तो लाव और हानी का जोड़ आ जाएगा 11-100 में बेचने से इसको लाव हो रहा है और 7-100 में बेचने से इसको हानी हो रही है और लाव हानी का 3 गुना है तो लाव और हानी का अनपात आ जाएगा 3 अनपात 1 दोनों का जोड़ हो जाएगा 4 तो लाव हो जाएगा आपका 300 और हानी हो जाएगी 100 अब CP निकालने के आपके पास दो रास्ते है यह तो हानी वाले SP में हानी जोड दो या लाव वाले में से लाव घटा तो दोनों जगे से CP आजाएगा तो 700 थो प्लस सो सीपी आजाएगा आठसो या ग्यारे सो मानस थीन सो एजाएगा लेकिन पूछा उतने 12.5 वस्तत लाव अर्जित करने के लिए उस वस्तू का कितने बीचना चाहिए तो बारे पॉंट पाच होता है लाब निकालेंगे तो नोगते आठ आठ कर जाएगा तो आंसर आजाएगा 900 रुपई कौन साफ़िन है पहला वाला नाइन हंड्र रूपीज आपके शुशन के एकदम सथी कांसर रही है रूपीज आपके शुशन के एकदम सथी कांसर रही है वेरी गोड वेरी गोड चौवालीस पर्षेंट बच्चों ने अंसर सही किया है इस वार भी गलत कर दिया इतनी जल्दी क्यों करते हो अब की बार हंडेट पर्षेंट आंसर करना पूल में ठीक है 100 पर्षेंट नहीं त बच्चों ने से सवाव्य नीकिआ जल्दी से जन्व बैंसे अवी तक सेसे ृइसे इस लाइक नीकिए सेसन को लाइक करो जल्दी से यह इस वार भी बच्चे ज्यादा स्यादा करेक्ट आंसर करना ठीक है आपको आरामसे मैं 20 टेकन का ताइम दे रहा हूं आपके पास 20 से कि एक वस्तू को एक सब अंदरें बेचने पर हुने वाला लाव इस बस्तू को एक सो चार में बेचने पर हुई हानी से 20% अधिक है पिने पोसु को में यह invari उनgewीं को पुरसतoda अधिख है क्या लाव अधिख है लाव अधिक है वीस परसेंट हानी से तो वीस पर चामी परिक्शन मान एक बटे पांस है अधिक हो जाएगा तो छे बटे पांस आपके आफिक आपके cleaned है हानी इस लिएक का रस сят गौणी निखालने के आपके पास दो रास्ते Subscribe या तो लाव वाले को लाव में से घटा दो या हानी वाले में हानी को जोड़ दो तो CP आ जाएगा आपका 109 109 की चीज को 130.8 में बीचा जा रहा है तो अब प्रॉफिट होगा हमें इस पस दिख रहा है ज्यादा में बीचे को तो प्रॉफिट होगा तो कितना प्रॉफिट होगा 21.8 प्रॉफिट होगा कितने पर 109 पर और मल्टीप्लाइब 100 मल्टीप्लाइब 100 तो यहाजागा एक तीस सो असी बटे एक सो नो एक सो नो से दो बार कट जाएगा तो 20 हमारे प्रॉफिशन का आंसर हो जाएगा 20 कौन सा आप्सन होगा बिटा डी कि 20 ता करेक्ट अंसर आप इस सुष्यन जिन बच्चों ने बिटा सेशन को लाइक नहीं किया अभी सेशन को लाइक करो जल्दी हाँ आप यह लेकिन 25 लोगों ने सीखिया 50 परशंट ने भी आंसर किया है और संडी है मैं आप मैंने कहा था कि 50 परशंट करो और मैंने सुचा आपने 50 परशंट का जो टार्गेट है वह गंपलीट कर लिए लेकिन आप तो और नीचे किसा गया है अभी तब पेंदिस जालीज जा रहा तब 25 परशंट राइट कर रहे हो वही विक्रम सुभास धरम बाल बीटा सही से करो आंसर है ना चले इसवार करो सही से इस वार एबब करना अंडेट परशंट से ठीक है जिन बच्चों ने सैसन लाइग निकिया सैसन को लाइग करो जल्दी पोल में आंसर करो तक सही बच्चे पोल में आंसर करो और स्ट्टेंट्स किसी बच्चू को 8800 में बेचने पर होनी बाला लाव इसी वस्टू को 7200 बेचने वाली हानी की राशी के बराबर है या दिस यह नौच जाट शाहेशंव में वीचैजently टला ना 香र बता हो आपके पास 10 सेकेंड का समय है प्यारे बच्छों बताओ जल्दी से अंसर पुश्य नमबर 20 का अंसर सभी बच्छे सही बताएंगे ठीक है गलत नहीं जाना चाहिए कि वोट करो जल्दी से पोल में वोट करो तो किसी वस्तु को 8800 में बेचने पर होने वाला लाव इसी वस्तु को 7200 में बेचने पर होने वाली हानी की रासी के बराबर है तो 8800 रुपे में बेचने से होने वाला लाव और 7200 रुपे में बेचने से होने वाली हानी की रासी के बराबर है और चाहूं तो आप सीज़ा निकाल सकते है उसमें लाभानी भराबर है तो यह डिफ्रेंस लेकि निकालएगा तो ड्वल जीरो 16 अजायगा ब्राबर ब्राबर है तो 800 का ही लाभ होगा आठ सो यही आणीहार था और चाहए में 800 जोड़ दो प्रस्त करिया होगा लगार पर आठ जार पर और मुल्टिप्लाय सो तो सोले पंजी असी पांच वार जाएगा पांच से कंसल करेंगे वीस वार तो हमारे कुश्चन का अंसर आजाएगा 20% 20% कौन से ऑप्षन पर है पहले बाली ऑप्षन पर यह ऑप्षन आपके कुश्चन का एकदम सटीक एंड एकुर 24% अब इस वार का टार्गेट है आपका 75% ठीक है 75% एवब आंसर सही करने ललेत कुमार सचिन मनुद्ध ठीक है सभी ध्यान रखना मिटा सभी बच्चों के लिए और जिन बच्चों ने सैसन को लाइक करो चलो बताओ इस वार आपका जो आंसर है वो 75% एवब बच्चों क सभी बच्चे पोल में आंसर करो जल्दी से और अब की बार आंसर आपके सही जाने चाहिए 75% से एवब एक बस्तु को 13,400 में बेचनी पर प्राप्त लाव उसी बस्तु को 11,600 में बेचनी पर हुई हानी की राशी के बराबर है जैसे 14,750 में बेचा जाता है तो लाव क्या ह बता हो रुपे में लाव पूछा है अफी बार परसेंट में नहीं पूछा लाव रुपे में पूछा है 13,400 फॉर एन आर्टीकल दा प्रोफिट अर्टीकल अर्ट अन सेलिंग दा सेम आर्टीकल फॉर 11,600 इस इकल तो अमांट आप लोस इंकर्ड उन सेलिंग इड वाट व और 11,600 में वेचने पर हानी के बराबर है तो दोना बराबर है तो सीधा जोड़कर आजा कर दो CP आ जाएगा अगर लाव हानी बराबर है तो डारेक्ट CP निकाल सकते हो आप डवल जीरो छे और चार दस जीरो एक चार और एक पांच 25,000 बटे दो 25,000 बटे दो करेंगे तो 12 500 का CP आ जाएगा और SP दिया है 14,750 तो 14,750 में से इसको घटा दो तो आपका प्रॉफिट आ जाएगा तो 0522,250 का प्रॉफिट आ जाएगा तो हमारा लाव आ जाएगा बाइस तो पचास कौन से ओप्सन पर है डी ओप्सन पर देखते हैं बच्चों कितने बच्चों ने आं सभी आपको आपको 75% से अब आंसर सही करने ललित कुमार जानवी पंकज अरुन बहुत अच्छे बहुत अच्छे चलो बच्चों ने सैसन लाक करो जल्दी से चलो इस कुश्यं का आंसर बताव जल्दी से इस कुश्यं का आंसर 80% एव इस्ट्ट्येंट का सही होना पूल में वोट करें सभी बच्चे 80 परशेंट यह वो बच्चों का सभी होना चाहिए वड़ा जो को पढ़कर देखते हैं किसी वस्तु को 8589 में बेचने के बाद प्राप्त लाव इतने बेचने से हुई रहनी के बराबर है तो लाप प्रतिसत ग्याद के लिए लाप प्रतिसत बताना है आपको इसमें कितना है लाप प्रतिसत अगर 8589 में बेचने के बाद हुने वाला लाप और 6341 में बेचने के हानी के बराबर है तो चाहिए लाप का परसेंट पूछ ले चाहिए हानी का परसेंट पूछ ले दोना ही बराबर आते हैं तो पहले तो आ जाएगा 8589 और प्लस 6341 और दिवाइड वाइट टू कि नौ और एक दस दी रो एक 57 बारे दो एक आठ और एक नौ 8 और 64920 डिवाइड वाइड वाइट टू करेंगे 2714 248 262 चोह 760 का CP नहीं पूचा आप से लाब पस्तत पूचा है तो बेचा कितने में प्रॉफिट हुआ है तो नो तात मैं से जाएगा एक और एक इतना प्रॉफिट हुआ है ना और कितने पर हुआ यह प्रॉफिट यह प्रॉफिट हुआ आपका सब्सक्राइब करेंगे तो दो ती अच्छेज़ों साथ चाहिए तीन सो तेतर से सीधा सीधा आपका तीन बार गट जाएगा तो तीन पांच 15 परचेंट कालाव हो जाएगा जो कौन से ऑप्सेंट विटा बी ओप्सेंट पर दी ओप्सेंट आपके कुछन का एकदम से आंसर कितने बच्चों ने पूल आंसर सही किया है हारे कि क्या कर रहे हो भाई 25 25 25 24 गलाथ तुम से बढ़ने की कहा हो तो यह बताओ कि कम की कहूं इस बार इस वार यह कहूं कि करना चाहिए तो करना चाहिए जिन बच्चों ने बी आंसर किया वह करेक्ट है कि चलो कि नेक्स्ट बता इस मिश्चन का अंसर बताओ यह बढ़िया बताओ जल्दी से चलो कि इसका आंसर विटा आपको 80% एवब करेक्ट करना है ठीक है गलत आंसर मत करना कोई भी स्टुडे करो सही करो करेक्ट ठीक है गलता करने को बस्तो को पंद्रेशी में बेचने पर प्राप्त लाव उस्वक्त्व को दो मतलद धोमनां में यह वह बता यहां भी profit हो रहा है यहां भी profit हो रहा है और पहले वारा profit इसका दुगना है तो बस तुका क्रेम उले पूछा है अब यहां पर ध्यान रखना दोनों ही selling price लाब के दिये हैं करें पहला selling price लाब का तेर्षब का दूसर लाब आफ दोनों का अंतर ले लीजिए है दोनों का डिफरेंस ले लीजिए तो पंद्रे तेरे सो पचास का डिफरेंस लेंगे तो कितना आ जाएगा एक सो पचास और एक सो पचास जो आ जाएगा दोनों केसों में लाबों का अंतर आ जाएगा मतलब पहले वाले केस में हुने वाला लाब दूसरी वाले केस में हुने वाला लाब उसमने इस पस्ट का है कि लाब इसको जो प्रॉफिट होगा वह वह थींसों का तो सी पी निकालेंगे तो इसमेंसे थीं सो सब्सक्राइब फॉप्स पर प्रॉप्स पर इग्डम सफॉप्सें और यह कुछा जे कि तेरहन सो पचास पलस्पाइस गड़वड कर दिया आपने गड़ के दि लिए इतना फोल गलत गया आपका आपका आपको आपने यह नहीं पर दोनों ही लाब दिए होते हैं तो लाबों का अंतर आता है हानी दिए होते हैं तो हानियों का नंतर आता है और लाब का ыпर हानी दिया लाब हानी जोड़ educator लाहीं विंद प tark तो यहां पर लाव 300 का हैगा यहां पर 150 का हैगा अब या तो इसमें से 150 गटा दो या इसमें से 300 तो आपका सीपी आ जाएगा बारे सो इस दैट किलियर तो अल्डा स्टुडेंट्स ओके चलो इसकूशन का अंसर बताईए एक बस तू को चाहर सो चाहर सो तरानवे पॉंट्ट शेवेशने पर प्राप लाव इतने वेशने पर उने वाली हानी राशी बीस पर्शेंट अजिक है ऐसे कुश्यन तो कर लिए इनको मटाते जाते हैं ना बहुत सारे कुश्यन इस तरह के हो चुके हैं लाव आनी वाले चलो बच्चो यह आपका टाइप फिनिस होता है इस कुश्यन को सॉल करो फिर अभी जो है दूसरी पीडिया पैड़ करते हैं इस कुश्यन का अंसर बता जल्दी से तभी बच्चे इस कुश्यन का अंसर करो पीडिया फिर अगली आड़ करेंगे ना अगर टाइम लगेगा फिर आपको इससे अच्छा बेटे ठाले क्या करोगे कुश्यन कर लो कुछ करने से क्या फायदा है अगर बताओ अगर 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 करने कर दो कर लेते हैं आगे वाला टाइप की जो पीडिया को भीजी नहीं है अभी टाइप इसने कोई वात रही चलो इस विश्शन का अंसर बताओ सभी अच्छे इस मच्छोन अभी तक अंसर नहीं किया जल्दी आंसर बताओ पोल में अंसर करना विटा ठीक है देखो एक बस्तु को 493.6 में बेचने पर प्राप लाब इसे तो लाव और हानी का जोड़ा जाएगा तो पॉइंट 6 तीन में से दो जाएगा एक नौ में से तीन जाएगा छे एक सट पॉइंट 6 एक सट पॉइंट 6 एक सट पॉइंट 6 लाव और हानी का जोड़ा जाएगा ठीक है अब वह गयारा बीस परसेंट अधिक है लाव हानी से तो बीस परसेंट जाएगा एक रेशियो कमान बराबर हो जाएगा एक रेशियो कमान निकालेंगे तो 5.6 अब चाहे आप हानी निकाल लो जाएगा तो 5 प्रेशियो कमान 5 पॉइंट लेकिन आपको फसना नहीं है तो 441.5 पर आपको हानी होगी सीदी सी बात है आपका सीपी ज़्यादा है अगर विक्रमूल कम है तो हानी होगी कितनी आनी होगी इस में से इसको घटाईए तो यह जाएगा पॉइंट पांच नो में से एक जाएगा आठ और पांच में से चा सब्सक्राइबर गारे तो आठारे पॉइंट पांच की हानी होगी 460 पर मुल्टीपला ए10 सो जीरो से तो यहां पर है चालिस आजएगा एक सफ़ पिचा सी बटेच फालिस देख़ों कितना जा रहा है साथ-चार ऐस तो बहुत ज्यादा चला जाएगा साथ-फशा याज आजाएगा साहर है एक सब्सक्राइब टो चार से 24 पर्षेंट के आजाएगा और संसी ने तो आप दिवाइड चार बार देगे देखिए चार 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 दो तो तो अठार है तो अठार पॉंट चार के आसफास आ रहे हैं सही है उसने करेक्ट डेसिमल प्लेस तक उचा तो आंसर आजागा 4 परशेंट बताइगे कितने बच्चों ने आंसर तहीं किया इसका तार होगा वेरी गोड और संसी पोल में तो मात्र 26 परशेंट आंसर बच्चों ने सही किया है तो अधिवार और बताना बिल्कुल बेटा बिल्कुल बताएंगे देखो यहां पर एक परसेंट अधिक है हानी से छह पांच रिश्य हो जाएगा दोनों का जोड गया रहे हो जाएगा गया रिश्य कमान एक सट पॉइंट च्छे तो एक रिश्य कमान पांच पॉइंट है हमने लॉस निकाल लिया मुल्टिप्लाइपांच पॉइंट है 28 मतलब 432 में बेचने से तर प्यारे भाई दोस्ट जल्दी से बताएंगे वाट इस दा आंसर अप दिस प्यूटिफल कुश्यों जिन बच्छों ने से साल लाकनी के लिटा सैसन को लाकरो पॉल में अंसर करो जल्दी तो जल्दी से पोल में अंसर कर ये सभी अल इस्टुदेंट्स सब इस्टोरेंट्स पोल में आंजर करो बताई इस कुछिछन का अंजर बताई बटा सभी बच्छे तुझे को क्या का गया है जरा कुछिछन को समझने पड़ते हैं एक बस तू को 440.8 में बेचने से लाब हो रहा है इसको और 216 में बेचने से हानी हो रही है दोनों का अंतर ले लो तो पॉइंट आठ 6 में से 6 जाएगा जीरो चार में से एक जाएगा तो तीस पॉइंट आठ लाव और हानी का जोड़ आ जाएगा उसने का लाव 20 परसेंट अधे बच्छे बटा बैट जाएक रहो बाकि जिन्हों जिन्हों को पढ़ते हैं एक दुकानदार ने दो वस्कों में से परते को 9000 चार्ट तर में तो देखो यह कुश्यन का पहले मैं आपको कंसेट पाता हूं कंसेट क्या होता है किस तरह से इन कुश्यनों को सौल करते और कैसे कुश्यन आपके पीपर में बनेंगे तो किस तर जब आपको दो वस्कों के विक्रे मूले बराबर दिये हों पहली वस्कों का विक्रे मूले दूसरी वस्कों के विक्रे मूले के वराबर दिया है पहली वस्कों पर होने वाला लाब पत्सत और दूरी वस्कों पर होने वाले हानी पत्सत के समान दिया है तो ऐसे केस में हमे हमेशा लॉस होगा मैं आपको यह तो बता रहा हूं ट्रिक की बाद मैं आपको इसका किस तरह से ऐसे कुश्यनों को आप सौरू करोगे ठीक है प्यारे बच्चों तो अगर देखो लाव और हानी समान हो हो एसकी समान हो तो ऐसे किसमें हमेसा हानी होगी हानी का परसेंट निकालेंगे तो जो परसेंट आपको दिया उसका वरक करके सौ से भाग दे देजिए अब इस कुश्यन को पढ़िए आपके मतलव का है कि नहीं दोवस्तों में से प्रतेक को करने आपको 2-7 और हानी का परसेंट निकालेंगा रिए उसका वरक करके 1-100 कितना होता है नाइन पर्सेंट लॉफ यूप्शन इस दा करेक्ट अंसर अंसर हो जागा भी जिन बच्चों ने बेटा सेशन लाइक नहीं किया सेशन को लाइक करो अच्छा पोल किया 10 स्टुएंट्स ने हमारे ने आंसर किया जिसमें से बी ऑप्टी परशेंट ने किया बहुत बच्या आज की परफोरेंस आपकी अच्छी रही सबसे पहली वाली बाती आगे देखते हैं आगे आप 100 परशेंट बढ़ानी का प्रयास करोगे है ना बिल्कुल कर रहें किया है नहीं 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 रीत विटा यह एक्स प्लस वाय प्लस एक प्लस यह पॉन हंडेट से नहीं निकल यह तो यह से बचना है आपको एक्स प्लस वाय एक्स वाय पॉन हंड्रेड नहीं लगाना देखोमे एक बार ओर बैख जाता हूँ अगर आप यह से कंसेफटो इक वर मत करना ऐसा मत सोचना कि उस से किया है थे प्लस एक्स यह पन हंड्रेड जो लगता है वह हमेसा तब तो यहां पर ऐसे नहीं बाखी कंसेप्ट के लिए अगर कुश्यन आएंगे तो बताऊंगा किस तरह से हैं ठीक है चलो बटा इस कुश्यन को देखो इस कुश्यन का अंसर बताओ इस पर भी आप डारेक्ट लगा बता सकते हो परतेक को 9,649 रुपए में दोवस्त में बेची आप कहोगे सर यह कुश्यन x plus y x y f100 से होतो रहे हैं यह कुश्यन हो रहा है कहां पर गडबड होगी वह मैं आपको बताऊंगा जब 2-0% समान हो तो चाहे उसको आप x plus y x y f100 समझे लो चाहे कुछ भी समझे लो लेकिन जब यह दोनों पर percentage अलग-अलग लावानी होता है त तुछ को समझके पड़ो ट्रिक केवल कहां तक काम करेगी वह मैंने बता दिया जब दोनों बराबर हो वहीं तक काम करेगी जब यह वाले दोनों परसेंट बराबर हो 19% लाव 19% हानी और यह वाला सेलिंग प्रैस समान हो तभी तक यह काम करेगी इसमें हमेशा लॉस होगा अगर लॉस का परसेंट निकालोगे तो लॉस का परसेंट आएगा 19 के स्केर वट इसो नॉक रुनिस का स्केर पार तीन सो इकस्ट होता है तो आए तो आजाएगा 3.61% परसेंट लॉस परसेंट लॉस से अपर बिटा डी ओक्शन पर लो कितने बच्छों ने आंसर किया है कि बताइए नंद किसोर प्रीती सभीवच्ची बताएंगे अंसर क्या होगा बहुत बढ़िया जब परसेंटेज अलग अलग हो तो क्या करें आप देख रहे होंगे दोनों जगे परसेंट अलग अलग है एक पर 31 परसेंट लाव है दूसरी पर 29 परसेंट की हानी है तो पूर वर्क करके सव कर दो एक ठ्रिक आवल क्वूंसी कुष्चन ऐसे जो ट्रिक से इक पर देखें दोनों का विक्रमुली समान है यहां तक सहीं है लेकिन एक हो अगर लाव हानी समान नहीं है तो अब आप डार्यक्त रिक आप आप यह नहीं सोच सकते हैं यहां पर जातर निए तरीका तब बताया था जब कोई डाटा लगातार वड़े लगातार कम हो या otypeset multiply में दो राजियों लेकिन यहाँ पर रद्दीय है ना लगातर कमी और आपकाई मैं कोई संख्या में कोई आई क्यूस्टन को फिर अगर यहाँ पर दोनों पर्सेंटेज अलग लगा जाए तो फिर आपको इनके ratio बनाके solve करना पड़ेगा तो एक बस्तू को 31 वस्त लाब पर बीचा गया तो plus 31% profit अब यह जो मैं बता रहा हूं यह concept चोली बता रहा हूं चाहे लाब हानी चाहे SP CP बराबर हो चाहे SP बराबर हो चाहे कुछ भी condition आ जाए यह हले सो concept है हर जगे काम करेगा अलग अलग हों चाहे सीम हो हर जगे यह काम करेगा 31 Plus लाब है एक सो depress バख 10 8LP pressures हो जाए गा हो ये पह весed का क्रेयम आदा हो जाए है दूसरी बस्तू को 29 रम नहीं और विच सानि चे आ जा रहा है तो 29 पर्सेंट हानी मतलब माइनस दोनों के समान नहीं अलग अलग हैं इनको समान करना पड़ेगा इधर इधर मल्टीप्लाइ करना पड़ेगा एक से खेफ्टर का तभी सीम होंगे दोनों तो बस हमें तो क्रेम उल्यों कान पाच चाहिए क्योंकि उसने का है अच्छा पूरे लिंदिन का लाभानी परसेंट पूछा है तो हमें टोटल सीपी भी चाहिए टोटल सीपी चाहिए कि दोनों को एड़ करेंगे तो डबल जीरो एक और एक दो भी सज़ार दो सो यह तो गया टोटल सीपी और अगर आप लाभ देखोगे या हानी हुई कि लाभ तो यहां पर 31 रेश्यों का लाभ था और मल्टीप्लाइक एत्तर करेंगे तो इतने का तो प्रॉफिट हुगा यहां तो प्रॉफिट हुगा एक एत्तर मल्टीप्लाइक अगर एक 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 और तीनों सात ग्यारा एक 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 लिए यहां पर तो प्रॉफिट हुगा आपका बाइस सो ग्यारा का देखो क्या हुगा यहां पर आपको हानी ओर एक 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 तर ने का लॉटप्लाइक एक हम उजाएगा और जायंगी किनी-एक और यहां यह जाएगा नौमें यह जाएगा आठ दो बारह सटाथी की हानी हो जाएगी और बीस अजार दूसो पर हानी का प्रस्ट निकाल दो हानी का परसेंट आएगा बारहस तो अठासी बटे 20 two one 802 कि इसमेंस करेंगे आठ यह रहा है न यहां पर मल्टीप्लाइ करेंगे एक से कट्रीज दौनों के विक्रेमुले समान है तो 31 गुणा करेंगे और मल्टीप्लाइ 29 से कम 29 गरवड कर दिया यहां पर बैटाई मल्टीप्लाइ गरवड हो गया ना 29 गरवड हो गया ना 29 यह एक साथ में से दू जाएगा पांच अफा थाट यहां था कट गया धो से एक सो एक बार कट गया 7.91 परसेंट लॉस लॉस हो रहा है तो लॉस ही आएगा गेन वाली आंसर तो हो नहीं सकते और यहां पर भी हमने कीवल सेवन से पता चल गया कि कौन सा होगा तो 7.91 परसेंट आपका क्या आ जागा बटा लॉस आ जागा स्विशन जैह हिंद बीटा सत्वी सिंग मोहित 6.99 नह स्वेरी गोड वेरी गोड तो यह जीज ध्यान रखने है आपको कंसेप्चली सॉल्ल करना एक्स प्लस वाई एक साइपन हंड्रेट नहीं समझना इसको नहीं तो गड़बड हो जाया का काम एक्स प्लस य एक साइपन हंडेड लगा वे तो नहीं आए तना नहीं करके देख लो अगर समझ में नेक्स प्रिशन पर आजब इस तुशन का अंसर बताओ सभी बच्छे जल्दी से फास्ट वस्तों में से प्रतेक को 620 में बेचता है एक को 24 परशेंट लाज दूसरी को 24 परशेंट हानी तो यह तो 24 का 560 560 5.60 परशेंट लॉस्त विदाउट पैन प्रिशन को आप जिन बच्चों ने अभी तक सेसन लाइक निका सेसन को लाइक करो जैसी आप लास में आतो सेसन को तुरंत लाइक कर दिया गरो जैसी क्लास में आतो हमारे कुश्चन का अंसर क्या हो जाएगा विदा 5.76 परशेंट चलाने की आवज़्यक्ता नहीं है इस कुश्चन का अंसर बताओ चलो जल्दी से फास्ट बहुत आसान प्रस्ट नहीं यह भी यूपी पुलिस के बहुत आसान कुश्चन है जो यूपी पूछे आता है पीडिया बेटा आपको मिलेगी टेलिग्राम चैनल पर डिस्क्रिप्शन में जाईए या तो मॉबाइल न दो कलाई घडियों में से प्रतेक को 1980 में बेचा गया एक कलाई घड़ी दसवसत लाब पर बेची गई और दूसरी दसवसत हानी पर बेची गई तो पूरे लेंदिन का पायणाम क्या है तो बड़ी आसान सी बात है एक को दस परसेंट लाब पर बेचा गया एक को दस परसेंट हानी तो पूरे लेंदिन में एक परसेंट हानी हो जाएगी लेकिन उसमें परसेंट में आप से उत्तर नहीं पूछे यह एक परसेंट हानी हो जाएगी तो एक परसेंट का 1980 दिया है प्रतिक का तो दोनों का हो जाएगा 1980 गुना दो तो 99 रेश्यो का मान आपको बराबर दिया है 1980 गुना दो क्योंकि यह जो निकल के आएगा ना यहां पर जो सीपियास की आएंगे दौनों के मिला के आएंगे दून्यान वैसे कैंसल करेंगे 20 वार एक रिश्यो का मान आजागा बीज़ूनी 40 वहीं आनी है तो 40 रुपे की हानी हो जाएगी 40 रुपीज कर लेना है सो अ लॉस ऑफ 40 रुपीज तो हानी कितनी हो जाएगी बटा 40 रुपे की 99 लॉस पीति आदम 99 लॉस कैसे हो जाएगा बटा एक पर्षेंट का लॉस होगा तो गेन वाले अंसर तो हो इसकते और एक पर्षेंट का लॉस होगा तो यहाँ से आपको अभी तक सेसन लैक नहीं किया सेसन को लैक करों कि एक आदमी चालिस अजार पांसवाइब तालिस प्रतेक की दर से दो लैप्टाउब बेजता है जिसमें से एक पर उसे 24 परस्त लाव होता है दूसरी पर 20 परस्त हानी होती है तो उसका फुल परणाम लावानी परस्त बताओ तो यह भी देखो आपको SP तो बरावर दिया है लेकिन समस्या यह है कि एक पर होने वाला परसंट हानी परसंट अलग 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 दिया है तो बेसिक से स्टॉल करना पड़ेगा तो 24 परसंट का लाव होता है तो 24 परसंट का फ्रेक्शन मान हो जाएगा 6 बटे 25 कितना हो जाएगा छाह रिश्यों दूसरे पर 20 अट हानी होती है वीस परसंट हानी मतलब एक वटे 5 अनी वी तो मैनस हो जाएगा पांच-1 चार वटे 5 उसने सबसक्ष परतिक को इतनी में बेशता दो दोनों के विक्षर मुले बरावर है दोनों के विक्षर मुले ना को व 12 और इसका CP आजाएगा 100, इसका S की आजाएगा 124 और CP आजाएगा 515, अब देख लिजिए, वो किल प्रतिसात लावहानी घ्याद कीजिए, तो फुल पर्सेंट लावहानी पूछा है, तो पहले तो टोटल CP निकल लो कितना है, तो टोटल CP आजाएगा 155 और 100 दोटोपच् का, तो overall loss हो जाएगा 7 का, तो 7 का loss हुगा है 255 और multiply 100, 5 से cancel करेंगे 20 वार, 5 से cancel करेंगे 255 और 151 बार, तो 140 बटे 51 परसेंट, 152 एक सो दो तीन करेंगे तो ज्यादा हो जाएगा, तो टू पॉइंट कुछाएगा तो यह खतम करो पहले तो, यह दो बचे, तो यह दो बच हो जाएगा, तो 3 बार नहीं सात बार चला जाएगा, 755 परसेंट, 2.75 परसेंट, 2.75 परसेंट, आंसर करो बिटा, सभी इस्टेंट आंसर क्यों नहीं कर रहे वाई, आप लोग फोल में, तो आंसर हो जाएगा आपका D for Delhi, तो किसी ने आंसर ही नहीं किया, सब ने गलत किया चलिए बच्चों, नेक्स्ट की तरफ आजाओ, इस्टेंट का अंसर बताओ, सभी बच्चे आंसर बताओ, क्या होगा, करणजाट, भारती, राच्पू, सभी बच्चे बताया करो, हर कुश्यन का अंसर पूल में किया करो, सभी बच्चे, इस व्यक्ति नवक्ती नौन करो भी बताओ, थी हो करे लाव होते है, तो होने वाले पुलाव या, हानी की घळणा की चलिए, सब्सक्राइब तो एक व्यक्ति नौहजार नौह सब्सक्राइब के मूले पर दो बसक्राइब उसे एक वस्क्राइब होता है दूसरी पर पांच पर्शेंट हानी होती है उसे होने वाला कुल लाव या हानी की गड़ना कीजिए यह तो एक पर्शेंट लाव होता है दूसरी पर पांच पर्शेंट की खानी होती है पर पांच पर्शेंट का प्रचिट है एक पर यहान न नहीं पहर हो नहीं सकता तो यहया दो प्लीट कर लिजिए याए meu वा الب उफ पर लॉस तो हमें इसका मतलब टोटल लॉट्ट होगा एक रेश्यू का टोटल सीपयो का चार्ट हो का यह टोटल लॉस होगा आपका और यह टोटल सीपी होगा तो SP कितना हो जाएगा तो 400 में से कटा दो 399 और 399 रिश्यो कमान आपको बराबर दिया है 9975 गुणा 2 क्योंकि एक का इतना SPN तो दोनों का गुणा 2 हो जाएगा जाए बस एक रिश्यो कमान निकालेंगे एक रिश्यो कमान आजागा 992 को बटे 3099 रिंसे केंसल करेंगे एक São 3 3 इस दो बार जादा चला जाएगा तो बार जाएगा एक रेश्यू का मान हमारा बराबर हो जाएगा दो तो मल्टीप्लाइम है इसमें 266 और तीनसों बत्रीज़ मैं से गटा जाएगा अच्छे कितना कॉपी हो जाएगा पांच और तो यह कितने बार ना कॉपी ना रिस्वीज्य करक्या हो जाएगा 50. सबस्राइब कि अचाथ कर नहीं हो जाया थो कि आप सर्पे लॉफ्सुन से ओगा तकाल लिए तो नहीं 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 किया तो किसी नहीं थी mm कि अभी वच्छे तो कि लगा रहे हो और प्रुपे का लॉस हो जाएगा या आप चाहो तो अलग अलग करके सॉल पर सकते हो जैसे एक पर दस परसेंट लाव है दूसरी पर दस परसेंट आनिया तो सीपी एस पी का रिशियो बना लो सबका अलग अलग ऐसे भी सॉल कर कि जैसे कि एक पर पॉंच पर्षेंट का स्वर्ट अलग है एक पर परश्रेंट का मतलब प्लस 5 परत परशेंट पांस एक बटें दीस हो जाएगा तो इक किन वरैंपी सो जाल आट गये हो जाए गा यह उन्हीज का यह वन्हीन कि रिए स्थी आन्ग तोटल सीपीएसपी और क्रॉफिट एक पर पांच पर्सेंट की हानी है तो मैनस 5 पर सेंट पांच पर सेंट कितना हो जाएगा एक वट्टे 20 तो हानी है मैनस हो जाएगा उननीस वट्टे 20 है यहां पर दूसरी बस्तू का विक्रम मुल औहानी ऊजाएगी एक दौनों के विक्रम मुले तो यह समान कर दौनों के विक्रम मुले समान है थो समान कर लो यहां मल्टीप्लाइ कर दो 19 गर्ण मल्टिप्लाइ 19 मल्टिप्लाइ 19 यहां मल्टिप्लाइ कर दो 21 का मल्टिप्लाइ 21 की हानी हो गई इतने की दो रेश्यों की हानी हो गई और 9975 एक वस्तु का एस्पी और एक एस्पी कितना माना है 19 गुणा 21 तो एक रेश्यों का मान निकालेंगे तो आजागा 9975 बटी 19 गुणा 21 की तो केस का जया थे केंसल आर्ट करेंगे 3 से सात वार कर जये गा इन से केंसलाट करेंगे तीन.. के मैं यह राथ एक लम ऐसला प्रवस्त। तो कैसे भी कर लो बात वही आनी है आप अलग अलग सौल करके कर लो चाहिए दोनों का टोटल लावानी निकाल के कर लो इसका मतलब कैलकुलेशन वीक है तो टाइम ज्यादा लगेगा टाइम ज्यादा लगेगा तो समस्य आगी पेपरवर पूरी कुश्चन अटेम्ट नहीं नहीं कर पाओगी तो टाइम को तो बचाना ना विटा और इसका देखो इलाज यह है कि जतनी ज्यादा पूश्चन लगाओगे जतनी ज्यादा प्रेक्टिस करोगे उतना ही आपका यह कब मुता चला जाएगा यह बताओ यह बढ़िया कुश्चन बताओं ज्युश्च बताओं पिडाओं गरी ज्यूश्च बताओं विटाओं ज्युश्च बताओं यह बढ़िया क्या होगा हिस्विश्च फूश्चन का अंशंटाओं अभी ने 624 में दो बसकों खरी दी उसने एक बस्तु को 14 पर बेचा और दूसरी बस्तु को 14 पर बेचा या दोनों बस्तु के विक्रमुले समान है तो उनकी लागत मुल्यों में क्या अनतर है अभी पेड आरे 624 बोर्ट टूर इतम्स इस फोल बन आर्टिकल अट अलॉस्ट इस सेलिंग प्राइज और बोर्ट आर्टिकल इस सेम देन डिफ्रेंस इन देयर पॉस्ट प्राइज है तो अभी ने 624 में दो वस्तु में खरीदी है तो इसका मतलब दो वस्तु का क्रेमुल्य है ये टोटल 624 रुपए मिलाकर एक उसने 14 पर बेचा दूसरी को 14 पर बेच कौनों के विक्र मुले समान है ये तो कंफर्म है किसमें हानी होगी लेकिन हानी का परसेंट उतने पूछा नहीं आपसे उतने तो लागत मुल्यों में अंतर पूछा है तो आप तो रेश्यो बनाना पड़ेगा तो पहली बस्तु को 14 परस्त हानी पर बेचा गया है तो 14 पर और दूसरी बस्तु को 14 पर पर बीचा गया है कि उतको दोनौर रच्यो बनाने के बाद आप देखे किया मुल्या पहले मुलया है तो पहली बक्रम यती तालिस और सबुटी बस도 का विक्रमुल राया सथां पार Васου की का घीए स्थालींud लेकिन आपको डरना नहीं है, किवल अपनी concept का ध्यान रखना है, तो दोनों बस्तों को विक्रे मुले समान है, लेकिन यहां तो यह समान है नहीं, और सबसे बड़ी समस्या, यह प्राइम नमबर और है, तो सीधा multiply करने से सीम हो पाएगा, अगर हम सेलिंग प्राइस को सीम कर hè गेंगे, तो यहां पर multiply करना पड़या अगर हमें यहां पर करना है तो यहां पर multiply करना पड़ेगा 43 का, 43 का यहां एक रेशो का मान निकालने के लिए आपको खुल क्रेमुले दिया है, अंतर पूछा है, तो कुल क्रेमुले देखो यह हो गए है को हुआ इसपुकर मों लियों का रेशयो निकालेंगेे तो पहली बस तुका जाएगा 57 रेशयो, दूसरी का जाएगा 33 और टोल क्रेम हो जाएगा 100 न अर्वे टोटल कormuş चया है, 06216 तो एक रेश्यो कमा नसेंवन जाएगा 6.24 क्या पुछा है दोनों में अंतर तो दोनों में अंतर कितना हो जाएगा 14 रिश्यो तो ही आ जाएगा आपका चौध है multiply 6.24 तो यह आजागा आपका multiply 6.24, 14, 4, 56, 6, 5, 28, 5, 33, 84, 3, 87, 87.36, 87.36 कौन सी ओप्शन पर है, यह ओप्शन पर यह आपके कुश्चन का एक दम करेक्ट आंसर है, 87.36 तो 87.36 रुपे का अंतर होगा दोनों लागत मुल्यों में, बहुत बढ़िया कुश्चन था, थोड़ी सी कैल्कुलेशन थी, लेकिन कंसेप्ट सेम था, सुरीति यादा बैरी गोट, पोल करो बिटा, सभी बच्चे पोल करो, आप लोग बोल क्यों नहीं कर रहे हो, 87.36 बैरी इस कुशन का अंसर बताओ जल्ली से, अभी प्यारी प्यारी बच्चे बताएंगे, इस कुशन का अंसर क्या होगा, और इस्टुएंट्स, अब आपके पास 10 सेकंड का समय कुश्चन को साल्व करने के लिए, यूवाब 10 सेकंड्स तो साल्व बेस्कुशन, तो बढ़ेंग अच्छा कुशन है, बहुत जबड़जस बहते इंकुशन है, अधर कर दो साजार तीनसों चौरह सी में बेच रह रहा है प्रतेक को, लाब है तो 69 वटे 50. CP, SP और Profit हो जाएगा 9 यह जाएगा हमारा CP पहली बस्तु का यह हो जाएगा हमारा SP पहली बस्तु का और यह जाएगा Profit. दूसरी बस्तु पर 12 बस्त की हानी है तो माइनस 12 पर्सेंट हानी है थे बाइस वटे पच्चिस हो जाएगा दूसरी बस्तु का क्रेमुल और दूसरी बस्तु कि नहीं हो जाएगी त्विम्स यहां मुल्टिप्लाय कर दो यहां भी बढ़िए यहां भी मल्टिप्लाइब और यहां पर मल्टिप्लाइब आप उनसर्ट को मैल्टिप्लाइब 59 मैं इंत बंल्टिप्लाइब 59 तो एक वस्तूरा परशनला म dallुस्री पर बारे पॉपर नाना निया। थो को कि अन्य हुआ और यहां पर है लाव नौ दूनी अठारे आठे एक सो आठानवेका यहां पर हुई है थीन नो सत्ताइब दो बंदर दो एक सो सत्तर की तो ओवरॉल इसमें गेन हो जाएगा कितने का गेन हो जाएगा देखो वन और दो 21 करने की आवश्यक्ता नहीं है क्योंकि 21 रेश्यो का प्रॉपिट हो रहा है तो कितने भी रेश्यो का गुणा करो लेकिन 21 से आंसर भाग जाएगा कि नहीं जाएगा बता हो आपको जाएगा तो से यह वाग जा रहा है तो यह वाल आंसर हो जाएगा अगर करना चाहते हो तो आपसौल कर सकते हो स्पी 22 गुणा 69 रेश्यो का मान बरावर रखेंगे इसके दस अजार तीन सो चौरासी तो दस अजार तीन सो चौरासी और बटे 69 गुणा 22 5 12 से कैंशल करेंगे 2 बार 11 से कैंसल करेंगे आरिनरत लिकिन वहीं बात है जैसे आप प्रेक्षान बन्यां कि यह आंसर करोगे तो आपका समय बच रहेगा और एक्जाम में समय बहुत जरूरी होता है तरह बहुत बढ़ कर रहे हों बिल्गल भी आपका रेश्यो बढ़नी रापोल करने का सही करेक्ट आंसर गया करो ना गलत क्यूं करते हो अब लगाया करो चलो इस पूशन का अंसर बताओ अ बहुत बढ़ी अशन बताओ इसी तरह का यह भी उच्छन जो अभी अप तीछे सीख के आयो इस पूश्यन का अंसर आप सभी करेक्ट करना मैं आपको प्रॉपर टाइम दे रहा हूं ठीक है मैं आपको प्रॉपर टाइम दे रहा हूं आराम से 20 सेकंड का समय आपके पास करूपर बताओं झाल बताओं तो चलो देखते हैं अब आपको टाइम अच्छा मिल गया होगा अवांस तर सही करना सा पोल में दो वस्तू में से परते को एक लाख पांच के मुलें विचा आता है उसमें से एक वस्तू पर विक्यता को पंद्रे परसत लाव होता है दूसरी पर तेरे परसत आनी होती है वि 15% का फ्रेक्शन मान 3 वटे 20 लाव है तो प्लस हो जाएगा 23 वटे 20 और दूसरी वस्तू पर तेरे परसत सधानी होती है तो 13% loss तेरे परसेंट का फ्रेक्शन मान 13 वटे 100 तो मैं से 13 जाएगा 87 87 वटे 100 उसमें का एक प्रते को इतनी में बीचा जाता है तो दोनों के विक्रे मुले वराबर हैं सैलिंग प्राइक्श है यहां पर प्रॉफिट हुआ है यहां पर प्रॉफिट हुआ है तीन का और यहां पर लॉस हुआ है थीस का कि अंदर पर संट लां पर वेचा थीस यह पर स्ट सानी पर है अरगे लो यहांपर मुटिपलाइंगे awhile loosen chr यहां पर भी multiply करना पड़ेगा सता से यहां पर multiply करेंगे 20 यहां पर भी multiply करेंगे 20 और यहां पर भी multiply करेंगे 30 तो दोनों की विक्रमुली बराबर हो गए अब क्या कहा है उसने दोनों में से प्रतिक का विक्रमुली दिया है लाभानी का प्रतिसत पूछा है तो इसका कोई य डल रहे हैं तो जीरो साथ दूनी शॉदह चार एक सत्रह सो चालिस और तेश्सों तो टूटल सीपी आ जाएगा और टूटल सीपी आ गया 4040 का यहां पर हो रहा है लाग ताथ यहां पर हो रही है हानी कितने की पांसों पिसकी चानफन सीपी इसमें से इसको हुटो आ च्हे दो सोड़ साल kehirug कुरू bronze siativa वर ना गुपिर कोरेंगे एक शहाहिक आवर कोड़ करेंगे एक न्हीं करंड़ करनेंगे एक तीन चार भार करेंगा तो पांच का अगुणा कर दीजिए पांच चार वीश जिरो दो 65 और दो सड़ सट वर्टे एक सोए तो छह बार जाएगा तो शिक्स पॉइंट अफ्सन तो बहुत कम दियें इसमें भई तेरे पर्चेंट की हानी और यह गड़बड कर दिया है को बड़ा कोई वात नहीं केल्कुलेशन थोड़ी सी मिस्ट्रीक हुई है थोड़ी सी नहीं इससे कहानी बहुत गड़बड होगी अ शतासी है ना तो तेरे बचे का यह हमने तीस कर दिया है पूरा ही मिटाना पड़ेगा है तो यहां पर जो हानी है वो तेरे की होगी और यहां पर लाव होगा तीन का मुल्टिप्लाइ करेंगे उपर सतासी 87 मुल्टिप्लाइ 87 मुल्टिप्लाइ 87 मुल्टिप्लाइ यहां करेंगे 23 23 23 23 अब सही है यहां पर 200 और सीपी तो तना ही होगा जो हमने निकाला था 4040 वो तो सही है बस प्रॉफिट लॉस निकाल लो तो तीन कुणा तो साथ तीन साथ 21 सेग दो और 2400 और 2600 का प्रॉफिट और लॉस रजाएगा लॉस आजाएगा हमारा आठ और 38 लॉस का पर्चंट निकालेंगे तो 38 बटे 4040 और गुना 100 जीरो से जीरो कट जाएगा दो से कैंसल करेंगे 202 वार दो से कैंसल करेंगे 501 बार और दो से कैंसल करेंगे 19 वार 9594 बटते 101 तो आंसर जीरो फॉइंट कुछ आएगा तो आंसर हमारा जीरो पॉइंट कुछ आएगा 3034 वो भी प walls की प्रॉफिट तो लॉस आ अएगा 0.94 परसन लोस की रह इसका कशार करेंड अंसर कर्येक आंसर कि इस बंशन सँossa कि यह नहीं मेरा सी होगा सी जब यह प्रॉफिट और लॉस बेटा अलग-अलग होंगे तो आपको ऐसी करना पड़ेगा और केवल कैलकुलेशन थोड़ी सी ज्यादा है इसलिए आपको लग रहा है नहीं तो यह बहुत सौट कर तरीखा है अब नमबरी बड़े बड़े आ र अब और रहानी के लग लग है तो उसके लावर यह तरीखा बड़ा नहीं है अगर आप पर्सेंटेज आसान ले लो तो बहुत आसान तरीक लगे लेकिन प्राइम नमबर आ रहा है परसेंटेज में तो थोड़ा ज्यादा जा रहा है तो क्यलकुलेशन भी थोड़ी सी करना सी को आप जब कुश्यन आसान है तो डारेक्ट वही कुश्यन आए दस परसेंट लाव दस परसेंट नहीं और एक परसेंट हानी निकाहा के दिखल जाओ वही करोगे लोगे चलो एस पूश्यन का अंसर बता पता बता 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 जल्दी से बिटा एक विक ताने 490 में दोव कर दो जल्दी से अभी तो दो एक विक ताने चार्ट पनव्वे में दो वस्तों खरी दी दौनों का कुल क्रेमूल है एक को 20 परसत आनी पर वेचा दूसरी को 16 पर वेचा दूसरी को श्राण के विक रमुल्य समान है तो एक को 20 परसत हानी पर वेचा 20 पर प्रेक्शन मान एक वटे पांच हानी पर बेचा तो 4 बटे 5 कितने की हो जाएगी 1 कि यह 12 पर बेचा तो 16 पर सेंट ऊफ्रेक्शन मान 4 25 पर बेचा है तो 4 का लाव होगा यह बनेगा 39 पर लाव कितने का हो जाएगा 4 का अब उसने इस परस्त का है कि दोनों की विक्रह मुले समान तो दोनों के स्पी बराबर कर लो को अगर दोनों के दिए तो यहां पर कितना बना है कि दौनों बस्तों का टोटल लिए डिया है टोटल सब्सक्राइगा तो टोटल सीपी बनेगा 245 अब को दिया है 490 और उसने पूछा हानी वाली का तो हानी वाली यह है इसका क्रेमूल यह है 145 तो एक तो पैंतालिस गुणा दो कर दो वस सीधा आगया दो सब्सक्राइब तो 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 थोड़ा लगेगा आंसरा जागा दो सब्सक्राइब अच्छी है तो आज एक दो दिन कुछ अच्छा पढ़ लिया करूं इस को बताओ वेगा दूकानदार दो बस में बेचता है पहली बस्तू को बश्तु को ब्रस्ता राप्रवेश्टा दूसरी को दस परशन आ पर तो उसका फुल बस्त लावी हानी पर सबताओ अ कि कि एक दुकांदार दो स्कंख fuiश्ता है फैली वस्त का वाल दूसरी के समान है यह है पिएली बस्तु यांट वेचा दूसरी दस वैज्टेशन रहा几ा है फिस विचा फैली यह पांश दॉसरी Hen Till पक्रार बताओ ये क्रेम उल्यक्यू समान है पहली क्रेम आ ऑघमि एक और पक्रेम मुल्ये यहां 30 करेंगे तो गुणा 3 और गुणा 3 तो देखो दौनों की विक्रहमूल इसका पहली वाली का विक्रहमूल या दूसरी वास्तु का किरम बरावर हो गया बिल्कुल सही है रेश्यों कमाइंड हो गया तो खुल नाव हानी परसेंट बताना है तो देखो इसका CP हो गया 25 औ और यहां से हो रही है तीन की हानी तो ओवराल दो का प्रोफिट होगा तो दो का प्रोफिट पच्पन पर हो मल्टिप्ला है सो पांस ते कैंसल करेंगे 20 वार 5 से ग्यारे वार तो 20 दूनी 40 वट्टे 11 तो 11 तीया 33 तीन सही 7 वट्टे 11 परसेंट का आपका आजाएगा या प दूसरे के बराबर कर लो बस बराबर करके जो दिया है टोटल सीपी पच्पन और यहां पांच का लाव यहां तीन यहां नहीं तो ऑवराल दो का लाव हो रहा है परसेंटेज निकालेंगे तो दो बट्टे पच्पन गुणा सो 40 वट्टे